अपना अपना जगह पर कड़ा होके ज्यादा समय ना लेते हुए अमारा ग्रेट मेंटर, अमारा राइल टागे टीम फॉर्ड़ लीडर, अमारा जोशली लीडर, अमारा फैवरेट लीडर, अम स्टेज में अमरे सित करेंगे जोरदार तालिय से हला बचाके, चित्री बचाक हम भुलायों चाहेगे, अमारा ग्रेट मेंटर, मिर्टर, विकास, मागुरी जी, लोरदार, लोरदार मुझे तू सेट बना दे, मेरे भी भागी जगा दे सभी को तू ही देता, सभी के दुख हर लेता, दया मुझे पे भी कर दे, बना दे मुझे को नेता कैबिनेट में पोट्फोलियो मुझे दिला दे रे, कैबिनेट में पोट्फोलियो मुझे दिला दे रे गुद्ध बॉर्णिंग चले सबसे पहले आप सबको नमस्कार सारे लोगों से नमस्कार कर रहा हूं गुद्ध मॉर्णिंग चले चले दोस्तों आप या पे आए हैं चेक देख रहे हैं आप लोग तालियां हो जाएं चेक के लिए ये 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 चेक आप सबके एकॉंड में आना चीए नहीं आना चीए कितने लोग चाते हर अपते ऐसा ही एकॉंड में एरपोर्ट के बगल में एक पेड़ था बर्गत का किसका पेड़ था किसके पेड़ था तो उस बर्गत के पेड़ पे तोता और मेनार आ करते थे कौन रा करते थे बहुत ही जवरजस्त दोस्त थे हाय ना तो वो डेली देखते थे हवाई जाज उड़ते हुए तो आपस में बात करते थे भाई ये कौन सी चड़िया है यार बहुत तेजी सुड़ती है तो तो ताभी बोलता था हाँ यार अपने भी पंक तो अपने भी है पर इनके भी पंक है तो हवाई जाज को देखे डिली सोचते थे आपस में बात करते थे बोला यार देखो ऐसा ही हमें बनना यार इतना तेज उड़ते ये लोग अगर हम भी ऐसा ही उड़ना सीख जाएं तो हम पूरे आस्वान हाया ना फिर कुछ दिनों के बाद उन्होंने देखा एक ऐसी चड़िया को जिसके पंखी नहीं था हलो पहले तो हभाईजाज देखा उन्होंने तो हभाईजाज के तो पंख थे उनकी तरह पंख थे फिर उन्होंने देखा एक ऐसी चड़िया को जिसके पंख नहीं थे और थोड़ी देर में तेरी से उपर जाता था आस्मान में और पांच से सेकंड में गाइब हो जाता था इसके तो कोई पंग भी नहीं है और फिर भी इतना तेजी सुड़ता है और दो सेकेंड नहीं लगते हैं आस्मान में जाता है गैव हो जाता है तो तोता ने बताया कि इसके पंग नहीं है पर इसके पूंच में आग लगी हुई है अगर तूभी अपनी पूछ में आगा सकती है तो इसकी तरह उड़ सकती है अलो हरगोई डामेंट मनना चाहता है हर कोई सबने पूरे करना चाहता है हर कोई हमारी तरह है या जो हमारे ग्रेलोड रुपे का चेक लेना चाहता है अलो ले सकता है लेकिन पूछ में आग लगी होना आग लगने का मतलब है कि हमारे अंदर कुछ ना कुछ ऐसा होना चाहिए जो हमको दोड़ाए जो हमको भगाए जो हमको एहसास दिलाए कि अगर तू रुख ग क gauge के जाती है हमारे business में कई लोग ऐसे आ जाते हैं जिनको सब कुछ चाहिए गाड़ी चाहिए बंगला चाहिए घर चाहिए इस तरीके की life style चाहिए लेकिन देखो के उनका life style फिरकुल तोता मैने की तरह है जो सोचते तो है जो बोलते तो है कास ऐसा हो जाता कास ऐसा हो जाता हलो और कास करकर के लेकिन जिन्दगी कहां पे तारे उसी गोसले में उसी गोसले में गोसे पड़े हैं चर्चाय है knowledge है ज्यान है सब कुछ है लेकिन तोता ने सही बोला उस मैना को कि ख्वाब देख तो रही है तो उस rocket की तरह उस चड़िया की तरह है आसमान में उड़ने की पर उसके पूंच में आग आग लगी हुई है तो पूंच में आग लगवा सकती है क्या हलो हलो हमारे business में हमारे जो great mentors हैं वो हर दिन दोड़ते हैं हर दिन काम करते हैं हर दिन मेनत करते हैं अपने सपनों की आगे कोई उनकी जिन्दिकी में loss नहीं है कोई उनकी जिन्दिकी में कोई बॉस है नहीं उनकी जिन्दकी में लॉस है फिर भी वो दोड़ते हैं क्यों क्योंकि उनका सपना बहुत बड़ा है सपना किसके लिए सपना उन्हों ने देखा अपनी फैमिली के लिए सपना उन्हों ने देखा आपने पैरेंट्स के लिए सपना उन्हों का मतलब आप से ये है कि हम लोगों को भी बहुत अगर आगे जाना है, बहुत बड़ी कामियाभी लेनी है तो हमको भी दोस्तों कहीं ना कहीं पूँच में आग लगानी पड़ेगी तेयार हैं आप लोग? एक दीवाप अली पे भी हम देखते हैं अटाका आता है उसके आग लगाते हैं सीधा उपर जाता है, क्या बोलते हैं उसको? रॉकेट बोलते हैं रॉकेट लॉंचिंग, हलो? ऐसा क्यों हूँ? आप ने देखा हूँ आग तो नीचे लगाते हैं लेकिन उपर उड़ता है सीधा उपर जाता हूँ इदर उदर नहीं भागता सीधा उपर जाता है क्योंकि उसमें बारूत भरा होता है क्या भरा होता है बारूत भरा होता है यसे नो आपने यहापर देखा कही सारे लीडर आई जिन्होंने एपल का लेपटॉप लिया कार अचीव किया क्यों ऐसा क्यों क्योंकि उनके मांड में सपनों का बारूद भरा हुआ है यसे नो और आपके दिमाग में भी अगर सपनों का बारूद भरा हुआ है तो चिंगारी लगाने की देरी है आप भी रोकेट बन जाओगे यसे नो और ये चिंगारी लगाने का काम कौन करता है वो करता है हमारा सक्सिस्पूश सिस्टम, यस ये नो तो एक बार सिस्टम के लिए जोड़ार तालियां हो जाए चलिए आज इस मीटिंग का जो एजंडा है, वो एजंडा है, वाई सेफ सोप कई लोगों के दिमाग में आता है कि सेफ सोपी क्यों करनी चाये, how can we achieve target, बाकी के कही लोगों के target हो जाते है, लंदन के target हो जाता है, रुशिया का target हो गया, भाइलेंड का target हो गया, हमारा target क्यों नी हुआ, या हमारा target कैसे होगा और उसके बाद how can we achieve diamond ship मुझे लगता है कि बिजनेस में आने के बाद ये तीन चीजें इस लीटर को अच्छे से समझ में आ जाएं वो हमारे बिजनेस में बहुत बड़ी कामयाभी ले सकता है बहुत आगे जा सकता है लेकिन दोश्तों जमाना बदल गया है जमाना बदल गया तो हमारी कुछ ऐसी चीजों को देखते हैं क्योंकि मॉटिवेशन जसे सम टाइम एनरजी बाइट बोर्ट के दर है मार कर ओके चीक है आप खड़े हो जाएए यहां पर थोड़ा हम कुछ देखते हैं तयार है आप लोग तयार है बहुत बड़िया थोड़ा हम लोग सारे लोग समाज में रहते हैं हमारे घर में हमारे हम सब के उपर एक जिम्मेदारी है फैमली की जिनके उपर जिम्मेदारी नहीं है लेकिन जब वो आगे जब अपनी जिन्दी को को जियेंगे तो उन पर भी जिम्मेदारियां आएंगी यस ये नो लेकिन मोस्त होता है कि हमारे समाज समाज में अगर हम लोग रहते हैं तो समाज में रहने के लिए हमको जो जरूरत पढ़ता है हम चाते हैं कि हम समाज में सुखी रहें तो समाज में सुखी रहने के लिए दो चीजों की जरूरत पढ़ती है और पहली चीज है सम्मान और दूसरी चीज है पैसा हम जंगल में नह यह दोनों चीज़ें होनी चीए हमारे साथ में और इन दोनों चीज़ें को इंज्वाई करने के लिए दोस्तों हमारा सरीर जो है वो फिट होना वहुत जरूरी है अगर हमने संपत्ती भी कमा लिए अगर हमारे पास हमारे पास सम्मान भी है पैसा भी है पर सरीर से हम बीमार है हमको डाइबटीज है बीपी हाई है हमको हाट अडेक की बीमारी है हमको हमारा किटनी खराब है या हमें जो भी बहुत सारी बीमारिया आजकल लोगों को होती है और बीमारिया क्यों होती है क्योंकि बीमारिया इसलिए होती है क्योंकि आजकल जो है आप देखेंगे कि बहुत सारा पॉलूशन वार फैला हुआ है आज आप अगर मुझे देखेंगे अगर मेरे पास आज recognition है आज मैं करोलो रुपे कमाता हूँ आज मेरे पास सम्मान भी और पैसा भी है लेकिन मेरा का सरी ठीक नहीं है तो इन दोनों चीजों का क्या फाइदा है हमारे लिए और मैंने कई लोगों को देखा है कि जिनके पास इन दोनों चीजों की ब्रह्मांड में कुछी लोग है जो इन दोनों चीजों का चीजों का चीजों कर पाते है और इन दोनों को जुड़के बनती है सफलता जिसको कहते हैं सफलता बोलते हैं यह आदमी सफल है वो सफल एक चीज से नहीं है जिस आदमी के पास दोनों चीज़े हैं वो है सफल और इस तरीकी की सफलता कुछ गिने चुने लोगों के पास होती है और इसी सफलता को अचीब करने के लिए आप लोग इस बिजनिस में आए हो आप सोचिए कि दुनिया में कुछी लोगों के पास है यह और दुनिया में कुछी लोगों के पास ये चीज़ और उस चीज़ को आप अचीब करने की बात कर रहे हैं तो इतना आसान भी नहीं है और इतना मुस्किल भी अगर मुस्किल होता तो बाकी के लोगों ने कैसे सफलता हासिल की अगर मुश्किल होता तो मैंने कैसे सबलता हांसिल की अगर मुश्किल होता तो यहां पे बैठे हुए फ्रेंट लाइन जो स्प्रेंट सोपे पे लीडर बैठे हुए है एलें सर, मलका सर, इन्होंने कैसे अचीव की डामेंट से, इन्होंने कैसे बड़ा बिजनेस बनाया, आसान है, तो दोस्तों आप देखते हैं, कि हमारी जो कंपनी है, ये एक ऐसी कंपनी है, जो हमको संपत्ती भी देती है, और हमको सम्मान भी देती है, और जिस बिजनेस में दुनिया में कोई ऐसा बिजनिस नहीं है जिसमें लॉस का डरना हो और बॉस का डरना हो आप देखो के दुनिया के 95% लोग जो हैं वो यहीं रहते हैं कोई देखो के लॉस की बज़े से बीमार पड़ गया लॉस की बज़े से हाट अटेक हो गया لوس کی وجہ سے तलाक हो गया لوس کی وجہ سے रिलेशन खराब हो गया لوس کی وجہ سے आत्मतिया कर ली لوس کی وجہ से सुसाइट कर लिया لوس کی وجہ سے घर चोड़ दिया لوس کی وجہ سے क이라र किया क्या नहीं करताओमी पका लिए देख जाके मारकेट मे जो कुछ लोग لوس کی وجہ سے क्या-क्या नहीं करता आदमी देखो जाएके मार्केट में जो कुछ लोग लॉस की बज़े से बच गए उनमेंसे ज़्यादा तर लोग बॉस की गुलामी से परेशान है कुछ लोग लॉस की बज़े से परेशान है कुछ लोग बॉस की गुलामी करने से परेशान है आठ बजे से नहीं बलकि पुरी जिंद की लोग बॉस की बजे से परेशान है दुनिया में मातर पांच परसेंट लोग हैं जो फ्रीडम की लाइब जीते हैं फ्रीडम का मतलब क्या होता है जापे ना लौस का डरो ना जा बॉस का डरो और बिना लौस के बिना बॉस के आप अपने संपत्ती को बना डालें और दुनिया में देखिए कोई चीज मोटिवेट करने के लिए थोड़ी दर मोटिवेट हो सकते हैं यह कोई motivation day नहीं है आज का आज हमको समझना चाहिए आज हमको विर्कुल 100% इस बात को हमें अपने भेजे के अंदर गुशेड लेना चाहिए कि हम लोग जो हैं वो हम इस business में actually हमको इस business से मिलेगा क्या अगर इस business में हम मन लगागे तीन से चार साल काम कर लेते हैं तो हमको क्या मन मिलेगा यह business ना जाती का है ना धरम का है ना age का है ना qualification का है यह business रवेग चीज से वनता है वो है आपका dream वाई सेट सॉप और दोश्तों यह बात समझनी पड़ेगी आज आपको या तो आप यहाँ जाए देखो या तो आप loss के चक्कर में पड़े हो या फिर आपको कहिना कही 95% दुनिया के यही लोग रहते हैं लेकिन सेट सॉप हमको पहुचाती है माच 5% में without loss without boss और without lots without loss without boss अगर आपको कोई टॉप पहुचा सकता है तो वो है आपकी सेट सॉप जिस फैमली में आप लोग काम करते हो सेट सॉप के लिए तालिया हो जाएं दोस्तों मुबाइल तो बंद कर दो हर्ण मुबाइल नहीं चलना चीए वरकुल भी और ध्यान देना है कॉनफरेंस पे यह से नो तो यहां तक समझी में आ रहा है आपको कितने लोगों को समझी में आ रहा है बिरको एक आदमी ने पूछा कि बिजनिस आपको क्या देता है मैंने बोला उसको यह बिजनिस आपको बिदाउट लॉस बिदाउट वॉस आपको फीडम देता है चाहिए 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 जाहिए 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 परिशान हो जाओगे परिशान नहीं होगे तो आग वे बैठोगे और लिकल जाओगे कुछ होने वाला नहीं है तो मेरा कहने का मतलब यह है दोस्तों हमको यह बात आपको समझनी पड़ेगी और अगर हम समझ लेंगे तो हम बहुत बड़ी काम्याभी हम हासिल कर पाएंगे या तक समझ में आया अब थोड़ा हम देखते हैं आज थोड़ा आपको अवेर करते हैं थोड़ी जागरुकता देते हैं आपको ऐसा बोला जाता है कि 1940 में एक फेमली कितने रुपे में चल जाती थी ऐसा हमारे पूरवज बताते हैं साइंस बताते हैं इत्यास बताता है मैं तो था नहीं 1940 में दस रुपए में घर चल जा जाता हम दो और हमारे दो बास सही है कितने लोग मेरी बास से सहमत है जी बिरकुल सही है ये आप लोग प्लान में बताते ही हो बताते हो बहुत बढ़िया उसके बाद 20 साल के बाद 20 यर्स का समय गया और 1960 में जो फैमली 10 रुपए में चलती थी वोई फैमली कितने में चलने लगी 100 रुपए में चलने लगी क्या आप इस गुरोथ को रोक सकते हैं बहगाई आप रोक सकते हैं रोक सकते हैं बरकुल नहीं रोक सकते हैं आप देखोगे उसके 20 साल के बाद 1980 में वो ही फैमिली कितने में चलने लगी एक अजार रुपे में वो फैमिली चलने लगी बात सही है बात सही है विरकुल बात सही है उसके बाद फिर 20 साल के बाद वो ही फैमिली जो है 2000 में वो फैमिली कितने में चलने लगी 10 अजार रुपे में बात सही है? कितने लोग बोलते हैं बात सही है? बहुत बढ़या और आप देखो के वो ही फैमिली जो दस सजार रूपए में चलती थी कितने लोग बोलते हैं सही है बहुत बढ़या है सही है, 2020 चल रहा है, एक फैमली को चलाने के लिए आज requirement क्या है, एक लाग रुपई, यहां तक समझे में आ गया, अब थोड़ा एक चीज और बताते हैं, फैनेंसली, अगर आप कुछ किताबें पढ़ेंगे, और जो फैनेंसली एक्सपर्ट हैं, वो ऐसा बताते हैं, कि 2040 भी आएगा, आपकी जीवन में नहीं आएगा, आपके बच्चों के जीवन में आएगा, आएगा जरूर, आप देखोगे, हमारे समाज में तीन कैटेगरी म बठा हुआ है, लोर कैटेगरी, मीडियम कैटेगरी, हाई कैटेगरी, हलो, हलो, और एक कैटेगरी है, जिसको बलते हैं, सुपर हायर कैटेगरी, लोर कैटेगरी में कौन है, लोर कैटेगरी में बो है, जो 99,000 रुपे से नीचे कमा रहा है, महीने के कोई भी बंदा अगर 99,000 से नीचे कमाता है चाहे वो सरकारी जों में हो प्राइवेट उसको lower आप भी बोला भी बोला lower class है कौन से class में कहा है वो lower class है कौन से class है चाहे उसकी rank हो कुछ भी कहीं का भी हो लेकिन financially उसका background जो है lower class है जो बंदा एक लाग तक कमाता है एक से येड़ लाग कमारा है वो बंदा मीडियम केटेग्री में आता है बास है और उसके बाद जो बंदा येड़ लाग रोपे से उपर कमारा है देड़ लाग, पांच लाग, दस लाग, पंदरा लाग, बीस लाग महीने के, तीस लाग, वो बंदा हायर केटेगरी में आता है, एक ओती सुपर हायर केटेगरी, जो करुड़ों रुपे कमाते हैं महीने के, अब आर ग्रेट मेंटर मागुरी नर्शी करिबाल जी, ना हो, सुपर हायर केटेगरी, फिलाल आप अपनी प्रिजंट सिस्योशन देखें कि कौन से केटेगरी में आप आते हैं, एक अलग बात है, आपको लग सकता है, जी मैं ये जॉप कर रहा हूँ, मेरा ये रैंक है, मेरी ये नौकरी है, आप फूर्थ क्लास के हैं, समास की नेजर म फैनेसली कौन में देखेंगे, तो अब फूर्थ क्लास है, अगर कोई बंदा 99 थाउजंट से नीचे कमाता है, मीडियम क्लास में आने के लिए भी कमसे के महिने का एक लाग होना चाहिए आपकी कमाई का, एक लाग रुपे से उपर, हलो, हलो, तो सोच ये, कि हमारे दादा परदादा सब लोर क्लास में, जिन्दी की गुजार के खतम हो गए, और हमने भी कोई ऐसा डिसीजनल अभी तक लिया नहीं है, जो हमको सुपर हाईर के डिगरी में लेके जाए, लेकिन बिग कॉंगरूशलेशन साब सब को बहुत बहुत बदाई हो कि सेफ सोप, एक ऐसा अभी कल है, अगर इसमें बैठे रहे और लगे रहे, तो आप एक दिन सुपर हाईर के डिगरी में पहुंचने के लिए हमको क्या करना पड़ता है? सुपर हाईर के डिगरी में पहुंचने के लिए एक सिंपल सा भी बताता हूँ आपको, मलगा जी आईए, आज सुपर हाईर के डिगरी में जाने का तरीका क्या है? इधर आईए, माइक लेजे, मेरी आवाज आ रही है? बहुत बढ़िया सुपर हाईर के डिगरी में जाने के लिए क्या करना पड़ेगा? ये मेरा है सेविंग बॉक्स मैं लेके आया हूँ, बैक से उठाके लेके आया हूँ ये है गोल्ड टॉनर मैं अपने चेहरे पर यूज करता हूँ हलो? ये हमारे चेहरे पर जो ड्रस्ट जम जाता है, जो हम फेशियल जाके कराते हैं जो हम कई सारी चीजां कई महिलाएं जो है वो यूज करती हैं मेल भी यूज करते हैं और ये क्या है? सेव सॉप का गोल्ड टॉनर है, इसको यूज करते हैं हम शांदार तरीके से आप देखोगे, ये हैर ओएल है मेरे हैर देख रहे हैं आप? हैर देख रहे हैं आप? ये हमारी कंपनी का हैर ओएल है ये ओईल नहीं है इस ओईल को ध्यान से देखेंगे ना तो इसमें मुझे अपनी नेक्स कार नजर आ रही है जो तीन करोड रुपे की होगी ये हैर ओएल जो है इसकी जब मैं खुस्बू लेता हूँ ना हलो हलो तो मुझे इसकी खुस्बू में हपते का दो करोड का चेक नजर आता है थोड़ा खुस्बू बताईए कैसी है लगाईए बालों में लगाईए ये जो बाल आपके जड़ रहे हैं कम उम्मर में टकले होने के कगार पे हैं अगर आप इसको यूज करेंगे तो मैं आपको गारंटी देता हूँ अगले एक साल में सारू खान बज जाएंगे आप बाल तो आएंगे ही आएंगे लेकिन बालों के साथ में आपके बड़े बड़े चेक भी आएंगे सारू हलो आएम ए ब्राण अमिस्डर इन सेपसॉप हलो खुसू आ रही है आपको ओल की खुसू आ रही है यह हमारा हेर ओल है जो पूरी तरीके से हरवल है आयो बेर्दा है और जितने भी बालों को लेके जो भी बिटामिस चाहिए उस आले बिडामिस सारे के सारे इसमें है और ना कि बिटामिन उसमें सबसे बड़ा जो बिटामिन मिलता है इससे वो एम बिटामिन मिलता है एम बिटामिन मतला मनी कितने लोगों को लगता है कि ये यूज करना चाहिए साब कितने लोगों को लगता है इसको यूज करना चाहिए भौश अंदर मैं जबर जस्त यूज करता हूं इसको तालिया हो जाए ये हैं बोड़ी मसाज ओहिल मसाज सब तो को हम बड़ा नेगेटिव लेते हैं क्योंकर इंडियन मेंट्रलिटी है मसाज को अंगरेजी में मसाज बोलते हैं हिंदी में मालिस बोलते हैं जब बच्चा पैदा होता था तो हमारी धादियां नंगा करके और चार पाई में धूम में डालके मसाज करती थी सरसों के तेल से और सबसे ज़्यादा मसाज मेरी दादी मेरी रीड की एड़ी पर करती थी इसलिए मेरी गर्धन लंबी है और लंबाई भी अच्छी खांसी है मेरे पास और रीड की हड़ी एक दम सीधी है मेरी क्योंकि हमारी दादी ने बच्पन में हमारी रीड की हड़ी की अच्छे से मसाज करी थी हमारे घुटनों की भी मसाज करी थी और नाग थोड़ी टेड़ी थी तो मसाज करकर बच्पन में सीधी कर दी अब जमाना थोड़ा पतल गया है अब वो चला गया तो आजकल बच्चे इतने से रह जाते हैं चस्मा जल्दी आ जाता है क्योंकि आजकल मा पहले बच्चों को मा प्लस दादी पालती थी अब बच्चे को मा नी पालती है अब बच्चे को बाई पालती है या चार पाई पालती है या भाई है या फिर चार पाई है पड़ा हुआ है अगर मैडम बच्चे को लेके चलेगी तो लिपिस्टिक बिगड़ जाएगी मैडम की हलो हलो लेकिन हमारी दादी जी ने जबर जश्ट हम दो भाई हैं दोनों को मैंने देगा और जबर जश्ट तरीके से हमारी जो मम्मी जी है अब हमारी मम्मी जी है हमारे बच्चों की दादी तो मैं ये बताने की कोशिस कर रहा हूँ ये मसाज कई लोगों की बॉड़ी से बद्बू आती है वो नाते नहीं है कभी ध्यान देते नहीं है और बॉड़ी को कर चांदी जैसा करना है हलो मैं पका सट खोल के दिखाता है अगर खोल सकता तो सलमान गान जी दरे लगाओ आप पर्फिम की जरूरत नहीं है जवर जस्त और यह मसाज ओयल नहीं है हलो यह आपकी दस पीडियों की मालिस करवाने की ताकत रखता है थेंक्यो मैं मैडम को थोड़ा हाथ पे देना चाहूँ है मैडम थोड़ा हाथों पे लगाओ आप मैडम यूज करती है तालिया हो जाए मैडम के लिए मैं रात में सोने से पहले इसको लगाती हूँ तो होता क्या है कि सर्दियों में स्क्रीन जोइड भई डाई हो जाती है मनलब सुखी सुखी सित्तो इसके लिए और मस्राइजर होते है वो यूज करो लेकिन इसको लगाने मैं ने देखा नहाने के बाद भी और नहाते भी सेप सॉप सी है तो आप फेस वाउस करिए या कुछ भी करिए उसके बाद में ये फिर भी ऐसा लगता है जैसे कि कुछ मलब चिकनापन है और मैंने खुद महसूस किया कि जो जुरिया टाइप की हाथ में लगने लगती है तो वो खतम हो जाती है देचित साब इतने मुस्करा रहे हैं बगल में बैठे उधर बैठे है हलो हलो आप बिरकुल सही कह रहा है महागुर जी और कभी कभी वो भी हातों पे लगा देते होंगे मैडम के तेल हलो तो दुनिया में बड़े से बड़ी सेलिविटी आप देखेंगे कहीं ना कहीं जबरजश तरीके से हम लोगों को यही करना है कोई ऐसा अब्यक्ति नहीं है जो अपने घर में प्रोड़क्ट यूज नहीं करना हो लेकिन उस भाई साब के अभी तक भेजे में यह नहीं कुसी है कि अपने प्रोड़क्ट यूज करने से क्या होगा और अपने प्रोड़क्ट अगर हम यूज़ करेंगे तो मैं बादा करता हूँ लिख लीजिए स्टाम पेपर बाइस आप कि अगले एक शे दो साल में कोई ऐसा अब्यक्ति नहीं होगा जिसका हब्ते के कम से कम 12 से 13 लाग रुपे का चेक ना हो हलो हलो अब बताओ इस काम को करने के लिए कोई डिगरी की जरूरत है कोई डिप्लॉमा की जरूरत है आओ शिखाएं कैसे साबुन से नाएं साबुन से नाते कैसा लगता है फिलिंग बताओ आप जाके जाएए हमारे बाश्रूम में खहर में लेकी नहीं आया सारे प्रूडक्त क्योंकि बाश्रूम में भी हमारे काभी प्रूडक्त रखे हुए है अब एक आदमी बोलता है अब बड़ा प्रोडक्त महगा है क्या बोला कल हमने थोड़ी नॉलज बढ़ाने के लिए प्रभीन जी को मार्केट में बेजा और हमने बोला जाओ क्योंकि हमारे लीटर के दिमाग से लिकलना चाहिए महगा है तो हमने बोला कि जाओ एक प्रोड़क्ट खरीद के लेके आओ तो प्रभीन जी ने पहले बोला यहाँ महले यहाँ नहीं महले जाओ महले तो हमने इन से यह मगवाई एक प्रोड़क्ट मगवाई है जो चेहरे पर लगाते हैं सीरम जैसे हमारा गोल टोनर है न उसी से मिलता जुलता यह प्रोड़क्ट है दूसरी कंपनी का है और धढल्या से बिकता है यह प्रोड़क्ट साब खड़े हो जाए माइग लीजिए इसकी कीमत पता ही है साब यह कीमत 395 395 3095 रुपे थालिया हुजा एक कंपनी है इसमें कितने एमेल है इसको चैरे पे लगाते हैं और इससे हंड्रेट गुना ज़्यादा हमारा जो प्रोड़क्ट है वो इफेक्टिव है हलो इसमें और इसमें सबसे बड़ा फरक क्या है इस वाले प्रोड़क्ट में और इस वाले प्रोड़क्ट में करिया है आपने मता है कि यह वो प्रोड़क्ट है यह शे खाली करता है यह शेफ हता है नेरा दे सोड़े जट रखन वालेय थकिए उख तक्ता ही रह गया मैं कुछ गहना सके या नेराने सोडे जग चनवाल तक्के आओ तक्ता ही है गया मैं कुछ गहना सके या ये शेनो उसके बाद आप देखोगे मेरी बॉड़ी पे पिरकुल भी चर्वी नहीं है जबकि हम 5-6 रोटल में ही रहते हैं जितना खा सकते हैं उतना खाए और मैं कम से कम मैं 4-5 गंटे नींद लेता हूं लास्ट नहीं तो 4 गंटे बहुत है मेरे लिए रात के 2 बज़े सोते हैं सुबह साड़े 4 या 5 बज़े हम जग जाते हैं यसे लोग ना हमारे को ठकाबट है ना कुछ है हलो मैं क्या करता हूं मेरा आप से डूल जाना चाते होंगे कि मैं सुबह क्या करता हूं आप भी चाहते हैं आपकी बॉड़ी एक दम हेल्दी रहें क्योंकि बहुत पैसा कमा लिया पैसा कमाने का फैदा है क्या जब आपके दर्द है दिमाग में या बॉड़ी में क्या फैदा फिर तो आप देखो कि सुबह उठके मैं क्या करता हूँ सुबह जैसे ही उठता था तो पहले मेरी यादत थी चाय पीने की कॉफी पीने की अगर मैं होटल में हूँ तो पक्का में चाय सुबह उठा चाय चाहिए जी घर पे हूँ चाय चाहिए क्योंकि बच्पन से ही आदे थे हमारी तो सुबह बच्चा उठते हमी चाय खास करके ग कौनी मिलेगी क्या मिलेगी तालिया हो जाएं सबसे पहले आप इस प्रोड़क्ट के बारे मेरे से पूचाएंगे तो कलियो को का अमिरत है भाई साब अमिरत अमिरत लाखों टेस्टमनी पढ़ी हैं लाखों टेस्टमनी मैं परसनल अपना भी बताता हूं कि मैं बहुत ज़्यादा मतलब कभी रात के एक बज़े खाना खा रहा हूं पहले ऐसे रहता था हमारा हलो हलो लेकिन अब ये प्रोड़क्ट से क्या होता है आपकी बोडी को आप बार से ना लेते हों लेकिन अंदर सफाई नहीं होती बोडी की आपकी अंदर सफाई नहीं होती तो पूरे दिन पेट लिकल रहा है हुपकी आ रही है चेरे पे जुर्रियां आ गही है इसकिन खराब हो रही है क्योंकि इसकिन बार से खराब नहीं हो रही अंदर गंद की भरी पड़ी है ना बोडी में बाल जड़ गई पेट लिकल गया किटनी खराब हो गई blood high pressure यह से पता नहीं क्या क्या होता है हलो आगों पे चस्मा चड़ गया problem कहा साथ please please कुछ कहना चारे साथ मैं आपको motivator नहीं करूँ यहां पर कई साथ ही हमारे हैं जो noni use करते होंगे और उनको इस बात क्या पता होगा जो कि मैं पता चल जाता है बंदा देख के बता दूगा noni कौन use कर रहा है 100% बता दूगा noni noni use कर रहा है noni use करने वाला बंदे का चेहरे से बता देंगे noni use कर रहा है Hello Yes Hello Yes अगर आप चाते हो कि body अंदर से भी clean हो तो इसको use करने क़्या तरीका है सबसे पहले इसको यूज करने का तरीका है कि आप सुबह उठिये जैसे मैं उठा सुबह चारपाई से या बैड पे हूँ एक ग्लास पानी गरम करूँगा ज्यादा ठंडा भी नहीं ज्यादा गरम भी नहीं और उसमें पढ़िया तरीकें से एक धकन डालूँगा गरम पानी है क्या है आया क्या गरम पानी कोई बात नहीं हलो डाला हमने और उसके बाद इतना अच्छा स्वाद है कि आप सुबह उठते जैसे ही आप इसको पहली चुश्की लेंगे इसकी आपका माइंड फ्रेस हो जाएगा सबसे पहले जबर जास्त और अंदर की जो बाड़ी की जो वाइबरेशन है वो भी बहुत पॉजिटिव हो रही क्यों क्योंकि जैसा खाओगे अंड बैसा बनेगा जैसे जैसे अंदर ये चुश्की जाती है ना इससे आपका सरीर तो वो क्लीन होना ही होना है लेकिन आपका मन और दिमाग वो भी क्लीन होता है और जिस आदमे का तन और मन अगर क्लीन है तो ब्रमांड की कोई भी सक्ति को वो अपने अंदर अब्जर्व कर सकता है उसको फील कर सकता है हलो हलो आप जैसे इसको बढ़िया उठे आप सबसे पहले इसको यूज करो आप आपकी बॉड़ी के अंदर जितने भी टैक्सवस गंदगी भरी बढ़ी है आप देखोगे एक दिन में तो नहीं इसको यूज करने का कम से कम बारा महिने तक कंटिन्यू यूज करना इसको और आपकी बॉड़ी अगर हीरा ना हो जाए तो भाई साब मनी बैग गारंटी है हमारी तरफ से आपको यह से नो हाँ है ना इसको कौन यूज कर सकता है छे साल से जिस बच्चे के भी उम्र जादा है डोज जिसकी उम्र कम है वो कम ले सकता है और अगर जिसकी उम्र जादा है तो वो पूरे ही ठककल लगा हुआ है इसमें लिखा हुआ है बच्चे को उम्र 6 साल से 6 साल से अगर 15 साल के बीच का है तो 10 एमेल 15 साल से उपर है तो 15 एमेल और अगर कोई भी बंदा 35 साल से उपर है तो वो पूरी की पूरी जो है 30 ml ले सकता है गरम पाली में डाला जम्मस से उसको हिलाया और हिलाने के बाद चाही की तरह आराम से बैठ के पी लिया सरीर के अंदर आप देखोगे ये जो असर है वो दिखाना सुरू करेगा और आप जो पैसा लागों रुपे के साबसे जो बरबात कर रहे है वो पैसा आपका पच्चना स्टार्ट हो जाएगा बोड़ी अच्छी हो जाएगी और साथ साथ में इदर से आपका अगर बजन जादा भी है तो उसको अपने साब से सेंटर में लेके आएगा इदर से बजन कम होएगा उदर से अकाउंट भरेगा आपकी आँखों में रोशनी कम है और ये पूरे घर के लिए हेल्दी है बस इसको कौन यूज नहीं कर सकता इसको यूज वो नहीं कर सकता है जो महिला या तो प्रेगनेंट है वो यूज कर सकती है डॉक्टर की एडवाइस लेने से अगर डॉक्टर बोलता है तो और उसके बाद जो बंदा किसी बैंकर बिमारी में है तो एक बार जो बिमारी जो और लेडी डॉक्टर की दभाइया यूज कर रहे है को कि डॉक्टर तो मना कर देगा तो क्यों कि अगर वो आगर आप यह लेना सुरू कर दो के तो साला दवाईया कम हो जाएंगी उसकी तो कमिशन मिलना बंद हो जाएगा उसको तो बो तो कभी एड़वाइज करेगा ही नहीं आपको आप लेके जाओग hacks यह क्या है यह क्या उल्फाला है आप सिंसी है हलो लेकिन इस से बोला जाता है अगर cancer जैसी बीमारिया है आपको हलो कैंसर को खतम नहीं कर सकते पर उसका effect बहुत ज़्यादा कम कर देता है हलो उसके बाद देखेंगे सुबही सुबही उठे नौनी पी नौनी पीने के बाद शांदार तरीके से जो है तूथ पेस्ट है अपना दाथ देख रहे हैं मेरे हलो हलो कईयों के मूशे बहुत बद्बू आती है दाथ गंदे हैं तमाकू खाते थे हो सकते हैं अभी भी चुप चाप फंकी मार लेते हों केयों की आदत है ना हलो वो दीरे से जाएंगे ऐसी पुडिया लिखा लेंगे और ऐसे करेंगे मेडम भी ऐसे लोगों से बहुत दूर रहती है हलो बढ़िया सुबह उठना है जब आप जब मैं इसको यूज करता हूँ आप जाके देखिए का मेरे उसमे होगा मैं पहले होटल में आता था तो फाइब स्था होटल में तो मिलते हैं मैं उनको साइट कर देता हूँ कंट्रिब्यूट कर देता हूँ यह दान है मेरी तरफ से इसे को और ही हूज करेगा जब मैं इसको करता हूँ ना तो मैं मनीवन में सोचता हूँ एकाउंड में चेक आ रहा है मेरों को ये चेक नजराता है क्या नजराता है और मैं बच्चे कितरे खुलता हूँ क्योंकि प्रोड़क्ट है न मेरा अपने की फीलिंग आती है हलो अभी आप जो कमपनी के प्रोड़क्ट यूज नहीं कर रहा है वो एक आम फैमली है और जो प्रोड़क्ट यूज कर रहा है वो रोयल फैमली है एक से एक हमारे पास इतने प्रोड़क्ट हैं हम क्या बताएं मतलब लाइन लगा रखी है आप देखेंगे मैं क्या बताने की कोशिस कर रहा हूँ मलका जी प्लीज यह ले जाए मैं यह बताने की कोशिस कर रहा हूँ इस बिजनिस में हमें काम्याब होने के लिए क्या करना पड़ता है उसका जवाब था जवाब मिला जवाब मिला जवाब मिला जवाब मिला क्या करना पड़ता है क्या क्या करना पड़ता है प्रिडक्ट को यूज करना है और लाइब को इंजॉई करना है हलो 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 हाई या ना एक बार क्या हुआ तीन साती थे हवाईजाज में सपर कर रहे थे किस में सपर कर रहे थे एक अमेरिका का था दूसरा चाइना का था तीसरा इंडियन था तो अमेरिका वाले ने क्या किह हवाई जास से Sव डॉलर फैक दिया 100 डॉलर चाइना ने मुबाइल फैक दिया हवाई जास से नीछे हलो इंडिया वाले ने क्या किया दोनौं में लात मार्यून दोनों को फैक दिया है a है एसा क्यों किव्व क्यों कि अमेरिगानां के पास किसी इस की कमीनी है है डॉलर की कमीनी है दोला यह liver डॉलर हम ऐसे भैंक देते हैं चांब वाले ने बोला हमारे पास ट्रीक्नोलजी की कमीनी है इंडिया वालेने बोला अब साले हमारे पास लोगों की कमी नहीं है हलो तो हमारे पास इतनी बड़ी लिस्ट है कि अगर हम काम करना सुरू कर दें हलो पूरी दुनिया को अगर आज की डेट में पैसा कमाना है और अपना धंदा फली पूत करना है तो उसको इंडिया के अंदर अपना बिजनेस फैलाने का सपना है दूसरे देशों का अमेरिका के पास चाइना के पास इन सब के पास आज अमेरिका पुरी दुनिया में सबसे ताकतवर देश है वाई लोग हैं उसके पास वो साला कोई प्रोड़क्ट लिकालता है न तो ऐसे ऐसे बिख जाता है लेकिन कॉंगरुचुलेशन हम बहुत जल्द चाइना को पीछे छोड़ने वाले हैं समयम आगया की नहीं आगया आपको आगया की नहीं आगया उसके बाद दोष्तो सफलता जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं सफलता के लिए पांच सा का होना जरूरी है सबसे पहले क्या है दूसरा तीसरा उसके बाद फोर्ट पे क्या है उसके बाद क्या है और ये पांचों चीज़ें इन्ही प्रोड़क्ट में छुपी हुई है जितना जाद हम यूज करेंगे उनको प्रिमोट करेंगे हम उतना जादा तेजी से इन चीज़ों को अचीव करेंगे हमारे बिजनिस के आठ लेनी है तो भापर भी सिलेवर होते हैं सब्जेक्ट होते हैं उन्स सब्जेक्ट की पढ़ाई करनी पढ़ेगी आप कोई भी सब्जेक्ट छोड़ दोगे तो आप फेल हो जाओगे इसी तरीके से सेफ सौप में काम करने के लिए आपको फोर पिलर्स ओप नेटवर्क मा और हर पिलर्स को लेके हमें बहुती शांदार तरीके से हर पिलर्स को हमें सीखना है जानना है समझना है कि कौन सा पिलर्स हमें किस तरीके से सपोर्ट करता है अगर मैं आज कंपनी की बात करूँगा तुसरा मोटिवेशन के लिए नहीं आज हमारी कंपनी को देखोगे जै सेलरी काटी जा रही थी जहाँ पर रोजगार जो है रोजगार से आदमी बेरोजगार हो रहा था उसी पीरिड में आप देखोगे हमारी कमपनी लोगों को बॉनस मांट रही थी पंदा परसेंट के साब से जिस समय पूरी दुनिया अर्थ विवस्ता से परिशान थी उसी पीरिड में हमारी कमपनी नया प्लान लेके आई ज्यादा हैपीनेस देने वाला प्लान लेके आई हलो आप देखोगे शांदार तरीके से दो हजार बीस में जहाँ पूरी दुनिया नीचे की तरफ गई दो हजार बीस में पिछले बीस सालों में जो हमारी कमपनी ने बदलाव किये हलो जितने बड़े बदलाव किये हमारी कमपनी ने वो दो हजार बीस में किये हैं जोर आटालिया हो जाए जोर आप प्रोड़क्ट की बात करें आप चेक की बात करें इतने बड़े चेक, हमने कभी नहीं देखे, हमें सेवस्व में 12 साल से जादा हो गए, और 2020 ने कोई बोले हमें नहीं मिला, पर सेवस्व के अंदर, 2020 के अंदर, बड़े बड़े रिकॉर्ड बने, वो 2020 में बने, चाए वो महगी गाड़ी लेने के रिकॉर्ड हो, चाहे वो बड़े बड़े चेक लेने के रिकॉर्ड हो चाहे वो सबसे ज़्यादा डामन बनने के रिकॉर्ड हो वो 2020 में हुए है वाई तो कि आज अगर हमारी कमनी के बारे में बात करेंगे तो हमारी कमनी इसलिए हम बोलते हैं कोई नहीं है टक्कर में क्यों पड़े हो जी थोड़ा जोट से बोलेंगे कोई नहीं है टक्कर में कोई नहीं है टक्कर में क्यों पड़े हो चक्कर में कोई टक्कर में नहीं है और फिर क्यों पड़े हो चक्कर में सेबस्वाप को दम लगा के करो और अपनी जिंदकी को बना कि इत्यास लिख दो उसके बाद अगर सिस्टम की बात करोगे तो हो सकता है आप गूगल पर सर्च करोगे कि दुनिया की सबसे बड़ी इनिविस्टी बताओ हायर औक्सपर्ड है और कौन सी है हाववर्ड है हलो और कौन सी है हलो और कौन सी है मुझे पता नहीं बहां के पड़े हुए बच्चे करोपती बनते की नहीं बनते है मुझे पता नहीं की बहां के लिख ले हुए बच्चे लोड़ी मर्सडीज खरीते के नहीं खरीते हैं पर हमें यह पता है कि अगले तीन साल कोई इस इन्युवस्टी में पढ़ता है तो हंड्रेट परसंट करणुपती है रपती बनता है अरे इत्यास गवाई है यार समसाल है इसी में पढ़े है प्रोड़क्ट आपके सामने है हो सकता है वहाँ पढ़ाई करने के लिए लागों क्रॉडर में खर्च करने पढ़ते हो फिर भी क्या करेगा तू जाके अरे किसी कमनी से बड़ी से बड़ी कमनी का क्या बन जाए कि सियो बस बोई बनेगा ना मालिक तो नहीं बनेगा ना हलो हलो मालिक तो नहीं बनेगा ना पर तो इस तरपलेस में पढ़ता है इस एजुकेसिन सिस्टेम में पढ़ता है मालिक बनता है सीधा मालिक मैं अपने बच्चों को कहां पढ़ाता हूँ हलो 18 साल जाते जाते जैसी उनके 18 साल पूरे होंगे उनके नाम के आगे लग जाएगा सब अल्टरा अमीर हलो हाँ है ना हाँ है ना यहाँ पर एजूकेशन अगर लेंगे दुनिया में गवा है हिंदोस्तान में आज हमारे एजूकेशन सिस्टम को 20 साल हो गए जैसे भाँपे पढ़ाई करनी पढ़ती है वैसे यहाँ भी आपको पढ़ाई करनी पढ़ती है अगला आता है हमारे जो इस सिस्टम में जो प्रोफेसर से हैं जो अप्लाइन हैं हमारे जो मेंटर्स हैं अगर उनकी बात करोगे इनके पड़ाय हुए बच्चे हलो हलो इनके पड़ाय हुए बच्चे सीधा डायमंड शेक राउने में ज़र बनते हैं सीधा हसानी ऑड़ा जबरजए हैं हमारे जतने भी ग्रेट मेंटर हैं चाएव राजीब चत्रवेदी मागरुजी हो चान गरेद नर्शी गरेवाल घुर्जई हो माधा मागुर्जी हों बेजैपाल मागुरुजी हों ग्रेट मेंटर जस्वीर मागुरुजी हो मतलब अल्ट्रा वो अल्ट्रा अमीर तो है है पैसे से अल्ट्रा अमीर है पर दिमाग से भी वो इल्टरामीर है विचारों से भी इल्टरामीर है वो लोग हलो और वो पारस है क्या है उनके अगर संगत में कोई बंदा तीन साल रह ले तो वो सोना नहीं बनता सीधा डायमन बनता है सीधा हीरा बनता है एक गंदा का दीदा सुभी कराते बोलके यह से नो अब तीनों तो आए सो सेटिफाइड है लेकिन अब आता है चौथा नंबर किसका उंगली किदर इसे किदर इसकी गारंटी कौन लेगा इसकी गारंटी किसके पास है भाई तीनों चीजें बेस्ट है किसी को सेके तो खड़ा होगे सवाल पूछ ले खुला मंच है भाई साब अब बारी आते हैं साब अपनी हम कौन सी केडिकरी के आत्मी है क्योंकि अगर हम चाहते हैं कि हमारे जो घर है चारों दीवाल जब तक फिट होंगी तभी तो ठीका रहेगा एक दीवाल तोट गई तो पुरा घर नीचे आ जाएगा तो तीनों दीवाल फिटनस आप निव बड़ी बीस साल से गहरी है अब साब आप आते हैं तो आज आपको अपनी गारेंटी लीनी है कि हम अपने आपको इंप्रूब करेंगे तैयार है आप लोग तैयार है जैसे मैंने बोला नोनी के बारे में बताया हमने हेरोयल के बारे में बताया प्रोडक्ट के बारे में बताया इसको यूज करने की जिम्मेदारी किसकी है किसकी है अब दिच्छे साब की मेंड़ा में वो बोल रहे हैं मैं बिरकुल महारी यूज़ करती हूं यूज़ करते हैं इसलिए तो आज वो पूरी फैमिली रोयल फैमिली है हलो लेकिन जिसको पता ही नहीं विचारे को क्या होगा वो कि तुरू कर देते हो तो एक समय ऐसा आएगा कि आपको कभी भी काम पे नहीं जाना पड़ेगा कभी भी नहीं कभी भी नहीं पूरी दुनिया पूरी टीम लाखों की टीम प्रोड़क्ट यूज़ कर रही होगी हलो अगर कोई सुबह उठके रेलवे स्टेशन पर सेब्सोप का दूद पेस लगा रहा है ऐसे ऐसे घिस रहा है और जितना घिसेगा उत्रा जाद आपके अपके अकॉंड में पैसा बढ़ेगा तो कि डाउन लाइन का बंदा कर रहे हैं हलो पांच लाख लोग सुबही उठते और सेबसोप का प्रोड्ट्ट यूज़ कर रहे हैं है पांच लोगों के घरों से हलो एक-एक रुपया भी कमिशन आया पूरे दिन में तो एक दिल का कितना कमिशन बनेगा है कितना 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 अरे ठोको तालीब भाई साह लेकिन तू यूजी नहीं करेगा तो वह कौन यूज करेगा है बड़ी से बड़ी कंपनिया है फिरी में बाट रही है जियों का से वह जानती है ना अगर हम आदत नहीं लगाएंगे अगर हम आदत नहीं डालेंगे ग्रेबाल माघुर जी के एक हपते का एक करोड़ की चेक बना कैसे बना लागों का नेटवर्क है उनका अगर पचाज-पचाज पैसे भी है ना पूरे दिन में विकास के घर में प्रोड़क्ट यूज हो रहे हैं और अगर पचाज पैसे भी अगर खर्च हुए तो पचाज पैसे उनके अकॉंड में जा रहे हैं और वो पचाज-पचाज पैसे एक करोड से जादा के केमिशन बन गया पूरी दुनिया यही कर रही है और हम अंधेर नगरी, चौपट राजा, टकासिर भाजी, टकासिर खाजा वाली कानी कर रहे हैं अभी तक हम सोई रहे हैं हमारे प्रोड़क्ट यूज करने से सारू खान, सल्मान खान, अस्रा अभीर बन गए बाबा राम देव दस हजार की कमणी बना लिया पांच हजार रुपे से स्टार्ट की कमणी उसने और सुबह ही सुबह चार बज़े टीवी खोलो ऐसे पेट करेगा यह करेगा पेट को भी डांस कराएगा तांग उपर करेगा हाथ रीचे करेगा लंगूर बन जाएगा और यही करकर के यही करकर के 100% देशी 100% देशी बोल बोल के बोल बोल के खुद भी देशी बन गया भाही साब और हम गिसरे दादा रामदेव कायगी नहीं बड़े-बड़े महगी काड़ियों में गुम रहे हैं शेलविटी बिराट कॉली जी आते हमें अपने अंदर इंप्रूब करने की जरूरत है हम उनके लिए तालियां बजा रहे हैं हमारे लिए भी पुरी दुनिया तालियां बजा सकती है वो जो वो कर रहे हैं और हमारा भारत नकल मारने में तेज है नकल ची बहुत है लेकिन नकल मारने के लिए अकल की जरुद पड़ती है और अकल दे रहे हैं कि से प्रोड़क्ट यूज़ करो वो दिन दूर नहीं कि आप भी बाई साफ फरारी पे गुमोगे सब के साफ मत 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 बर्म तेज कैन तेह यूगा गाझी मारने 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 माख भाख भाख भुम जरुद जरुद बाख भुम ऑग्स्ऐर को जरुद लिए 6 Pablo उए 6 मारनेह लो जिता कंपध सब को करे लो गुन 001 क्या बोलते हैं यूज करने चाहिए किनहीं उसकरने चाहिएarent कितने लोग आज इसंतंक लेते हैं अपनी फैमली के लिए कि आज के बाद हमारे घर में जो सेफ़रोप कमपनी प्रोड़क्ट देती है सेफ आज फ़कम भी हमारी कमपनी है हम SABKI FAMILY HALO तो हमें अपनी कमनी के product use करने चाहिए कि नहीं करने चाहिए कितने लोग बोलते करने चाहिए कितने लोग दिल से बोलते करने चाहिए हलो तो आज कमिटमेंट दे रहा हूं है आपको हलो कि आज सोने से पहले 100 और 100 पीवी के product अगर हमारे लेने से अगर हमारी कमनी है जैसे बीस लाख लोग पीछे खड़े हैं और बीस लाख लोग बोल रहे हैं कि आप नौनी यूज करोगे जी तो हम यूज करेंगे एसा बीस लाख लोग बोल रहे हैं हलो और हमें पताएगी 20 लाग लोग भी यूज करेंगे ना तो उन सब से हमको जो है एक एक रुपया मिलने वाला है हलो तो आदे बोल रहे होंगे नौनी छोड़ो जहर भी होगा वो भी पी जाएंगे सरमता हुआ कितने लोग भोल रहे हैं कितने लोग बोला माघुर जी यूज कर लेंगे लेकिन आपकी टिम तवी यूज करेंगे जब आप यूज करोंगे करेंगे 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 तो ध्यान रखो आज खुद को हमको बनाने की जरूरत है खुद को हमको समझाने की जरूरत है और जिनों ने ऐसा किया है मैं थोड़ा अपने देखो कई लीडर से हमारे जो आज किस तरीकी की लाइप स्टाइल जीते हैं थोड़ा हम देखते हैं तैयारें आप लोग तैयारे तैयारें? चलिए कोशिश करते हैं दिखाने की आपको ये देखिए कौन है भई? कंपनी के फॉलोवर हैं जो इस स्कूल के पड़े हैं ऐसे आजारा लोग हैं लेकिन चलिए आज एक कोशिश करते हैं छोड़ा सा तालिया हो जाएं एक हमारे लीडर है मिस्टर अनिल हमारे कंपनी में आये और पहले हमारे कंपनी थी लेकिन जब जोईन हो गे थो उनकी कंपनी हो गई हलो इसे जैसे सर्नम पीछ लग जाता है न साथी होने के बाद आया ना एसे ही जैसे कमप्णी में कोई बंदा होता है ना तो उसके नाम के आगे लग जाता है सेप सॉप सरनेम लग जाता है हलो हा या ना और अगर ये सरनेम आप लगा लेते हो तो आपका जीवन कैसा बन जाता है वो थोड़ी सी एक जलक देखते हैं और हम थोड़ा बिजब्लाइज करते हैं अपनी लाइफ को कि आने वाली है और कई ऐसे लोग दिखा दें जो बोलते हैं बुड़ा होगा तरह बाप आज हमारे बच्चन साब देखो जाएंके 78 एर के हैं हलो लेकिन आज भी देखिए आप क्या एनर्जी उनके अंदर क्या जबर जस्त एनर्जी है ऐसी एनर्जी क्यों क्योंकि वो नौनी पीते है हेलो यह देखिए यह है सेप सोप के प्रोड़ेट का कमाल तालिया हो जाएं चावी इस गाड़ी की चावी आपके हांत में हो जिपने लोग चाते हैं दिल से सोचो ऐसी गाड़ी जिस दिन आप लेके आगे नहीं परोसियों को क्या हो लोगा भाई साहब अला मोमबती बन जाएंगे हेलो उस दिन आपकी फैमिली का मुराल का होगा बिज्वाइस करो भाई साहब और जिस चौराएं से लिकल के जाओगे न और गलती से जाम में गाड़ी फस गई जिद्रे भी आसपास गाड़ी के होंगे सब सुचेंगे कि सेल्फिक कैसे भी करते हैं और साधी में लोग बलाएं करेंगे कैसे सर प्लीज साधी में जरूर आना पर मैडम आये न आये पर सर गाली के साथ आना कितने लोग चाहते हैं ऐसा इनिमिटेशन मिले पक्का तो देखने वाई जाम यह लाइब इस टाइलर जैसा आज दिखता है बैसा दिखता नहीं ता छह साल पहले मैं ओली सेबीन यईर्स हुए थी हैं हलो सेफ सोमरा मैं आने के बाद खुबश्यूरत कंपनी धुणी पिर आने के बाद पहले तो खुद को खुबसूरत मनाया शरीर से नहीं दिमाग से धंदौलत से और जब कोई आदमी धंदौलत से और दिमाग से दमदार है यंग था बैचलर था हलो हजारों रिस्ते आए उसमें से एक रिस्ता कबूल किया है मैडम सीधा फ्रेसर से सीधा मरकरी बन गई और आज यह देखिए बीनस बनने के बाद साधी किये सबने और आज लाइप स्टाइल देखिए मैडम का बर्थडे था उच दिन हलो उच दिन गिप्ट दिया भी तो साप की एक बेटी भी है हलो आज देखें क्या लाइप स्टाइल है इंगर अगर अगर बाई साथ तु अपने आपको मर्द की ओला समझता और मर्ध है तू इस तरीके की जिन्दिकी देखे दिखाना अपनी भाइब को खुला हमारी तो मैडम साधिय के बाद मौटी भी हो गई अरे मौटी हो गई तो नौनी पिला और उसको ऐसा बना कौन बोल रहा है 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 बोला महागुर जी ऑप्शन ही खतम है अरे ऑप्शन खतम है तो भी है हलो सेबस्वाप सबको बदल देती है हमारे बिजनेस में एक लीडर आए मिस्टर रियादागरी जी आपको पता होगा उनका जीवन बहुती बिसम प्रस्तितियों से गुजरा उन्होंने अपनी जिंदी की को चलाने के लिए सेबस्वाप से पहले नारियल पानी बेचा सबजी बेच के अपना घर चलाते थे आइसक्रीम भी बेची उन्होंने अपने जीवन में चोकीदार बन गए बच्चे बड़े बड़े हो गए जिन्दी की में सब अंधेरा अंधेरा था वोला गरीवी में साले पैदा हुए गरीवी मर जाएंगे मैंडम भी पिचारी यही सोचती थी वोला पता नहीं मैंने तो सोचा तो कोई आएगा इवराच और मारा नहीं बना के रखेगा हलो कई सालों की विश्म परस्तियों मैंनत करने के बाद उनको सेपसो मिलती है और सेपसो में दिल लगा के काम करते हैं और आज जो नारियल पानी बेचने वाला जो बंदा था जो सब्जी बेचके घर चलाता था उसकी लाइप स्टाइल दिखाता हूँ आई साब आपको आदमी पूछता है ना सेपसो प्या देती है अब यहां के खोल कर देख सेपसो प्या देती है मैं पूछता हूँ तेरे से सेपसो प्या नहीं देती है आज हो आदमी अपनी मैडम को सादी के साल किराप है क्या उसको लाइप स्टाइल देता है आज क्या उनकी जिंदिकी है और आज बच्चे उनके जवान है फिर भी ऐसा लगता है कि कल सादी हुई है अज हनी मून पर जा रहे है दिखा देते हैं आइगल भी नहीं थी पैदल से और मर्सडीस तक का सफर साथ साल में तेकिया सेवन येर्स साथ साल में तो आदमी पांच जार रुपे के टीचर नहीं बन पाता टीचर नहीं बन पाता वो उसको भी पता नहीं कौन-कौन सी एड करनी पड़ती है कितने एड करने पड़ते हैं भी एड एंगो एड फिंगो पता नहीं कितने एड अरे हम बोलते कोई आड नहीं एक बार तुछ सेब सॉपक आड कर देख तेरी जिंदिकी में क्या-काड हो तो अपने करम को बदलने से अपना भाग ये बदलता है आदमी होता ना भाग ये नहीं बदलता है अगर वो आदमी अपने करम को बदलने के लिए तैयार है तैयार है अरे उतार चड़ाओ सबकी जिंदिकी में आते हैं लेकिन आदमी करम बदलने के लिए तैयार है आदमी सामने है एक जिंदिकी और ये जिंदिकी से आप अगर खून होगा तो आज एक संकल अब जरूर लेंगे वोला इस तरीकी की लाइप स्टाइल जीनी है यार मरने से पहले तो जीनी है साथ देखो लेकिन आज इस बिजनेस के दंप है वो आदमी अपनी मैडम को साल गिराप है एक खिलोना गिप्ट करता है जिसकी कीमत है मात्र सेविंटी एट लाग रुपीज मात्र अब पेडियां बिग जाती हैं सेविंटी एट लाग रुपीज में लेकिन देख भी या 20 साल नहीं 23 साल एक कमरे के घर में रहने के बाद कई जिल्लत जेलने के बाद एक गरीब आदमी की समाज में क्या इज्जेत है कोई नहीं पूछता कुटियां नहीं पूछते यार कुट्टे भी उसके घर के सामने नहीं बैठते साल गरीब आदमी है यह साल रोटी भी नहीं खिलाएगा आदमी के तो छोड़ दो यार लेकिन देखे आप वो आदमी आज अपनी मैडम को किस तरीके से रखता है साधी के तेस साल के बाद देखे यार आदमी आई लब यू जान है वो फिलिंग जो दबी हुई थी वो पूरी कर ले तेस साल से जाला कब साधी हुई कब बच्चे हुए पता ही नहीं लेकिन सेफसोप में आने के बाद आदमी का तन, मन और धन तीनों जबान हो जाते हैं ये वाली सेलफी देखो यह क्या बात है चला इसको टीपी पे लगाओगे तब कैसा लगेगा सोचो इस इस ड्रीम सेलफी इसको कहते हैं ड्रीम सेलफी मेडम के हाथ में साला तेड़ लाख का मुबाइल हलो असी लाख की गाड़ी हलो एक लाख रुपे का लहंगा हलो और ट्रिलियन डॉलर हस्वेंड यह दावा कर सकता है कि मैं मर्द हूँ सब बच्चे पैदा करने का डेफिनिशन मर्द नहीं होता है थोड़ा अपग्रेड करना है उसको देखें कहा लाइफ याज हलो चलें कहां वहां जहां कोई नहों हम और तुम और कोई नहीं बास प्यार ही प्यार हो यह सपना होता है आपकी मैडम का पूछना के भी चलें उसको नहीं कहां रसुई में उसका सबेरी सबने द्वा खराम हो जाता है इतने कपड़े दूने आज ओ माई गॉड ऐसे करती है हलो एक आयो डेक्स लेए यो आयो डेक्स क्यों आयो डेक्स लगा लगा ये विचारी लेकिन एक आदमी सेफसों में आता है दम लगा के काम करता है और किस तरीके के लाए पर स्टाइल बना देता है मेरी तेह समझे नहीं आता बंदा बोलता काम नहीं होता अरे काम है क्या इसमें नौनी पीनों को काम समझ रहा है तू हेरोय लगाने को काम समझ रहा है लोगों से बात करने को काम समझ रहा है लोगों से बात करना है काम है यह मैं यह काम कर रहा हूँ पचास केजी तो फूल किरा दिये मेरे उपर 51 केजी होंगे बड़ा बोलो बड़ा अच्छी चीजों को बड़ा बोलो बड़ा बड़ा कैसा एक बार क्या हुआ एक धनी राम था नाम था धनी राम पर घर से करीब तो धनी राम था भई जमीदार आदमी था सोच बहुत बड़ी थी उसकी एलन सर की तरह बहुत बड़ा सोचते थे तो क्या हुआ भई धनी राम को बंदूग चाहिए थी क्या चाहिए थी किसे ने बोला अरे आप तो धनी राम यार बंदूग संदूग लेके घुमा करो बला बास सही है यार तो उसको पता है प्रोसिस बोला डेम साब के आप इसमें जाना है फोरम लेके आना है और लेसें से अपला ही कर देना है तो वो गया और जाने के बाद ऑफिस से फोरम लेके आया तो कॉलम भरे हुए थे बंदूग, पिस्टल, रिवालवर और पचफेरा और बहुत बहुत साथ नीचे लिखा हुआ था तोप तोप का भी लैसेंस अपलाई कर दखते हैं तोप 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 उसने कहीं टिक नहीं मारा सीधा नीचे टिक मारा मुझे तोप का लैसेंस से यह साला फाइल डियेम से आपके पास पहुची जिन्दगी ने डियेम भी हिल गया बोलो साला आज तक मेरो को 20 साल होगे सर्विस करते करते साला आज तक ऐसा फोरम नहीं आया उसने सोचा एक गलती से मार दिया होगा तोप किस को चाहिए या तो उसको बलाया जो अरदली था जो अधर जो रहता है चपरासी वेगर इदर या देखना है सही है ये गलती जी तो नहीं मारा बला नहीं साथ और कुछ साई ठीक है बला अच्छा बला इस बंदे को बलाओ धनी राम को बलाया गया तुरंट उसके गौँ में फोन के बलाओ जल्दी बलाया सुभई ओपेस में डियम साथ पोच गे नो बजे पहले आते थे गहरा बजे लेकिन उस केस बड़ा धन्जर था वोला तूप का लैसस साथ देश की उपरी आखिरमण करने के मुड़े तो बुलाया बुला भाई धनी राम बुला आगया बुला यार अल्दर सिदा धनी राम को धनी राम आया बला धनी राम बुला जी साथ यह बता बंदू का लैसस ले ले पिस्टल का ले ले रिवालवर ले शाला तोप तोप का क्या करेगा यह तू ने टिक मारा बोला हाँ साथ सही टिक मारा आप सही टिक मारा बोला कि तो अपसल दिये डियाप साथ ले अरे बंदू का ले ले पिस्ट्रे ले लिश्ता एका तो वोला हाजा आज़ाँ और तो क्यों, वोला साब, जब फोरं हमारे सामने आया, तो मैं ठेरा सीधा साधा आद्मी, तो मैंने देखा है, साब सरकारी काम खाच, हमारे लिए ऊपर से सरकार एक लाग करके संक्शन बेज़ती है, हमाई पास तक पहुंचते पहुंचते वो 10,000 रुपे बन जाता है साब 90,000 रुपे सरकार खा जाती है ऐसा उसने बोला वह ऐसा होता है कि नहीं होता मुझे पता नहीं तो उसने बोला बोला साब तो मैंने सोचा साब सरकार हो सकता है इसमें से भी कुछ खा जाए तो मैंने सोचा तो पिट्टिक मारेंगे तो बंदूग तो कम से के मिली जाएगी तालिया हो जाए दफजार वाले तो कुछ समझे मारा है तो कितना भी कोई खाएगा पिएगा रिस्वत करेंगा फिर भी बंदूग तो आतमे आई जाएगी तो आप देखो के यादगरी जी बहुत छोटे आदमी थे लेकिन सोच से वो बड़े थे सचिन कद में छोटा था लंबा यह नहीं है सचिन जी की लेकिन सोच में बहुत बड़े हैं वो आरे रिणे हम लोग सबसे पहले तो बेचने के विपसाई में हैं कई लोग इस विपसाई को बड़ा ही गढ़िया किसम का समझते हैं लेकिन हम भी ऐसा ही सोचते थे लेकिन जब हमने किताब पड़ी तो हमें पता लगा कि बेचने के विपसाई में हैं तो गर्व महसूस करना चाहिए क्यों दुनिया में कोई ना कोई कुछ ना कुछ बेच रहा है और कोई ना कोई कुछ खरीद रहा है दुनिया सिर्फ दो पेटन पर चल रही है या तो कोई बेच रहा है या तो कोई फड़ा जोड़ से बोलेंगे और हम खरीदने में लगे पड़े हैं एक आत्मी बेचने में लगा पड़ा एक आत्मी खरीदने में लगा पड़ा है लेकिन profit किसमे है खरीदने में बेचने में पैसा किसमे है बेचने में या खरीदने में हमको भी पैसा चाहिए तो हमको क्या करना पड़ेगा अब हमको लगता है अरे जी मैं बड़ा इजदवला आदमी हो अच्छा थोड़ा देखते हैं फिर क्या हम सेल्समेन है चलिए इसका सवाल का जवाब ठोड़ा ढूंडते हैं को नहीं बेच रहा कोई अपनी सेवाएं बेच रहा है कोई अपना समय बेच रहा है मैं आर्मी में था मैं अपना समय बेच रहा था बोला जी साल मैं 365 दिन रहूंगा 365 दिन समय दिया आपको आप बोलेंगे लेप्ट आप बोलेंगे राइट आप बोलेंगे सीधे अब पीछे मुड़ समय बेच रहा था बेच रहा मैंने अपने आपको वामेरों को मिलता था यह हमारे दोनों भाई खड़े हैं पीछे होटल में यह भी समय बेच रहे हैं यह हमें सर्विस बेच रहे हैं साब डीजे दिया है इन्होंने यह साब हमें साउंड बेच रहे हैं आज का बोला साब आज की जो सर्विस है ना आपके नाम कितना लोगे बला साब हम इतना लेंगे उन्हें दिया सब बेच रहे हैं कोई सिम बेच रहा है कोई तरकारी बेच रहा है टाटा बाटा बेच रहा है अमानी सबजी बेच रहा है आम बेच रहा है सब बेच रहे हैं जो खरीद रहे हैं वो कस्टमर है कस्टमर जो कस्ट से मरे उसको कहते हैं कस्टमर खरीदो खरीदो और खरीदो मरमर के खरीदो, खरीदो साले और खरीदो, खरीदरे में लगे पड़े हैं, कोई अपनी समय बेच रहा है, नोकरी करने बाला चाहे वो कोई भी हो, एक C.A. है, क्या बेच रहा है, सेवा हैं, वहला साहब हम आपकी फाइल समा ले थेखे, थेखे, कितना लोग है, एक weites raha it is currently the hai a key-ros преступ्राइड को नहीं बेच वह है को नहीं बेच रहा एक ब्ठीशन अपने सेवाक विजै रही है लोग जाओ उसके पास वी दम चहरा एक दम गिजगी के खिस गिस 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 में एक दम आपको बना देगी याँ बना सब्सक्राइब करना है कि ऐतना पैसा लगेगा इतनी इतनी सब्सक्राइब हो देंग लो जिस रहे है है वो दारल के तोर पे रखन दोल में नोकोषिस दे रहा है उम्मीद वार अपनी बेच रहा है और इंट्रिव्यू लेने वाला अपनी कंपनी बेच रहा है एक लड़का और लड़की साधी के लिए दूसरे के सामने प्रिस्ताव रख रहे हैं अपने आपको बेच रहे हैं बोला देख तू साधी करेगी तो मैं तुझे ऐसे रखूंगा ठीक है अब बोल र रहे हैं इसको बेच नहीं कहेंगे और कहांगे पी एक इस्कूल बाला एजूकेशन बेंसरा है इस्कूल चला रहा है एडूकेशन बेच रहा है जो धरम गुरू है वो धरम को बेच रहे हैं बोला जी आओ हम आपको ग्यान देते हैं क्या पाप और क्या पुन्य है क्या सही और क्या गलत है बेचने में लगे पड़े हैं और बोलते हैं आओ मेरे से जुड़ो सरकार अपना गोज़ाय पत्र बेच रही है बोला हम नल बनवा देंगे हम कुवा खुदवा देंगे हम गैस दिलवा देंगे सब वक्त बेच रहे हुए न हमसे जड़ो जी करो जो चैनि कि सब बेचने में लगे पड़े हैं है हो चोच इतुरे अच्छे से बेच रहा है कि वह त Jiang यह अannenा है कि सबच रहे हैं वाशनमें क्या दे रहा है मेख रहा जी कि अम रश्टाव चाहर मिटा देंगे इमानदारी वह बेचि रहे बचने में लगा पढ़ा है वहट्वा पत्र बनवा रखा है 천 फरी ख़ानस प्री चावल में परी स्कूल फριह फ्री वह फ्री फuराना कृट अ बेचो दुआधार बेचो नमस्ते साथ हलो एक बच्चा है इटी पढ़के जाता है इंट्रिव्यू देने जा रहा है वो भी बेच रहा है वो ला साथ इतने लेंगे वो लोग खरीदो हमें इतनी तनगार जी है हमें यह पैकेज है यह सब बेचने में लगे पड़े हैं एक बचील अपने मुख्बिल के लिए जज के सामने बैस कर रहा है बेच रहा है क्या बेच रहा है अपनी एजूकेशन को अपनी काबलियत को बेच रहा है जी है हिए सब बेच रहा हैं ऊस दिन हमें पता लगा नि तो मैं तो गलत फैमी में था अरे यह तो छोटे बढ़ेorgt अपने लोग को अगता है तो बाद में पता लगा कि दुनिया में जितने भी लोग, अमीर लोग हैं, वो सारे के सारे अमीर इसलिए हैं, क्योंकि वो अच्छा बेचना जानते हैं, और हमें भी बेचना सीखना पड़ेगा, बेच तो अमीर हैं, लेकर हम वो बेच रहे हैं, जिसको बेचने से कम पैसा अब हम कुछ ऐसा पेचें जिससे अच्छा पेचा है हलो है हलो है कितने लोग यहां तक समझ गए है सारे लोग समझ गए है समझ गए है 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 यह से नो कि सब बेचने में लगें पड़े हैं अब बताओ दुनिया में अने लंबानी जी कैसा काम कर रहे हैं मोके शमानी अले लंबानी के जोटा मोठा। तो काम नहीं उनका हाथ उपर करें सीधा। तेरे लिए बिल्लोजर लेके हमिए हाथ उपर हाथ नीचे। मुदी जी कैसा काम कर रहे हैं। है न देश को चला रहे हैं हमने उनको चंके बेजा है हमारे डारेक्टर साब कैसा काम कर रहे है हमारे अपलाइन कैसा काम कर रहे है हलो अच्छा हमारे अपलाइन कैसा काम कर रहे है हमारे डारेक्टर साब और हम कैसा कर रहे है कितने लोग बोलते हैं बहुत बढ़िया कर रहे हैं जी हाथ नहीं उठा रहे हैं अब बुरा कर रहे हो अच्छा कर रहे हैं पक्का प्राउड हो रहा है प्राउड फिल हो रहा है तालियां बजाओ जी फिर प्राउड फिल हो रहा है तो सफलता का सफलता का पहला नियम है कि आप जो कर रहे हैं उस पर प्राउड फिल करें लेकिन एक आदमी बोला मेरों को जा बोला सर बड़ी negativity है माघुरु जी सबसाही है लेकिन साले लोग है ना ये मेरी बात को समझते नहीं है बला अच्छा बला हाँ बहुत negativity है माघुरु जी फिल्ट पर कितनी बला भैंकर negativity है और ये यहां नहीं चलेगा मैं सोच रहूँ कि बाहर लिकल्की करूँगा जबकि दूसरी टीम का बंदा भाही तान रहा है पूरा बिजनिस लेकिन ये महां से बोल रहे हैं चलता ही नहीं है तो मैं बला अच्छा कितनी negativity है बला भांकर जिसके पास भी जाओ सब negative बोलते हैं मैं अच्छा फिर मैंने उसको समझाया क्या समझाया आप भी समझाएंगे क्या पक्का तालियां हो जाएं फिर मैं लोग डॉक्टर साब कैसे हैं डॉक्टर साब देखे ही क्या बला भागुर जी भगवान है भगवान इनको तो दुनिया भगवान मानती है और अच्छा बहुत बड़िया मैं बोला इसके पास पूरे दिन कैसे लोग आते हैं बहेंकर दिमाग से शरीर से निगेटिव लोग ओ मर गया रे डॉक्टर साब पूरे दिन ऐसे लोगों से मिलता है जो रो रहे हैं चिला रहे हैं पूरे दिन इधर आदमी मर गया इधरी बैटके खाना खा रहा है लंच छोड़ देगा क्या सलम मर गया तो मर गया प्रोफेशनिस भाइंकर बीमार सड़े गले लोगों से मिलता है और लिखा रहता है कोई हसेगा नहीं क्या प्रोफेशन चुना इस आदमीन है मैं तो कभी-कभी सोचता हूँ पूरे दिन इसका यही काम है भाई साब भाइंकर बीमार भाइंकर सड़े गले लोगों से मिलता रहता है एक ही बार नाता है हम तो किसी से थोड़ा नहाओ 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 क्या हो गया रहे यार वो मर गया तो उसको देखके आए यह पूरे दिन सब के पता नहीं कितने मरे हुए लोगों को देखता है बस एक ही बार नाता है फिर आराम से सोता है क्या प्रोफेशन चुना साथ मीने यह है हमारे डॉक्टर साहब और यह है इनका प्रोफेशन इनका प्रोफेशन क्या है हिंदी में कहेंगे सड़े गले अफिर्टेशन लोगों से मिलना और उनको ठीक करना। कितने लोग बोलते हैं हाँ बास सही है दिये थाथ बर्यां तालिया और अजी डॉक्टर साहब के लिए तालिया हो जाएं जाएं दॉक्टर साहब के लिए जनम से लेके मैया की कोक से पढ़ाई लिखाई शुरू कर दीती इनों ने 80% 90% कही बार तो जापड़ खाएं तब जाके करलो रुपए खर्च करके डॉक्टर साब बने और इनका काम है डेली सड़े गले लोगों से मिलना हम तो अगर किसी कुट्टे को भी देख लेतना जो लंगला के चला है है अरे कुट्टा आ गया लाथी एरे मेरे को तो चक्कर आओ जागा और महिल आई इनको चक्कर नहीं आता क्या प्रोफेशन चुना है एक बार और डंक्टर साब के लिए तालिया हो जाए है अब आते हैं साब एक और बहुती सम्मान निया प्रोफेशन है बकील साब इनका काम क्या है बहें कर जितने भी कलियों के राच्छस है उन सब से मिलना इस विचा करें अब इस यह अब यह कैसे कमा रहा है यह कि एक तरह बाद में मर रहा है और बोल रहा है पहले साइन कर तब तब अपरेशन होगा त्यां तो नहीं तो अमर्जेंसिय आउट लिकल बाल के बाद भीक बात यतने हैं जाना प्राइबेट इसको उसमें होस्पिटल्स में मर रहा है बंदा तर्थ से पहले बोला है फेस बरो वाई साब पहले चिला ले अरे साब अंदर एड्मिट तो करो आ जाएंगे पैसे यह हम डेली प्रोफिशन चुना है साबने बुरा नहीं कह रहा है लेकिन वो उसका काम है उसका करम है हलो यह डॉक्टर इसलिए भगवान है कि यह लोगों के दुखों को दूर करता है हालात चाहे कैसे भी हो इसलिए भगवान है सब यह भी लोगों के दुखों को दूर करता है इसलिए लोग इसको भी इज़स सम्वान देता है और हम भी क्या करते हैं साब हम लोगों के साथ हम कैसे लोगों से मिलते हैं अच्छी लोगों से मसकराते हुए क्या करते हैं जो नहीं हसरा जो नहीं हसरा उसको भी हसरा उसको भी हसरा उसको भी कोजित करेंगे वहां से ताली बजाएं यह से नो जो दुखी बैठा है मैं उसी की तरफ देखता हूं यह हस क्यों नहीं रहा है कैसे भी करके खुश रहना चाहिए आदमे और हम क्या बताते हैं हेलो से कार चाहिए कि आखे बात करते हैं हम यह नहीं बोलते हैं दर्द हो रहा है यहां हो रहा है है लड़ाई ए हालो है हम ऐसा करते हैं हम किसी को श्रुए कर दिखाते हैं हम लोग कितने अच्छे से बात करते हैं आसते हैं खुश रहते हैं एपी रहते हैं लोगों की भलाई की बात्ट करते हैं और बोला जाता है कर भला तो इसलिए लोग हमको मश्या बोलते हैं भगवान बोलते हैं महा गुरुजी बोलते हैं पता नहीं कहें कितना मान सम्मान मिलता है आपको क्यों है हलो हलो सोची है दुनिया में हर जगे जीतने के लिए आपको किसी ने किसी को हराना पड़ता है लेकर यहां पर जीतने के लिए आपको सामने वालों जिताना पड़ता है तभी आप जीते हैं साब हमने कैसा प्रोफिशन चुना हम सारे लोगों है कितने लोग बोलते दुनिया के सबसे बैतरीन प्रोफिशन है फिर एक बार ओठोंको ताली साब मेरी मेडम ने पहले मैं सोचता था अपने बच्चों को डॉक्टर बनाऊंगा इंजिनियर बनाऊंगा अब मेरा भेहम दूर हो गया है हम एक ही बाद बोलता हूं अपने बच्चों को सीधा क्राउन ने मिज़र बनाऊंगा इन्यूवर्सल क्राउन ने मिज़र बनाऊंगा है हलो तुको समझे हो बाबू समझ गए ना तो दुनिया के सबसे बहुत ही पापरफुल प्रोफिशन में हम लोग ऐसे प्रोफिशन म हैं आप चाकर भी किसी के साथ बुरा नहीं कर सकते हैं अगर आप किसी का बुरा करेंगे तो आपका डबल बुरा होगा और यहाँ पर आप किसी का एक बार अच्छा करेंगे आपके तीन पीडियों का अच्छा हो जाएगा क्या कोई पैदा ऐसी सेल्समेन होता है बंता है हर चीज़ सीठते हैं कोई पैदा ऐसी ना डॉक्टर होता है ना इंजिनियर होता है ना बकील होता है ना कोई धरम गुरू होता है ना कोई गामदी जी होता है ना कोई प्रदान मंत्री होता है हर घर में एक बच्चा पैदा होता है हलो हलो और डी ओ भी और लास्ट में डी ओ डी ओ डी डेट ओ बर्थ और डेट ओ डेट इस बीच में आप क्या तंडब करते हो उसका नाम है जिन्दगी हर घर में एक बच्चे पैदा होता है कोई नहीं बोलता रहे साव उसके घर में डॉक्टर पैदा हो गया एक डैमंड पैदा हो गया हर घर में एक बच्चे पैदा होता है सब घर में बच्चे पैदा होता है लेकिन जलम लेने के इसे लेके और मरने तक का जो जीवन है बीच का उसको बोलते हैं लाइप उसको बोलते हैं जिन्दिगी और आपका पूरा जीवन जो होता है वो आपके कर्मों पर आदारित है आप कैसा सोचते हो कैसी संगत करते हो संगत की बात बताएं जब धीरुबाई अमाने साम मरे तो अपने दोनों बच्चों को उन्होंने बराबर संपत्ती बाटी एक तरह बने लंबानी दूसरे तरह बोगे शंबानी दोनों बच्चों को बराबर संपत्ती बाटी आज एक बच्चा जो है वो दुनिया का और दूसरे बच्चे का नाम बेंकों ने गोशित कर दिया क्या क्या दिवालिया गोशित कर दिया है दोनों बच्चों को बहुत पढ़ाया उन्होंने हाबट में पढ़ेते बस फरक किस बात का है फरक है संगत का एक न संगत अपने बाप के करमों की और गुडों की की और एक है को चौरी करना स्फूरु कर दिया होगा हमारे बिजनेस में भी ऐसा होता है अपल हमारे कई सारे अपलाइन है और अज विकास यह पे है तो मैंने उनकी संगत करी कई लोग ने उनकी संगत नहीं करी तो सवाल यह है कि कितनी जिंदिकी और बची है आपकी क्या बची हुई जिंदिकी को आप ऐसे को जार देंगे क्या बची हुई जिंदिकी को आप ऐसे ही कर देंगे नहीं अगर आपका decision है कि नहीं तो हमको आज एक निरड़े लेना पड़ेगा कि आज के बाद हमें वो बात करनी पड़ेगी जो हमें अभी तक अच्छी लगती हमको अच्छा नहीं लगता था लिस्ट बनाना माइक उठाना बोलना लेकिन फ़रक अच्छे का पुरे का नहीं फ़रक यह है कि लाइब जो है वो किसे बनती है यह गलत धालना है कि बेचने के लिए किसी सिच्छा की जरूरत है इसे लगातार सीकर बढ़ाया जा सकता है दो तरह के लोग दुनिया में होते हैं एक तो जो बिला है उसी से समाज में ऐसे लोग रहते हैं जो मिला है उसी को आगे बढ़ाने में लगे हुए हैं बोला मेरा बाप भी गरीब मैं भी गरीब और साला ऐसा कुछ नहीं ओने देंगे इसगर में कि हमारी ओलादं बी शाली हमीर बन जाएं उनको भी घरीब बनाके रहेंगे यह उनका ऐँ कहा है कमिटमेंट कंपनेंट किसल टेरी किन्ब कैसे हो ही सेब सपक करने कि याद कर तेरी दादान अले साले गरीब ही मरें कि तेरे परदा अबी करीबी मरे तेरा बात वह भी गरीबी मरना चाता है और और मैं चाहता हूँ कि तू भी साले गरीबी में मर उस फैमली का ये कमिटमेंट है बड़ा गजब का कमिटमेंट है और अगर कुछ उलादें उनकी करने के लिए चलती है तो वो अपने दादा पर दादाओं की कमिटमेंट याद दिला देते है जब हम चले सेब सब को करने के तो पापा जी आ गए हमारे बले खबरदार नौकरी छोड़ दी तो अगर नौकरी छोड़ने की हिम्मत कर दी तो सोच लेना हम्मत करके उनसे पूछा क्या सोच लेना चुप हो गए तो बला ठीक है फिर जो मन में आया वो करो ने हां करने दो अभी मेरो को क्योंकि मैं जान नहीं देखा था हमारी ममई जी ने प्लान नहीं देखा था हमारे पडोसियों ने प्लान नहीं देखा था जा गिरेवाल महागुर जी का चेक 2,7,2,60,000 था में देखता था उस समय जब वो टोपा गरमेर्ड लेबल पर थे भाई साब तब उनके चेकाते थे तने बड़े- हलो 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 तो दोस्तों हमें द्यार रखना पड़ेगा कि हमको नीचे वाले कॉलम में आ के काम करना पड़ेगा दुनिया में बदलाओ दूसरे बालों ने लाया, पहले बाले तो जिंदिगी में इनका commitment है कि हम गरीबी में ही मरेंगे, लेकिन एक आत्मी का commitment है कि हम आने वाली अपनी उलादों को गरीबी में मरने कमिट्मेंट तो दोनों का है सापर एक कमिट्मेंट ऐसा है जिससे आने वाली पेडियां सुरक की तरह जिन्दिकी जिएंगी लेकिन एक कमिट्मेंट ऐसा है कि साला ना जिएंगे ना किसी को जीने देंगे सवाल यह है कि आज यहां बैठे हुए आप आप भी कमिट्मेंट लीजिए साब आने वाली पेडियों को क्या करके देंगे आप एक आप भी बोलता है ना लेके आये थे ना लेके जाएंगे संतोसंपरमसुखम हाँ विर्कुल आप साब सही कह रहे हैं संतोसंपरमसुखम लेकिन जब होस्पिटल में भीमार होके जाते हो ना तब डॉक्टर उदर जा कि बोलो ना संतोसंपरमसुखम उदर जा कि बोलो, लात मार कि बाहर लेकाल देख वाला साले पहले बिल भर, फिर उसली पेढ़र सं कि संतोस्वां प्रम्शुक्म एक अपमी अपनी ऑफ़ादों के लिए फिरकुश आप बोला क्या लेकर आये थे क्या जाएंगे ना लेकर जाओ पर छोड़के बहुत कुछ जाते हुआ एक बाबाब अपने बच्चों के लिए सारा दरिद्र था गरी भी छोड़के जाते हैं और एक माबाब अपनी उलादों के लिए राजसाही छोड़के जाते हैं छोड़के तो जाते हैं जो नहीं छोड़के लेकिन जब भी हम कुछ अलग करते हैं तो बहुत से लोग विरोध करते हैं चाहे वो अपना ही नुकसान करने लेकिन आपको वो काम आसानी से नहीं करने देंगे यह सच है आप यह सोच रहे हो कि लोग करने नहीं करने देंगे हो सकता है आपके घर में ही कुछ लोग ऐसे हो विरोध करने वाले हो सकता है पडोस में हो हो सकता है कि आपका विरोद आपका मन नहीं करता हो क्योंकि आदमी मन का गुलाम है अपनी आदतों का गुलाम है अभी खाना आ जाए तो उसको पता है मैं ज़्यादा खाऊँगा तो स्वन्ड जैसा हो जाऊँगा ना चल पाऊँगा ना बेड़ पाऊँगा ना पैंट पाऊँगा लेकिन एक आदमी जानता कंट्रोल है उसके हाथ में वो जितना चाहेगा उत्रहीं खाएगा मन कंट्रोल में ना उसके तो जब हम काम करेंगे तो कुछ लोग ऐसे हैं जो आपके प्रोद में आ जाते वाला तु करके देखा भई करी नहीं सकता अरे तेरे जैसे बहुत देखे यार हवाईज आज बनाने की जब बात आई तो जो राइट बंदू थे हजारों लोग प्रोद में आ गए उन दोनों भाईयों के बुला रहे यार क्यों बेब कुप बना रहे जला ऐसा लुआ भी उड़ता है क्या यह दोनों इतने पागल टाइप के आदमी थे एक बार क्या किया इन दोनों को ट्विशन पढ़ाने आती थी एक तो इस चड़ियाग उड़ते हुए देखते थे किसको उड़ते हुए देखते थे दोनों भाई तो उन्होंने देखा कि कीड़े खा रही है क्या खा रही है तो बच्चे दिनकी दिमाग में आए ओ माई गौड कीड़े खान कि और बीमार होगे और दोनों बच्चों की बहुत मार पड़ी इनकी कानियां सुनोगे तो आप एक बार तो एफाई अर्दर्ज होगे इनको कई दिन तक जेल में रहना पड़ा लेकिन मैं आपसे पूछता हुआ हुआ जोड़ा की नहीं उड़ा कितने लोग बोलते होड़ा लोग उड़ा की नहीं उड़ा लोग पानी में थेरा की नहीं थेरा हमें भी आद्मियों ने बोला ताले तुम कुथ नहीं कर पाओगे हमने बोला थाले कुथ नहीं कर पाएंगे हम ते लोगों बताएंगे हम त्यात अलत खते हैं आयला देश को आजादी दिलाने में देखते हैं साले कैसे गुलाम रहेगा हत्यार नहीं उड़ाया उन्होंने हलो हलो देशाजाद हुआ की निवा हुआ की निवा अरे हुआ की निवा और गांधी जी की विचारों पर चलके केचरी बाल जी मुखबंतरी बन गए अलो आदमी अगर लाठी खाने के लिए तैयार है तो वो देश को नहीं वो कुछ भी कर सकता है कम से कम कोई आजाद हो ना हो कम से कम अपनी फैमली को तो आजाद कर दो गरीबी से यार इसके लिए थोड़ी लाठियां खाली पढ़ती है यार कितनी लाठियां पढ़ती है देखो जाके हम पे भी तो लाठियां पढ़े होंगे यार भागो दो हम आपके साथ जो इननी करेंगे लाठी है हम प्लान लेकर कई किसी के बाद आए तुम बनोगे लोग राष्टा पतलता रहे वही कंपनी है यार वह पतानी वह कां से अशी बेबकूप बनाने वाली कंपनी है वही मेंबर बनाने वाली कंपनी है अच्छो सब्सक्राइब लोग ऐसा बोलते हैं है अलो लेकिन एक आदमी अगर कमींट्मेंट ले ले तो देशभी आज़ाद हुआ हुआ कि ने हुआ कंप्यूटर को लोगों तक पहुँचाना लोग बोलते ते तहसा कुछ होगा नहीं हर गर में टैलेट बनाना लोग लोग बोलते तक लोग नहीं लोग ब्रोथ करते हैं हां की ना आपको भी नया काम करो साब लोग ब्रोथ करेंगे आपका कुछ भी करो आप सही करोगे तो भी ब्रोथ करेंगे गलत करोगे तो भी ब्रोथ करेंगे आपका लोगों का काम है कुछ लोगों का काम ही आंदोलन करना लेकर हमें देखना है कि हमको आंदोलन करना है वाई टू बिलीब टार्गेट आज हम जाबी है इसलिए बोला जाता है कि आज हम जाबी है वो अपने कल के सेट की वो टार्गेट की बज़े से हैं आज हम अपनी जिंदिकी में जो भी एक बच्चा डॉक्टर बन जाता है क्यो कुछ ने टीचर बनने का डिसाइड किया था आप अपनी जिंदिगी में आज वो ही है दिसीजन नोटे भाग गया आप वो ही अपनी जिंदिगी में जो आपने डिसाइड किया था और जिसने कुछ नहीं डिसाइड किया वो कुछ भी नहीं बन पाया वो कल भी आइटम था आ ने किया वो कुछ नहीं बना ओंगा वाज वी ऐसे घोम रहे है पुरा दिन पर बाद कर देता है उम्र पूरी पर बाद कर दी आज अनिल जीके उम्र के लड़के क्या कर रहे होंगे फेस्बुक 2017 खेल रहे होंगे अ मर क्या कर रहे होंगे है कि हर दिन साला पटसर पे बस कलर चड़ा के उतार के फोटो लगाते रहते हैं क्या काम है उनका कभी नीला मूँ बना दिया कभी काला मूँ बना दिया कभी भूरा बना दिया कभी लिया बना दिया बस बोल लगा लगा कि डीपी चेंज करने का काम रहता है पूरा दिन हलो target है ना उनका DP चेंज करते रहना target, कुछ change हो ना हो, DP पकाद चेंज होगी, कुछ change हो ना हो हलो, उनके कामी है एक रनिल जी अपनी age में कहां से कहां पहुँच गे टोलोपती बन गे साब उनका focus था टार्गेट था कि मुझे इस बिज्जनिस में डामं जा Circuit कि म्झें उएय बन गए प्रभीन टार्गेट पार्गेट बनाना चाये करें लुझ्ट पनाना चाइक टार्गेट बनाना ची ए तो टार्गेट बनाना चीए किसीज का टार्गेट बनाना चीए वो लावई चाहे कुछ भी हो हमें हर दिन कम से कम इतने बिजनेस वोलियम लेके आना ही आना है कुछ भी हो हमें यह चीज अचीप करनी करनी हमें यह टार्गेट जो चल रहा है वो टार्गेट हमें जितना ही ग्रीज का टार्गेट हमें जितना है जो ग्रेट ग्रीज चल रहा है हमें जितना ही चितना है कल हम जहां भी होंगे आज सेट किये हुए टार्गेट की बज़े से ही होंगे आप कल कहा होंगे डिसाइड करिए यहां आपकी ओलादे और आप कहा होंगे कहा होंगे डिसाइड क करो यह ऐसे लाइन लगाओ जाके पंजीरी के लिए चाबल के लिए आलू के लिए भिंडी के लिए तोरही के लिए आप डिसाइड करो ना साब कितने लोग बोलते हैं यहां होंगे हम अविस्ट में लेकिन जो सेप सॉप नहीं करेंगे वो तो होंगे जिन्दिकी बनाने से बड़ा सिरियस मेंटर क्या हो सकता है आदमी रोड पे इतने समल के चलता है कि मरना जाओं अगर जिन्दिकी में भी थुड़ा समल के चलेगा न हलो जिन्दिकी के हैवे पे भी समल के चलना पड़ता है कि यहां पर भी भैंकर एक्सिडेंट होते हैं कई सारे लोगों को देखा थ्री काडियां रूल एक्सिडेंट हो गया जी तोड़ा एक भैंकर एक्सिडेंट इतनी नेगेटिव बात करेंगे एक्सिडेंट ठीक नहीं है उनकी बैंकर एक्सिडेंट कर रहे हैं बोलो आ मुझे बताओ कि पूरा दिन खराब हो गया एक आदमी का बैंकर एक्सिडेंट वह भाई है कि डिसाइट करो यह कितने लोग बोलते हैं यहां होंगे अरे आप हांत नहीं उठा रहे हैं यहां होंगे आप लोग कितने लोग बोलते हैं यहां होंगे तो ठोको ताली है हलो ऐसा आपको बनना है खा पी के प्रोडक्ट आगे दमदार दवा के नोनी पियो दवा के बिडामिंस खाओ एक दम फिट रहो और मैडम को भी ऐसा बना लो टार्गेट देदो वोला तेरा टार्गेट है देख ले फुटू ऐसी चाहिए मेरे को हलो कुछ लोग अपनी मैडम को तरव ऐसे कौह नहीं मारे हो ला देख ले ऐसी बन जा तो वो तो बनने के लिए तैयार है पर भाई साब तेरों को भी तो ऐसा बिटना पड़ेगा वो तो इससे भी बढ़िया बन जाएगी वो तो गाना भी गएगी मेरे सहीय सुपरिस्टार वो तो डांस भी करेगी तू बनके तो दिखा हलो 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 और टार्गेट रहना चाहिए अगले आने वाले 10-15 साल में असा हवाईजाज पीछे खड़ा करके फोटो किछबाना कितरे लोग यह सपना देखते हैं अगर सपना देखते हैं तो उसको पूरा करवाती है सेप सौप जो रहार दालिया बजाओ सेप सौप सुपर शाल यह जो उसे सोड़ा सबसे मेरे दिर्ग को क्याले कर मेरे नेंद चिखान ले उसने और खाब दोया देकर मैं तो हैंसम सोड़ सबसे मेरे दिल का बया लेकर मेरे नेंद चिखान ले उसने और खाब दोया देकर अब ये ना ना भूले यार भूले यही अलगा दर मूल चाहें कितना रोकें तरूगी प्यार मेरेसे याई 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 ऍिय्ड याई Ouch वो दिनना किसम से सांधार होने वाला है लेकिन वो गाने के लिए विरकुल तैयार है लेकिन कम से कम भाई साथ मुंगेरी लाल जो सिर्फासी सप्रे देखने का भाई मुंगेरी लाल आपको टैपट बनना पड़ेगा सिर्फ मुंगेरी लाल बनने से नहीं होगा जो जब मैडम के बकलन लेटा तो बोलता है आथ तुम्हारे लिए अमना गजरा लेके आएंगे सजरा लेके आएंगे ये लेके आएंगे और बो भी बोलती है तुमने बोला था ना लेके आएंगे क्या लेके आएंगे और कोई दमदार मैडम तुम मुक्का उक्का देके सोती है मुंपे बोला जाले तुम सोजाओ पर ला फोग नहीं है अभी तुमको ऐसे भी बोलती है मैडम बिर्कुल सबल के रहला कितesting लोग बुलते हैं यहां होंगे यह पहुंचाने की तागत एक ही चीज में वह हमारे प्रोडक्ट में यूज कर सकते हो यूज कर सकते हो खाना खाते खाते आज ओर कर देना जो कितने लोग वोल रहें ओर जाएंगे सराज कि शारे ओर करेंगे कोई भी ऐसा प्यक्ति नहीं होना चीए अगर तो कोई आपकी मर्जी है हमने ठेका नहीं ले रखा आपको डामेंड बनाने का बिजिंदीन आपको लेना है हमें बनना थाम बन गए अब हमारी ये जिम्मेधारी है कि आपको भी वो रास्ता पताएं जिस रास्ते पर चलके हम यह पोचे हैं तो हर andraष में आपको यह करना है और लंच के समय में आपको ओर्डर बनाना ना है और और बना के एलन सर को देना है प्रिवीन सर को देना वाला शार हंडेट परसंट आज आए में रॉयल फैमिली कितने लोग चाते ऐसा घर हो उपर से स्विमिंग पूल में कूद पड़ो नंगे पंगे जोई कौन रहेगा मतलब कपड़े उतार के बोल रहा हूँ फूद पड़ो सीथा आराम से नाओ कोई साला डिस्टब नहीं कर सकता साब को साब स्विमिंग पूल में आ रहे हैं हलो दिल कर रहा है तो मैडम को भी कॉल कर लो भी आजाएगी कितना खूब सुन टाइम होगा वो और जूस मंगा लो आराम से से पी हो हलो सपने मर गए हैं मर गए तो कोई प्रॉलम नहीं हम जिंदा करने में लगे पड़े हैं कर सकते हैं हैं एसी खूबसूरत जिंदिकी देती है सेप सॉप ओ हो क्या घर है यार समुंदर और स्विमिंग पूल एक साथ में ओ माई गॉट ऐसा घर कितने लोग खरीदने चाहते हैं अब यहां तो ढ़ा देगा हमें चुछ हमें लेकिन जब बोलते हैं जब बोलते हैं कि बई चल प्लान देखाई प्लान ओ भई गॉट यह मेरा काम है नो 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 यह तो डाउन लाइन का काम है बागुर जी अब में ढगले अहां क्या बात है सेलिवरेशन वो भी हवाई जाज में खुद का हाँ यह देखो यह तोता राम का है यह मैना रानी का है बढ़िया चेक बनेगा आपका एक हपते का सो करोड का तबाव हई जाज में आ रहा हम हमसे सेलिवरेट कर ला कैसा दिन होगा 40,000 की फिटकी हुचाए पे ना हलो अब मैडम का बोई बाला ड्रीम पूरा हो जाएगा कोई और नहीं हम और तुम हलो यह सच होगा ओ मैड़ इतनी गाड़िया सारी आने बाले पांच शे साल के बाद में सेफ सो मैसी गाड़ियां देखेंगी आपको यह से नो कहां होंगे हम यहां यह वहां तो कैसे और कहां से होगा विचार तो दिमाग में आ रहा होगा ना हालकि हमने आपको हिंट देदी है क्या देदी है हलो हाय ना हाय ना हाय ना एक बंदा बोला एक सर्थ लगाई बला भाई इस बैक के अंदर क्या और अगर तुने बता दिया ते सारे के सारे हाठ के लिए ते रे फिर भी उसमसे पूछ रहा भाई झाठ लगे हिंट दो ना जैको उसने क्या बताया इस बैक में क्या और अगर तुने ये बता दिया तो इस बैक के अंदर आठ के लिए और सारे के सारे तेरे फिर भी क्या पूछ रहा है बाई साब हिंट पता अरे हिंट दे तो धी यार थोड़ा कॉमन सेंस भी तो लगा हलो हलो हाँ है ना तो सारा का सारा जो हमारा बिजनेस है वो किसका है तो कैसे और कहां से होगा इसके बारे बारे में भी हम जानकारी लेने वाले हैं खाना कितने बज़े अभी स्टार्ट हो होगा है तैम है अगानी की कोशिस कर रहा हागी हमें आपर कैसे पहुंचेंगे हैं सबसे पहले हमें एक स्टैप आज लेना पहले खुद और सबसे पहला स्टैप हमें आज़ खुद क्या लेना है कि हमें hundred percent royal family बननी है हमें आज के बाद बफ़ादारी रहनी रखनी है क्या रखनी है कि और वभ़ादारी क्या है भाइ आम मुझे बताओ करण हमम्मारा भाई खड़ा हुआ चुनाओ में और अमने पडोशी को दे दिया तो उमने क्या अपने पर्वार के साथ, इतनी गद्दारी तो ठीक नहीं है, ठीक है, मन में इतार चढ़ाओं है, अपर इतनी गद्दारी के साली तुने अपने भाई को ही अ passé अधिया, मतलब, गद्दारी नी करनी, जग्डा करना है, मुक्का बजाओ साला, देख तरी के लेकिन गदारी नहीं करने चाहिए आपस में जगड़े हो गए बात बंती है लेकिन साला चुनाओं में खड़ा हुए तरो उसको जिताने के लिए बॉट बांगने चाहिए न तू तो उसके बोटी काट रहा है रहा है साले इसको मत देना इसको मैं जानता हूं इसका भाई हूँ मैं सारी किसाली बिभी सड़ नहीं बनना तो जो शेपशॉप के प्रटर्ट की उज़ नहीं कर रहे हैं वो क्या है ना थोड़ा धार्मी थोड़ा अच्छा सब्द लेकर हो क्या ना है हमें अंदर जाके देखना के बिभी सड़ तो नहीं है तो अपनी टीम का भी सड़ी तो है अधि टीम में 50 लोग है हमारे हमारे अपलैन भी उज़ कर रहे हमारी डाउन लाइन भी उज़ करने के लिए ते ही आ रहे है पर हम भी सड़ बन गए है हम यूज नहीं कर रहे सब तो हम क्या कर रहे हैं जो सोने का घर है हमारा लंका तो नहीं कहेंगे पर सोने का जो घर हमारा मुसमें क्या कर रहे हैं हम पफादारी कहां कर रहे हैं हम तो भही डाड़ी वाले बाबा का धंदा बढ़ा रहे हैं नाम तो नहीं लेंगे ना तो डाड़ी वाले बाबा बताओ नाम लेंगे गाई काट देना अ किसा बताओ सुभई सुभारामदेव के चल रहे हैं प्रोड़क्ट हमारे घर में तो बाबारामदेव औडी लेके आए गया मरसडीज लेके आए गया बोलेका लंदन चले जाओ हिंदुस्तान लिवर्वालों के प्रोड़क्ट यूज कर रह तो इनको कोन यूज करेगा हमें यूज करने चाहिए ना लेकिन आम उनको यूज नहीं कर रहे हैं क्यों नहीं कर रहे हैं साब मैं पूछ रहो एक मिनट के लिए पूछ रहा हूं गाड़ी कहां से आएगी हमारी बच्चे के बच्चे जो हमारे हमने जो पेदा के बड़े ह होंगे उनका घर कहां से बनेगा सपनों का उनकी जिंदगी सपनों की कहां से बनेगी तो बताएए प्रोड़क्ट किसी और के हैं और प्रोड़क्ट के effective आप देखें कितने इतने सांदार प्रोड़क्ट हैं अपने मैं सुवह से सबसे पहले मैंने आपको भूई बताया आप आई साब थोड़ा सा हलो हो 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 नहीं मैं बुलाता हूँ किसी को आप आजाओ तालिया हो जाए इनके लिए इनका फोड़ू की चोएक पहले है लेके आई यह प्रोड़क्ट से शॉप के मैं अभी अभी ट्राइल मारता हूं आपको कि देखाता हूं प्रोड़क्ट नमारे कितने शांदार हैं आप द्यान से देखनों दिस इस नॉट आ मोटिवेशन आप भी बताना चैरा देख लो द्यान से कुछ नहीं करूंगा मैं यह देखें का चैरा देखिए आगे बंद करो आगे बंद करनी साब अभी तयार होना है तुरंत इमीडेट एक दम पाबर एक्षन होना चाहिए गोल्ट ओनर हैं इसके लिए पानी के चैरा दोने के लिए पानी के दिरूत नहीं है आपको बस क्या गया यह बैग में हैं हमारे है रूमाल लिखा लो चैरे को थोड़ा सा रूमाल से क्लीन करो और आप बताना खुदी देखना चैरा थोड़ी देर में चाहिए बश्चे लिए खांच लोगज्चे अरी देखने जहां लोगए आपराए्ट यह बाना ओताना इसके लिए लोगशना लिएनगे लुटतीches लेड़ीश्चे हमारे है, लोगशना लोगशना लिए अव्शना लिए आवफ जीजर्वी बस्तेश सची बताओ दिन से? हलो? हलो? सबसे चहरा दोएंगे, चैमिक्स होता है, बहुत जारा केमिकल होता हैं उसके अंदर, और दसमार अगर सबसे चहरा दोएंगे, आपका खराब हो जाएगा, पूरी खराब हो जाएगी, और कहते हैं, चेहरे को तो साब उन से दोना ही नीची है और दोना है तो सेपसोप के साब उन से दोना है हरवल है पूरी तरीके से और देखें गोल्ड टोनर है संदर बैग में हमें सा रहना चाहिए अब जर्नी में जाते हो कहीं भी हमारी जो महलाएं है वो आप जाती हो बाहर जाती है क्रीम लेगे आओ वाह जोड़ा तालिय दमदार हो जाए यह देखे अभी देखे मैं खुदी देखा पूरी तरीके से होमा फेरनेस ड्राइग डे क्रीम है आप देखोगे यह जो क्रीम है इसके अंदर आप देखोगे बहुत सारी चीजें हैं एलो वेरा केशर है केशर हमारे सरीर के लिए चेहरे के लिए हमारी बोड़ी के लिए skin के लिए बहुत शांदार रहता है, मुल्तानी मिट्टी जो रहती है, इसके अंदर उसका भी थोड़ा effect है, अभी नोने साब चेहरा दो लिया, क्रीम भी है इसको pocket में आप रख सकते हो सिदा, कोई ज़्यादा इसको carry करने के लिए कोई वो नहीं है, खुशू कैसी है, चलो, अब चेहरा देख लो दियान से, देख लिया, अब इदर हो जाओ, मैं तयार कर रहा हूँ इनको ही है, हमारे बच्चे हैं छोटे से, अभी खुदी दिखाऊंगा आपको, खुदी आप फरक जानना, यह भागे साल ही है, लाइब में पहली बार किसी के क्रीम ऐसे लगा रहा हूँ, आप देखो साब चैरा, लाओ, लगा लो, अब प्लान देखाने जाओ, अगर इनकी बाइब बेटी होती, तो पक्का रेड रोज देके प्रपोस कर देती है, क्रीम देख रहे हैं आप, प्रोड़क्ट देख रहे हैं आप, हम यह नहीं बोलते हैं यार कि मैं आपको अंग्रेजी पढ़ाओ, यूज करके देखो आप कोई भी प्रोड़क्ट वाई साथ, मैडम लगाती हैं आप, मैडम बोली लगाती है, सारे यूज करती है मैडम तो, थालियां हो जाएं, यो, इसमें आप देखोगे बहुत सारे इंग्रेंट, जितने भी इंग्रेंट हैं आप देखोगे, इस तरीके के अगर लेने जाओगे तो कम से कम आपको हजार बारा सुर्बे की क्री मिलती है सेम अगर ज़्यादा पड़े लेगे हैं वाई साब तो अगहर हमने तो MBC करिये आपने करिये तो पड़ो हम रियल प्रमोटर है ना हम जूटे प्रमोटर थोड़ी नहीं के ठंड़ा ठंड़ा कूल कूल है छोटा एसी बूस्ट काउ छक्का लगाओ आपने नोटे फॉल्स रॉंग प्रमोटर हम पहले यूज करते हैं पहले इस्तेमाल करते हैं फिर विश्वास करते हैं फिर आपको बताते जी आप भी यूज करो और हम दुनिया जी सबसे बहत्रीन अपनी कंपनी को प्रमोट कर रहे हैं प्रोड़क्ट होने चाहिए हंट्रेट परसेंट और यही प्रोड़क्ट यूज करने से आपकी रैंक वन होगी रैंक टू होगी इसके अंदर ही कारफंड है ट्रबल फंड है देश-विदेश की यात्राएं है आने वाले समय में आपका पूरा घर रॉयल फेमली बन जाएगा करोड रुपई आएंगे एक करोड रुपए के चैक बनेंगे सुरुवात तो हमारी तरही एक दिन महगुरी नर्श जी ने की थी एक दिन ही नहीं की थी और आज आप देख रहे हैं आज दोनों ही हस्ती हैं नेटवर्क मार्केटिंग डारेक्ट सेलिंग इंडिस्ट्री की सबसे बड़ी हस्ती है आज तो मेरा कहने का मतलब है दोस्तों कि हमको रियल जिंदिकी जीनी चाहिए और अगर हम रियल जिंदिकी जीएंगे रियल लाइब जीना सुरू कर देंगे तो हम गंदे कामों से और गलत कामों से बचेंगे एक होता है दिखाबा करना आदमी जब दिखाबा करना सुरू कर देता है तो उसका सुकून खतम हो जाता है सुकून का मतलब हो तो दिखाबा हम दिखाबा नहीं कर रहे हैं कि साब ये करो वो करो हम ये हमारी कमपनी है अपनी कमपनी है अपना ब्रांड है बरे प्राउट के साथ इसमें इतना अपना पन है ये हमारा है हलो तो भिभीशड अगर कुछ बन के बैठे हैं तो अलग बात है बन जाओ और हम क्या करें भई ऐसा तो है नहीं आपके घर में चाबल नहीं खा रहे हुआ आप मसाले नहीं खा रहे हुआ महगे हैं कितने महगे हैं कहा महगे हैं अरे कभी कमपेर करके देखो ना मार्केट में और सस्ते खरीद खरीद के कौन से मेल खड़े कर लिए आपने यार मैं पूछ रहा हूं सच्टे खरीद के कौन से बिल्डिंग खड़ी कर लिए आपने अदमी का मेंगा सस्ता नहीं आदमी का स्टेंडर है जीडिये का जो आदमी और नि मर्सटीज में घुमराइं महीं है वो कर नहीं एफल का और ओप फो का क्या गंपे रहे तुर्ण साब ऑप और ओप का क्या पेर आपल से आप मुवाइल मीज़ ओपो हलो और प्राइबेशी मीज़ एपल ओपो मुवाइल है एपल मुवाइल नहीं है एपल मुवाइल तोरी नहीं है हाँ है ना हलो एपल ओकाद है ओकाद मुवाइल तोरी नहीं ओकाद है वो बताता है आदमी की ओकाद आदमी डिड़ लाक रुपए का मुवाइल लेके घुम रहा है हलो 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 होकाद बता रहा है न ओडी मर्सटीज गाड़ी थो रही नहीं है कार थो रही नहीं है ओकाद है ओकाद बोलते नहीं साले ओकाद में रही हो ओकाद ओकाद में रहना साले ओकाद बूल गया तू ओकाद जुस कैसे गया तू ओकाद इस तरीके इस सब्द जो है बो लोग बहुत सुनते हैं हेलो जिन्होंने कभी ओकाद के बारे में सोचा नहीं हेलो और ओकाद तो बताई बताई साथ में जापड़ भी बताई एक दिया खीच के ओला साले तेरी यही ओकाद है और ऐसे सब्द नोकरी करने वाले ज़्यादा सुनता है सुबह आठ बज़े को ओपेस पे बोलाता है न वो औकाद बताता है जब प्रीफिंग होती न अंदर केविन में तब बताता है दरा के यहों के अस्वेंट भी बोलते है अपनी बाइब को लए दरा ओकाद में रहना आगे गाली भी लगाते है प्यारी सी अच्छा उसकी ऊख़ाद क्या है उसकी ऊख़ाद है उसकी ऊख़ाद है भी मारना खाना पकाना और पच्चे पैदा करके उनको पाल न पनीब पोस्छ नहीं उसकी झाख़ाद है और उकाद से बाहर लीगे внутри तो बहुत मटेगी नेगकर वह करके diamond बन जाए है तो इसको अपनी वोकाद पताने की जड़ूरत है गया यह पताने की जड़ूरत है गया आपकाद को हिंदी में कहते हैं अंग्रीजी में कहते हैं इंटोड एक्शन अपना पर्षे दीजिए sir आज एलन जी को अपना पर्षे देने की जरूत है यह कुझ दुनिया उकाद जानती है sir के वोकाद का है मेरी भी दुनिया उकाद जानती है अरे मैंने डिगरिया ले रखी है तस अबे क्या है तो इसके अलब और कुछ है तरे पास कुछ और भी है तरे पास चार सम्द क्या पढ़ लिए बगवास कर रहा है ऐसे जब इंट्रिव्यू लेने के लिए जाते है ना तो जो बच्चे जाते थोड़ी अकड में उनको बार लिखा लेके फैंक दिया जाता है वहला तेरे जैसे हजार आते हैं आउकाद दिखाने वा अकाद तो एपल क्या है एपल इसे नोटे मुवाइल अपल एकाद है मर्सडिज ओकाद है लग्जरी मींस ओकाद एक बंदा हवाई जाज में यात्रा कर रहा है ओकाद टार्गेट जीत रहा है ओकाद है उसकी जीतने की सेबस्वाप के प्रोड़क्ट यूज कर रहा है उकाद है उसकी इन तरीके के प्रोड़क्ट यूज उसकी सोच उसकी उकाद है कि वो सेबस्वाप के प्रोड़क्ट यूज कर रहा है उकाद है ना हम इस बिजनिस में क्यों आए चैब भूगा मर रहे थे ना किसी ने चैल किया है मरने से पहले साला उसको अपनी अवकात बताने कि हम क्या है अगर यह यह अभी आपको जानी ना अबनी कुछ उमत करो अबस एक वार अपना लॉन अप्लाई कर दो आप बैंक में लॉन अप्लाई करता है अब पता चल जाएगी कितनी होखात कि एक बंदा किया मैं एंबिया हूं एंबिया अभे तरी एंबिया से साला कोई पचास जार रुपय का लॉन नहीं देगा तुरे को मैंने कर रखिये टिटी पीपी चीची टूटू पॉपा फीकू पीकू वो करके ना एक बार जाना बैंक में और वहां पर फोरम लेना लॉन वाला और उसको भरना तेरों को तेरी ओखाद पता चल जाएगी तरी ओखाद कितनी है एक आसान तरीका है अपनी ओखाद जाननेगा अगर पचास जार रुपय के लॉन अगर नसीब हो जाया तेरों को तो बहुत मानना जिन्दीगी के कितने हैं बोला मेरों को बहुत अकल है अकल से बात नहीं बनती भाई साब प्रक्टिकल बात करो ना यार एक आदमी कितनी होकाद है कि साला पांसो करोड रुपय लोन दे देती है उसको बैंक पांसो करोड तो जे तो कई पचास रुपय भी उदार ना दे और जिसने दिये थे साले दो साल से बापस नहीं लोटा है उसके सिम चैंज कर दी पर अपर करम चैंज नहीं किया ऐसे कईयों ने पैसे ले रखे हो गए तो भाही ने आपर भी याद आ रहोगा बोला हा यार बैबी ऐसा ही हूँ यार बिरकों सही करे हो हलो लेकिन कई ऐसे साथियां वैटे होंगे जुन्होंने दे रखे हैं उन्होंने पेजी फाड़ दिया कि हमने पैसे से दे रहा क्योंकि गाय भी हो गया उस दिन के बाद तो अगर अपनी उखात जाननी है न हमारी जिंदिकी कहां गई एक बार जाना कभी एक बंदा आया थोड़ा था उसको इगो शीगो आयम ये वाला ना डिकना मैंने वोला सर ऐसा है एक काम करो आप बैंक बैंक देखी बैंक लहाँ देखी है मैं कुछ नहीं कहूंगा सर आप आँ से दो लाका लोन लाके दिखा हुआ अपने बाप के डॉकुमेंट मत लगा न अपने दम पे लाके दिखाना कि वह तो नहीं लापाएंगे हो अमरे काय के में में आ रहे हो नहीं लापाऊंगे तो चुप चाप सेंटर में सेप सॉप करो ना कि यहां हो जाएगा काम आपका यहां इतना लॉन देगी कि आप साले एक करोण की गाड़ी लेके आजाना फिर भी कंपनी नहीं बोल से अलो तो हमको जो है अपनी ओकाद बनानी है और ओकाद बनाने का जो फार्मूला है वो हमको त्रिपल एस देती और मोका हमको सेप कि लो कि जितना चाहते उत्ना बढ़कलो आप है लेकिन होगा आपकी जिन्दीकी में शेफ सॉबसें जो भी कुछ होने बाला है क्योंकि सेप सॉब एक ऐसा पिजनेस है जिसमें लॉस का और बॉस का फिरकूल भी डर नहीं आ पर खुल खेलने का आपको वक्त मिलता है खु बना के हम देंगे और दोड़ने की जिम्भेदारी आपकी हलो हलो अब यहीं से कैसे होगा इसके बारे हम चर्चा बाद में करेंगे अभी लंच इंजॉय करिए लेकिन रोयल फैमिली बल लेना ओडर जरूर कर लेना अच्छ आज के बाद सेप्शॉप के रोयल लीटर बन जा है कि आप 100% इस बिजनेस में एक दिन उनिवर्सल करने मसलर बनेंगे पूरा भरोसा है पूरा और थेंक्यू प्रिमीन जी को जो रार तालिया हो जाए प्रिमीन जी के लिए लोगा अभी हम आपसे मिलेंगे चार बजे यस या नो 45 मिनिट का ब्रेक है और खाने में पेट न जी मागोजी लंच को इंज्वाई करना है, खाना नहीं है थार बाउंदा दिलेगा अलो ओ लो लो लिग तारे गिनियाद जो तेरी मेंदा जाकर रादा दू रोक नपावा अखियां विच्छो गम दियां पर सतनू आने गिनियाच तेरी मेंदा जाकर रादा दू थैंक्यू पडोसी चेक कर लें को यस यानो आनी चीए किति लोगों को लगा कि अपना भी अगला लैप्टोप मोब एपली होगा अभी मैं कोल करूंगा यह तो नहीं बोलेंगे नंबर टू लेंगे कौन सा लेना है जब भी कोल करें बताएं बोला नहीं बीस जार वाला पच चीज आरो आपकोण सा लेना है नंबर टू वालों का नंबर कभी स्टेज पे नहीं आता यह याद रखना नंबर वन का इन आम आता है यश्या नू आज के बाद जो भी करना क्या तैयारै यस यानो और जितने लोगोंने कारें बुकिंग कर रखिये बुकिंग में भी नाम बिल्कुल बहुत बड़ी आभी, आज अभी और बहुत कुछ सेस्थन में सीखने के लिए मौका मिलेगा, और आज मादुची हमें बहुत आसानी से बताएंगे कहा हम गरीस कैसे जा सकते हैं, जाना ना गरीस, कितने लोग तयार एंगर जाने के लिए, मागोची नवी बता है ना तारगेट होना चाहिए तो अपना सबसे पहला तारगेट गरिस होना चाहिए नहीं होना चाहिए Yes or No और अगर ऐसी मिटिंग हम गरिस में जाके करें तो कैसा होगा कितने लोग तैयार हैं चलो अब तो सारे याद उठा रहे हैं यस या नो लेकिन जाने के बाद भी बैग को पीछे कमर पे लगा के भी आद उठाना पड़ेगा तैयार है तैयार है तो अपनी जगह पे खड़े हो जीए और जोरदार ताली और जोरदार म्यूजिक हले के साथ स्प्रिट के साथ कोल करते हैं अब अब यह पांटर ग्रेट भागुर जी मिस्टर विकास भागुर जी जोरदार तालीया जोरदार जोरदार म्यूजिक तुलुक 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 तुल कुलना बच्च तुम्बे वारी तार्न तुम्बे वाणितार्न सुन दिल दे पोकार्न आजा कर लिए प्यार्ध एक बंदे ने अलेकर पना स्लाइड लागा दो मेरी कहां से होगा यहीं से मतलब सेफ साप से होगा तियारे एक बार क्या हुआ एक बंदी ने तोता पाल रखा था अच्छा कहानी कितने लोगों को सुनना अच्छी लगता अच्छा लगता है इसके मतलब अभी तक आप बच्चे हैं और जो बच्चे होते हैं वो ही सच्चे होते हैं हलो तो एक बार क्या हुआ कि एक बंदी ने तोता पाल रखा था तो कई लोग ऐसा बोलते ना आपको पता होगा कि अरे कोई नहीं समझता है ना तो उसका एक पडोसी रहता था तो पडोसी डेली उसके दरवाजे के सामने जाता था तोता जो था वो दरवाजे पर ही टंगा रहता था पिजड़े में तो जैसे वो बंदा लिगालता था तोता उसको गाली देना सुरू कर देता था तो यह वो तेरी ऐसी था बनाड़ लिखला तो टोटा टागा लॉट यह वह हुर ऑप और वो घर है उसमें तोटा पाल रख्टा तो जैसी जाता था तो टोटा उसको देखता था और जैसे तोटे को बेखता था तोटा सुनु हो जाता था जबर जएस तरीके ज़ालियां देंदा तो उसको agreed tohty के मालिक से बोला भाई जो आन्य नेकलता हूं टेली है गालिया देताया उलटा सीधा बोलताँ मेरे को तो उसने जाके तोते की मालिक ने उसको समझा है देखै ठीक बात नहीं है ऐसे जाड़े करवा देखो तु पड़ो उससे उमारे एसे मत बोला कर तोते ने बोला ठीक है नहीं बोलेगे उसके बाद फिर तोता जो है मतलब जैसे सुबह आठ बजे वो निकला बंदा जॉब के लिए तो तोता उतरी था तोता फुरी शुरू हो गया वो आग बबुला हो गया उसने फिर उसके मालिक से सिकाहत करी वाला देख वाई ये लास्ट वार समझा रहा हूं है और तोते को समझा दे ना उसने तोते को समझाया बोला देख यार अगर तुने नहीं बात मानी ना तो तेरे को इस बार में छोड़ दूआ तोते को समझा दिया अच्छे से अगले देन में फिर फिर वाया तो उस ने तोते की तरफ देखा और तोते ने उसकी तरफ देखा तो तोता ने इस वार पता ही क्या बोला जानना चाहते हो क्या बोला तोता बोला बोला देख मैं कुछ कहूं या ना कहूं तो समझ तो गहे ही होगा मैं क्या कहने वाला हूँ हलो तो कोई कहे आप गरीब हो कोई कहे कि आपकी कोई औखाद नहीं है हमें इतना common sense होना चाहिए कि आखों में आखें डाल के समझ जाएं आदमी मारे बारे में सोच के आ रहा है जो तुनी नहीं आदमी आगे मारे का जूता आपके मुह में तभी पता चलेगा बोला यार बताओ हमेरी कोई औखाद नहीं है नहीं मेरों को तो जब बोलेगे तभी अरे common sense होना चाहिए ना लोग तेरे बारे हम क्या सोचते है तरे मौले वाले पड़ोसी रिस्तेदार तेरी बाइप तेरे बारे हम क्या सोचती है common sense होना चाहिए ना वो बोलती थोरी नहीं है कि तुम महा लटू रहे हो कुछ का चैरा ही देखके समझे लिए वो ऐसा सोचती है कि तुम महा लटू रहे है साले तो कहती थोरी नहीं है आपने कहें थोरी नहीं बच्चे कहें थोरी नहीं कि तुम हलो कम से कम हमारे इतना common sense होना चाहिए हमारे अंदर कि हमें लोगों की भावना है समझनी आनी चाहिए हमारे माबाप, हमारी family, हमारे लोग हमारे बारे में क्या सोचते हैं उम्मीद तो अच्छे की करनी है, अच्छे ही सोचते हैं हमारे बारे में तो और एक किताब पढ़ी थी हमने और एक हमारे great mentor नोनोंने हमें समझाया थे एक line क्या बोलो, क्या बोला उन्होंने अगर आप से तीन लोग नाराज हैं तो गल्ती आपकी नहीं है लेकिन दस के दस नाराज हैं तो आपको सुधरनी की जरूरत है हाए ना तो लगातार हम सुबह से सीख रहे हैं कि कैसे होगा सबसे पहले कैसे होगा पढ़ो जोड़ से क्या लिखाए ऐसा तो है ने फूंक मारने से हो जाएगा करने से होगा करोगे तो होगा तब ऐसा तो है नहीं कि साब आप ट्रेनिंग लेके यहां ट्रेनिंग ले लिए आपने और अभी आप बस जाओगे और आप देखोगे एकदम कॉंगरूच लेशन जी आपका टार्गेट हो गया ऐसा होने बाला ही क्या अगर किसी का पजन बढ़ गया है तो कम करने से होगा आपका चेक नहीं आ रहा है तो मैनत करने से चेक आएगा करने से होगा बैठे रहने से तो बैठे रहो आप दुनिया आगे लेकर जाएगी अब आपका टार्गेट चल रहा है ग्रीश टार्गेट चल रहा है और ऐसा बोला जाता है कि अगर हमको diamond बनना है तो target आप देखिए कई लोगों के हो चुके है target और हमारी company इतनी अच्छी है कि उस company ने आप देखो 42 days हमें extra दिये है target जीतने के लिए कि आप 42 दिन हमसे और ले लिजिए पर हर हाल में इस बार आप target अपना जीत के देखाएंगे हलो हलो तो हमारे पास मौका है कि हम चाहें तो तीन मार्श तक लिखा है वहाँ पर तीन मार्श तक हम अपना target अगर complete कर देते हैं तो इस बार होली हमारी दमदार मनने वाली हैपी होली एडवांस में यसे नो अब target अगर हमको जीतना है तो हमें इसके लिए क्या करना पड़ेगा सबसे पहले हमें अपने जीवन का मूल ये पता नहीं होता है कि actually target क्यों करना है और हमारे target है जो हमारी जिन्दिकी का मूल ये बताते है हम कभी कभी छोटे target से बड़ा काम नहीं कर सकते जितना बड़ा target होगा तयारी भी उतनी बड़ी करनी होगी आपको आप भी 5000 रुपे की जॉब लेने के लिए जाता है तो high school पास है मिल जाएगी 5000 की लेकिन अगर वो 5000 रुपे की जॉब चाता है तो तयारी करनी पड़ेगी उसे मिल सकती है 5000 जॉब डिगरी लेनी पड़ेगी डिप्लोमा लेना पड़ेगा एक्स्प्रियंस लेना पड़ेगा 5000 की जॉब मिल सकती है लेकिन जिसकी तैयारी high school की है 5000 रुपे की जॉब मिलेगी ना उसको तैयारी नहीं है ना लोगों को 5000 लाखी भी जॉब मिलती है लोगों को 5 क्रोड रुपे की भी जॉब मिलती है इसी तरीके से हमारे बिजनेस में 3 केटिगरी है टार्गेट जीतनी कि आप देखो कि गवा भी जीत सकते हो थाइलेंड भी जीत सकते हो ग्रीश भी जीत सकते हो अब आप ये देखिए कि तैयारी नहीं है तो आपका ना गवा होगा ना आपका थाइलेंड होगा ना आपका ग्रीश होगा तो तैयारी करनी पड़ेगी बी हैपी बट नेवर सेटिस्ट्वाई हलो हलो कई लोगों को कोई फरकी नहीं पड़ता अगर वो एक सेल ले ले लेते हैं हाँ कोई बात नहीं मैं गर्मी पीता हूँ हलो हलो कई लोगों की अगर एक सेल आजाए तो भी सहमत है एक ना है तो भी सहमत है हलो हलो बैनिफिट्स वाप टार्गेट पहले हम यह समझ लेते हैं कि टार्गेट अगर हम जीतते हैं तो बहुत ही आसान तरीका है टार्गेट जितने का मारकर का है मारकर को मारकर वो वो इधर खाए मारकर है क्या हाँ देखो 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 इसकी जरूत नहीं है वीडियो की बंद कर दो कई लोग पैसंगर एकस्प्रेस में बैठे हैं कई महिने होगे कई साल होगे उनको और वो अपना लेवल ही चेंज नहीं कर रहे हैं सिल्वर है तो सिल्वर ही है गोल्ड है तो गोल्ड ही है और वो क्या बोलते हैं हमारी रिकेगनेशन नहीं बन रही है रिकेगनेशन तो थब बनेगी जब भाई तीन महिने में लेवल चैंज होगा और साथ अगर टार्गेट जीत लेते हो तो आपका नेक्स लेवल होगा वो डामन का लेवल होता है तालिया थोड़ी दमदार हो जाएं सबसे पहला फाइदा यहां पर मारे कई साथ ही हैं जो सिल्वर ही हैं एक साल से दो साल से तीन सिल्वर गोल्ड गोल्ड ही है लेवल चैंज ना होने का सबसे बड़ा कारणह क्या है टार्गेट नहीं उन्ह laser are को और जिस अप्लाइन का डेबल चेंज नहीं हो रहा है कि वो टार्गेट ना जीत रहा है ना किसी को जिताने की कोशिस कर रहा है और टार्गेट नहीं हो रहा है इसका सबसे बड़ा कारण क्या है टीम के अंदर लोगों को की वैसी ना बनाना की वैसी जो रिकंगनेशन है वो डामन्ट शिप का बेस है कि और नहीं तो बैठे रहो फसे रो गरीभी में फसे रो दल दल में और नहीं तो आगे बढ़ के कदम बढ़ाओ और शुरू करो आप दो साल में भी डामन बन सकते हो टार्गेट जीत के अगर साथ अगर टार्गेट जीतने की कसम खा लेते हो तो आप देखोगे कि अगले दो साल में आप लगवग 40 से 50 लाख रुपए अंदर कर सकते हो मिनीमम वैसा 25 लाख रुपए साला ना हो गया लगवग 2 लाख रुपए महीने के हो गये और दो लाख रुपए का पैकेज लेने के लिए पता है क्या करना पड़ता है मार्केट में अगर नौलेज नहीं है तो नौलेज ले लेना जो दो लाख रुपए महीने के कमाता हो और साथ विदेश स्यात्रा ही मिलेंगी वो भी फ्री में ये एक विदेश स्यात्रा के मिनिमम अगर पांच लाग रुपे भी रखते हो तो लगवग 35 लाग रुपे तो कमपनी ने आपको फ्री कैसी दे दिये गुमने गामने के लिए 50 लाग तो छोड़ दो एक फ्लैट खरीट खरीट के देखना कर भी यह फाइव सार होटल में रुक के देखना आप दो साल में डामन बन सकते हो डामन बनने के बाद में अगर आप टार्गेट पे फोकस रखते हो अगर गाड़ी रोड़ पे फोकस करेगी तो सही चलेगी की नहीं चलेगी लेकिन ट्राइबर गाड़ी तो रोड़ पे चल रही है पर ट्राइबर ऐसे ऐसे देख रहा है तो क्या होगा डायमंड बनने के बाद अगर डायमंड का ध्यान पूरी तरीके से टार्गेट पर है तो हर अपते उसको लाग रुपे महीने की इंकम भी आती है बस स्टेरिंग समाल के रखने की जरूरत है हलो हलो थाना मारने वाले जो लोग हैं उनके मूँ तोड़ जवाब मिल जाएगा उनको कि आपका काम नहीं होता एक बार टार्गेट जीत के आप इदेश स्यत्रा करके आते हो तो टार्गेट जीत के पैसा तो मिला ही मिला सब कुछ मिला ही तो मिला लेकिन भ्रहम दूर हो जाता है आपका भी और लोगों का भी आपका भ्रहम यह दूर हो जाता है कि मैं डैमंड नहीं बनूगा और लोगों का भी भ्रहम दूर हो जाता है कि आप डैमंड नहीं बनोगे आपकी family का भी ब्रह्म दूर हो जाता आप diamond नहीं बनोगे और काम करने से होने वाला target होने से करने से होगा आप बैठे रहो सोचते रहो आप हो जाएगे कभी नहीं होगा और कई साल लग जाएंगे आपको एक छोटे से काम में हमारे परवार में है एक छाइग जी तो बड़े फोड़े से handsome है पड़े लेखे हैं तो बहुत साधियां आती थी उनकी कई लड़कियां दिखाएंगी reject कोई छोटी कोई बड़ी कोई लंबी कोई गोरी बोला इसकी नाक टेड़ी इसके ओठ बड़े इसकी आँके छोटी इसके बाल छोटे ऐसे करके हर लड़की को reject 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 पच्चेस साल से साधियां नहीं स्टार्ट हुई और 35-40 साल तक reject ही करते रहे फिर एक बार गए एक वो गई तो लड़की भी handsome थी उसको पता था चाचा जी के वारे में हमारे परवार में ये बुला ये जो है अच्छा वो थोड़े पड़े लिखे हैं वो भी पड़ी लिखी थी उसको पता था ये बहुत लड़कियां फेल करता है उसने पहले सी सूच रखा होगा और जैसे ये गई आँ बोला ठीक है इन्होंने हां कर दी बोला ठीक है साधी के लिए ते यार उसने बोला हमें आप अच्छे नहीं लेगे reject बोला क्यों आपकी उम्र जादा है तब उन्हें असास हुआ ओमाई गॉड आदमी इतना बेहोस हो जाता है कभी कभी और जब तक होस आता है तब तक सब कुछ लिकल चुका होता है मेरी 26 की है आप कहां 36 क्यों मैं तो नहीं करूंगी उसने मना कर दिया खुल ले हम क्या पेजिती भेंकर हुँ चाचा जी की अफिर अगली साथी चुक्चाप कर ली जैसी मिली ठीक है कर लेते नहीं तो वह भी नहीं उपाईगी ऐसी टार्गेट है पहला टार्गेट आया रिजेक्ट नहीं होगा हो गहीं नहीं होगा ठीक है जी नहीं होगा दूसरा आया नहीं यह भी नहीं हो पाएगा तीसरा अरे यह भी नहीं हो पाएगा पहले तो टार्गेट बोलता था मुझे करो मुझे करो मुझे करो फिर टार्गेट नहीं बोल दिया आप तो सालिक कितनी भी दम लगा आप नहीं होगा उसरी रिजेक्ट कर दिया कि jagman तो हमारा बिज्टिस में कुछ ऐसा ही है कि आप रिजेक्ट करने में लगे पड़े कभी आप बोल देते हैं मेरी एक लाइंग नहीं चल कि कभी बोल देते हो अरे जी लोगडाउन हो गया किभी आप में भी प्लान फॉल अप करने वाले लोग हैं इस लेग में भी लोग हैं हलो है हलो है विदेश चात्रा करने का भाषांदार मोखा मिलता है काम करकर के दिमाग ठक जाता है तो कंपनी आपको चार-पांच-शह दिन-दस दिन बढ़िया विदेश में एंजॉय कराने के लिए जाती है ना प्लान की टेंशन ना फॉल अप की टेंशन बढ़िया जीन्स डालो चस्मा लगाओ बैग डालो पर्स डॉलर इदर क्योंकि पैसा बहुत आ रहे हैं कि मनी कनवर्ट कराओ बढ़िया डॉलर डालो जैम मैं और उड़ जाओ अब बढ़िया दस-पंद्रा दिन विदेश बिता के आओ बढ़िया मजे से एक दम फ्रेस माइन से काम करो वेरागे हम लोग टेंशन दूर करने के लिए कहा जाती है क्ला बेशती हम नहीं बहुत हो ग आपके फोटू देखता रहता हूं कभी कभी गच्चाप के फोटू है हलो और यह गरीब आदमी अपनी टेंसन दूर करने के लिए क्या करता है लड़ा ही करेंगा जड़ा दे मुझे मुझा मारी चलती है टेंसन में हलो और कई तने टेंसन में आ जाते हैं कि वो सोसाइडी कर लेते विचारे हैं सोसांत की तरह हैं जिन्दकी से आती दो बैठते हो लग क्यों मर गया हो लग टेंसन में था हलो हलो है और भी बहुत सारे हमारे साथी रहते टेंसन में भाहिंकर टेंसन में टेंसन में आने की सबसे बड़ी बज़े क्या है कि हम लोग जो है वो हमारा ध्यान काम पे नहीं है और अगर हम पूरा ध्यान अपने काम पे लगा दें हम पूरा ध्यान लगा दें कि 11% हमको इतने दिन मिले हैं अगर हम हर अब तेत्रे बीक मिलते हैं आप देखोगे ग्रीज टार्गेट जीतने के लिए कितना लंबा पिरियड है भीवी तीन मार्च है भी पूरा का पूरा दो महिना है भीवी पूरा फरवरी पढ़ा हुआ है पूरा जनवरी पढ़ा हुआ है आदा जनवरी है डेड़ महीना है पूरा और कोई अगर बंदा आज ये कसम खाले कि मैं हर हाल में हर दिन बड़ी क्लोजिंग करूँगा और हर दिन प्रोडक्ट यूज करूँगा तो देखोगे अगला जब वो अगली मीटिंग में आएगा तो AJ बिनर उसका सम्मान हो रहा ह होगा टार्गेट हो जाएगा उसका है कि अग्यों और वो बंदा हर महीने लगबाग 20-30,000 रुपे महीने की लगातार इंकम पर पहुंच जाता अगर वो फ्रेसर है तो हर महीने क्योंकि इस हिसाब का उसका मौल बन जाता है नेटवर्क का इतने कोर तेयार हो जाते है कि आ अराम से 20-30,000 रुपे महीने आते हैं उसको फिर आइफॉन लेना आपने देखा होगा गुरूप पे कही सारे फोटू आते हैं और नाम लिखे आता है गोल्ड लीडर ने बुख करा दी 20 लाकी बलेनो सोरी 20 लाकी नहीं 10 लाकी बलेनो लीडर है गोल्ड और गाड़ी इद्रह साब 10 लाकी कैसे क्योंकि वो हर महीने 20-30,000 रुपे कमाना शुरू कर दिया है तो बैंक फैनल है और जो कल बंदा जोईन हुआ अच्छा पैसा तो देती देती है माइंड सेटब भी देती है सेप सौब तो जो बंदा कल जोईन हुआ वो बंदा साब 10-12 लाकी इतनी जल्दी खौन कार ले आएगा यार और पडूसी का बोल रहे है पका भाई साब दो नंबर का पैसा ही है क्योंकि एक नंबर से तो आता ही नहीं है एक उस पडूसी को पकड़ के लेके आओ और उसको दिखाओ भाई साब को हाई है ना हलो आज प्रबीन जी के पिता जी बोल रहे हैं बोला यार 65 लाक का कौन सा घर होता है क्योंकि उन्होंने तो कभी सुना ही नहीं मलका अरजुन जी ने साथ 13 लाकी बरना खरीद ली उस समय में यह हमारे कई साती बैठें जो बारा बारा लाकी दद्दस लाकी गाले भूम रहे हैं तो माइंट सेट अप जो है वो आत्मी को कहीना की सेप सॉप देती है माइंट सेट अप के साथ साथ पैसा भी सेप सॉप देती है का टार्गेट पर आप एक ही काम करों इसलिए हमारे ग्रेट मेंटर बोलते हैं सब रोगों की एक दवाई टार्गेट जीतो मेरे भाई और टार्गेट जीतने का एक आसान तरी के जो भी आपकी टीम में आए हर बंदे को आप पांच चार नो सो रुपए का चेक दिलवाओ साथ बोला यह लो साथ बस इतना काम करना शुरू कर दो आप अगर कोई बंदा जोइन हुआ है बस उसको आप चेक दिलवाओ पांच ज पांच जार रुपए के तो जॉब नहीं मिलती है हाजारों लोग घुम रहे मार्केट में बोलते हुए वाला पांच जार रुपए की जॉब दिलवातों साब हमारी बच्चे को कम से कम जेब का तो खर्चा लिख लेगा हलो हलो हाओ केंग अचीव टार्गेट क्योंकि यह मौटिवेशन से नहीं होने वाला लेकिन हाँ मौटिवेशन प्लस अकर प्लानिंग मिल जाए तो यह टार्गेट आसा नहीं सो सकते हमारे गिरिट मेंटर क्या कहते हैं इसमें आलात ऐसे ना रखो जो आपके सपनों को ब दलता है हाँ हाँ है ना है थ्री थिंग्स पॉर टार्गेट सबसे पहले तर्पले फार्मूला हमें अजमाना है एंबिशन एटिट्यूट और एक्षण यह तीन चीज़ें कहिना कहीं जो थ्री ए है हमारे त्रपले जिसे कहेंगे एटिट्यूट कई लोगों का बड़ा नेगेटिव होता है एंबिशन से सब के अंदर जितने का बोला हाँ जितेंगे करेंगे लेकिन एटिट्यूट बिनर एटिट्यूट होना चाहिए आदमी क अंदर और एटिट्यूट के उपर कई सारी कई सारी कानिया है जो आपने सुन रखी होंगे एटिट्यूट कैसा एक निगिटिव एटिट्यूट भी होता है पोजिटिव एटिट्यूट भी होता है एक बंदे से एक बंदा गया एटिट्यूट कई सारी कानिया है एटिट् एक कई सारे असी कानिया सुना रखी हैं तो एटीटीट हमेशा जीतने वाला होना चीं हमारा एक बंदा बोलता है कि नहीं होगा और एक बंदा बोलता है कि होगा एटीटीट गई तो खेल है सेफश्व आम में आने के बाद एक बंदा टार्गेट जीत लेता है एक बंदा बोल रहा है कि ये प् Dow्राणिंग "- और वह जीत लेता है और एक बंदा क्या बोल रहा है?' पता नहीं प्रणिंग तो लग रही है मेरे और को सही है और देखते है हो जाएगी तो ठीक है तो अत्रीटूट गही है मैं सेर जो ए और हाती बेगी फरक है सेर का जंगल का जो राजा है वो सेर है क्यों है क्योंकि हाती से ज़्यादा बलसाली थोरी नहीं है सेर साब से ज़्यादा जरीला थोरी नहीं है सेर मगर बच्छी से ज़्यादा तागत पर नहीं है सेर लेकिन शेर जंगल करा जगे हुए है क्योंकि शेर के सामने जब सिकार आता है न तो यह नहीं सुचता यह बड़ा है बस वो हमला बोल देता है बोला इसको मैं खा सकता हूँ हाती भी आ जा यह उस पर भी हमला कर देगा वो एक पे नहीं गरेगा हाती तो चारपाच आ जाएंगे साले चड़ जाएंगे उपर उसको गिरा लेंगे एक पेड़ से कूदेगा एक पूच पकड़ेगा दूसरी टांक पकड़ेगा साले को किच ले जाएंगे हाती को जंगल का राजा है ना वो जबड़ों में बहुत जाता है कि वो सब पर हमला बोल देता है पॉचिटिव एटिटूट है कुछ भी आजाए लेकिन गीदर पहले देखेगा सोचेगा छुपा रहेगा एटिटूट नहीं है नो उसका है इसलिए बोलते हैं जंगल का राजा एटिटूट जो है सेर है उसका एटिटूट बहु तो आप देखो कि सारे पच्ची गौश्मना में गुज जाएंगों कि दिवाल के नीचे गुज जाएगा लेकिन बाज जो है वो और आस्मान बूपर उड़ जाता है और जाता है तूफान आएगा तो और उपर और आस्मान में सबसे उचा उड़ता है वो जहापर तूफ अगर हम भी ऐसा पॉजिटिव एटिट्यूड रखें अपने प्रत तो टार्गेट हो सकता है और हो नहीं सकता होता है हाँ है ना हाँ है ना उसके बाद एक्षन एक्षन के बारे मैं तुम्हें बात करी रहा हूं सुबह से आया हूं यह एक्षन ही तो है मारा एक्षन के लिए हमें कोई गोली तुथोरी नहीं चलानी एक्षन है यह प्रोड़क्ट यूज करना उनको शेयर करना और एक्षन लेने से हमारे बिजनेस में आप देखोगे कई सारे अंबिशन उनका है हाँ तार्गेट जितना है एटिटूड भी बहुत अच्छा है आप लोगों का एटिटूड अच्छा है इसलिए तो आज सब इस ट्रेंडिंग में बैठे हो तालिया हो जाए आपके लि यादगरी जी का एटिटूडी तो अच्छा था यादगरी जी सबजी बेचते थे नारियल पानी बेचा आइसक्रीम बेचा तो एक आदमी नारियल पानी बेचने वाला सबजी बेचने वाला क्या ऐसा सोच सकता है कि मैं प्रोड़पती बन सकता हूं लेकर उन्होंने सोच और उनका नजरिया था इस बिजनिस को देखने का कि जब कोई और कर सकता है तो मैं भी कर सकता हूं यही सेपस्वाप है यही प्रोडक्ट है क्या लग रहा है कई लोगों के ग्रीश टार्गेट हो चुके हैं कई लोगों का गुआ हो गया कई यहों का थाइलेंड हो गया कई हो रहा है और इसी दुनिया में इसे हो रहा है लेकर उनके हो रहे हैं इसका सबसे बड़ा कारण एक ही है कि उनका नजरिया पॉजिटिव है किस बात को लेके कि हम जिसको भी प्लान दिखाएंगे वो जोइन कर लेता है हमारी टीम में तो वो जाते हैं यही सोच लेके जाते हैं प्लान आई नहीं थी आज भी कुछ जोईनिंग आईगी नहीं पता नहीं छोड़ो यार क्यों टाइम पास करना चलो यार कुछ करते हैं हाँ हो जाएगा तो देखेंगे हलो हलो तो हमारे अंदर इच्छाएं हैं हमारा निजरिया भी बहुत पॉजिटिव है पर एक्षन नहीं लेंगे तो हम कहीं नहीं बढ़ने वाले हम यहीं रहने वाले हैं जहां पर आज हैं आप एक्षन लेंगे तो सब कुछ बदल जाएगा एक्षन आपका सब कुछ बदल सकता है या धर्ती या सूरज दोनों मैंसे कोई ना कोई आख़र रहा है और अगर वो दोनों आक्शन करना बन्द करते दे, तो हमारी जिन्दिकी कैसी होगी सोचो इसी तरीकेнал के से आप अपने घर के मुख्यार के आओ और अगर आप आप चैन करना बंद कर देंगे तो घर की आलत कैसी होगी सोचो आप आपके सरीर के अंदर तो टीम वो भीग है क्यों क्योंकि उस टीम के अप्लाइंग उस टीम के जो मेंटर्स है वो एक्षन नहीं ले रहे और एक टीम बहुत अच्छी है साब क्यों क्योंकि उसके मेंटर्स बहुत एक्षन ले रहे हैं वो लगातार प्लानिंग करते हैं मीटिंग करते हैं एक्षन एक्षन लेते रहते हैं वो लोग यह से नो तो आपको भी एक्षन करना है एक आत्मी बहुत हो जाता है तो डंक्टर क्या चेक करता है कि इसकी नफ्जी जो है वह एक्षन में है कि नहीं है और एक्षन में नहीं है तो बला साफ फिनिस ले जाओ तो आगर हमारी सांसे चल रही है तो इसका मतलब जिन्दा थोरी नहीं है कई तो जिन्दा है वो मर गई क्यों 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 अक्षन में नहीं है मैं तो कांचा जब तक हमें अंदर से चाहत नहीं होगी तब तक हम कोई भी लच्छासिल नहीं किया जा सकता जीवन में हम बोलते रहें आप जीतो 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 हमसे कोई बोलता रहता विगासी आप डामेंड बनोगे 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 और हट ट्रेनिंग में जाता मैं लेकिन अगर मैं अंदर से ये बात नहीं लेके आता कि नहीं है जिसको बोलते हैं अंतर आत्मा अब ही आपकी आत्मा क्या बोल रही है और जब तक आत्मी की अंदर की आत्मा नहीं बोलेगी तब तक वो एक्षन नहीं लेता है तो सबसे पहले आपकी आत्मा कैसे इस बात को मानेगी कि मुझे टार्गेट जीतना चाहिए तो जब तक हमें अंदर से चाहत नहीं होगी तब तक कोई भी लच्छे आसिल नहीं किया जा सकता गोडे को पानी दिखा सकते हैं पर पिला थोरी नहीं सकते जबर जस्ती अप्लाइन आपको ट्रेनिंग दे सकता है अप्लाइन आपको समझा सकता है सिस्टम आपको समझा सकता है प्लानिंग दे सकता है तो वो ही वाली बात है न है कि company आपको target दे सकती है पर जीतना तो आपको बढ़ेगा तो घोड़े को pannel दिखा सकते हैं प्था प्लान नी सकते हैं यह क्राबत कहीं गी है मैंने जब यह business plan देखा तो मेरे सामने folder आया तो मेरे दिमाग में फिकर आया कि मेरा टास्क दसजार की टीम बनाने का है और यह मुझे बनानी पड़ेगी मैं बना सकते आपके उपर एक त्री दिन में भी बनाओ और मैंने प्लान फोल्डर उठाया जी सम्भिल कम सम्मिल नोट कम सो वाट सम्मनीज स्टार्टिंग सो नावदा कंटीनू लो भई प्लान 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 और एक हजार दिन में दसजार की टीम कप बनगी पता ही नहीं चला जी हमें यह से नो लेकिन मैं सोचता रहता कोई आएगा कोई करेगा देखेंगे सोचेंगे बताएंगे मैं हर मीटिंग में आता था और मुझे ही आगे वाली जो चैनल नहीं सुरू से पसंद है एग बार मीटिंग में गया मेरी सीट कहीं और थी लंच करके आया तो सीट पे कोई और बैठा हुआ और शिर्वान से ही मुझे लगता था कि नहीं आगे वाली सीट मेरे लिए ओनी छह्यें है और मैं जब भी ड्रेंडिंग ना था तहां यहे ही सोचता था मेरी सीट का रिजर्व होगी बागी का पैसा तो बोके तो तब भी नीम बरने ते तब भी मेरी सरकारी नोकरी थी तो हम आते थे ट्रेनिंग में मीटिंग में देखते थे यार इस पर कवाएंगे इस पर कवाएंगे डामनों की एंट्री देखते थे हमें बड़ा अच्छा लगता था डामनों के लिए तालियां बचती थी बड़ा अच्छा लगता था और हमेंसा दिमाग में एक चीज रहत करता था हॉल में फंक्षिनों में उस तक उसको अच्छीव करने के लिए मात रहे के जार दिन लगे कि या से नो किसने मना किया किसने हां किया मुझे असल तक याद नहीं कि तने लोग आए कितने लोग छोड़के गए नहीं या रहे अरा प्रबिन जी के बाद में प्रबिन जी के बाद में प नी कितने लोग आई जोयन गे प्रबिन जी से फस्ञें में कानपृ में मिला था मैं आया एक छोटा सोटल वकिया था मलका अरजिण जी वाँ पै ज्ञेशd related भी थे उस समय में डाइमंड नहीं था पता नहीं कौन शे ओटल में लेकर के मुझे आज तक याद नहीं है वो बस्टेंड के किनारे था बस्टेंड था पता नहीं का भगवान जाने फिर्मीन जी मुझे अच्छे लगे मैं वले इस बंदे में फिर्मीन जी को देखकी मुझे लगा कि है भगवान इसको फुल टाइमर कर दो क्योंकि मेरे को बिजनिस बनाना था और मुझे फुल टाइमर लीटर की जरूरत थी क्योंकि मैं तो फुल टाइमर हो चुका था और मेरे अप्लाइन ने बता दिया था कि अब तुम्हें फुल टाइमर लोग ढूड़ने हैं क्योंकि फुल टाइमर लीडर होंगे बोई कोर बनेंगे बोई बिजनेस आके समा लेंगे और मुझे जल्दी फ्री होना था तो प्रभीन जी आए हैंसम थे एकदम बढ़िया लं कश्क्राइब में है भग्वान यह थीनों नोक्री चूड़ देतinking बढ़ेया जल्दी से है और रमे दिमाग में उसी दिन सोच लिया था कि इस बंदें को मैं छोड़ूँ आने इससे नौकरी छोड़ूँ आँगा और मैं पीछे पड़ गया मेरे दिमाग में था इस बंदें को बाहर लेका लाएं जैसे कोई अच्छा खेलता हो तो कोच का हमेशा फोकस रहता है इस प्लियर को आई पीएल जैसे होता है ना तो कोई अच्छा खेलता है तो और कोई उसको अपनी टीम में लेना चाहता है चाहे उसके लिए फिर एक करोड देने पड़े हैं दो करोड देने पड़े हैं चार करोड देने पड़े एक ही बार देने पड़ेंगे पर जिंदी की भर कमाएंगे कि करोणों रुपए कमाएंगे एक-एक रन की करोणों रुपए कीमत होगी यह तीनों मेरे रिस्तेदार थोर ही नहीं है लेकिन किसी ना किसी ने इनको जोइन कराया था और मुझे डायमेंड बनना था और मुझे जरूरत थी जरूरत थी दुकानपर में जहाँ जहाँ मेरी टीम थी मैं गया और मैं अपने जैसे लोगों को डूड़ता था मेरे जैसा कौन बापे क्या मीटिंग में बोला क्या नहीं बोला मुझे पता नहीं पर मुझे ये तीनों पसंद आ गए और मैं बहुला इन तीनों को हमें अपने जैसा बना हुआ इनको भार लिगा लूँआ और एक एक करके तीनों की नोकरी छुड़वा दी मैंने हलो हाई है न मेरों को पता चला कि नोकरी सबसे ज्यादा बंदा चोड़ता दिसा से और जवर जश्ती दिसा में बेचा है इनको है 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 और देखो के जाके आज कहीना के तीनों ही डायमंड है जो रार्तालिया हो जाए यह से नो अब यह ने सुनी चाहिए अगर आपकी इच्छा है हलो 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 हाई है न इच्छा पहले आपके दिमाग के अंदर आती है इच्छा के बाद फिर विचार आता है और विचार के बाद फिर बॉड़ी वैबरेशन करती है और फिर बॉड़ी वैबरेशन करती है फिर बैसा ही आप एक्षन लेते है अगर आपकी बॉड़ी काम नहीं कर रही है तो अभी आपकी इच्छा मजबूत है नहीं आप उपरी उपरी तरीके से सब कुछ ढूड़ने की करने की कोशिस कर रहे हो वो एनर्जी आती नहीं है आप करने जाओगे मन नहीं लगेगा आदमी अचानक कुछ नहीं होता उसकी जिंदकी में रणदीती होती है पहले से हाँ वो भूल जाता है कि ओ ओ ओ ये मैंने सोचा था आप एक बार जो सोच लेते हो वो विचार मेमोरी में सेब हो जाता है और दूसरी बार और सोचते हो उसी विचार को तो वोई विचार आपकी मेमोरी में और मजबूत हो जाता है फिर उस विचार को और एक बार सोचते हो फिर वोई विचार आपके मेमोरी में और मजबूत हो जाता है और वो विचार फिर आपकी आदत बन जाता है और वो ही आता तो फिर आपके जिन्दकी बनाना सुरू कर देती है हलो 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 हाय ना हलो तो इसलिए बोलता है बिचार बनाए जिन्दकी तो इन तीनों को देखके मुझे लगा पहले ही बाहर में ही लगा कि इन तीनों को नहीं छोड़ूँगा नो को नहीं छोड़वानी एक एक करके मैं वाला प्लान कम होगा ज्यादा होगा कोई बात नहीं लेकिन इनको कोर बनाना है आपकी भी टीम में बहुत सारे लोग आते हैं उनको टार्गेट बनाओ आपकी टीम में बहुत सारे लोग आत हैं लेकिन उनकी क्यार ना करने की बज़य से बोलोग लिकल जाते हैं आपकी टीम में आए वो लोग लिकल गए मैंने देखा वो जम पर लखनों वाता था उसमें भी उनके साथ मोई खेले थे आज भी अकेली हैं लेकिन कई लीडर ऐसे हैं जो लखनों की ट्रेनिंग में आते थे आज वो डायमंड और डबल डायमंड बनके घूम रहे हैं बजे क्या उन्होंने एक्सल लिया अब सवाल यह है कि आपके लिए टार्गेट क्या माईने रखता है क्या सरफ टार्गेट है यह या जिन्दकी है यह देखिए शांदार तालिया है पड़िया तालिया हो जाएं क्रेट मेंटर के लिए तालिया थोड़ी दंदार हो जाएं मागुर जी के लिए तू कैंटी बिग बैन दी पूरा लंडन थुमकिता तो जदो नचे पहन दी पूरा लंडन थुमकिता तालियो आये ना एक नागुद जी बोलते हैं यार की आज टारगेट जीत के जाते पड़िया पेरिस में लंडन में मैडम के साथ गुमते आक है कि कई बार वह हमारे शाथ नहीं आएंगे जिन पर हमें भरोशा है ले में उस व बक्त आपका निजरीया भागने बाला नहीं, कुछ करके दिखाने बाला होना चाहिए, कई बार ऐसा होता है, आप प्लान दिखाने जाते हो, फॉल अप करने जाते हो, आपको लगता है कि आज बहुत अच्छा रिजल्ट आ जाएगा, आपको लगता है कि बहुत अच्छा रिजल् नहीं मिलेगा आपको अगले दिन फिर जाओगे फिर प्लान दिखाओगे फॉल अप करोगे रिजल्ट नहीं मिलेगा चौथे दिन बंदा गयब हो जाता है यही गलती करता है यही गलती करता है हलो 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 चौथे दिन वो जाता अब प्लान दिखाथा पहला ही प्लान जिसको दिखाथा वो ही बंदा डायमंड था लेकिन गया ही नहीं उसकी किस्मत में लिखा हुआ था उसके भाग में लिखा हुआ था क्योंकि जब उसने मेहनत करी तो उसके भाग में लिखा हुआ था कि जब चौथे दिन जाएगा और जिस पहले बंदे को प्लान दिखाएगा वो बंदा तेरी टीम में जोएन करेगा और तेरी टीम का डा लेकिन पहले के तिन दिन है रिजल्ट नहीं मिला है हलो हरो तो चौथे थिन वो बंदा गया ही नहीं कि एक कहानी इस पर मुझे को याद आती है एक बंदा था इसी ट्रेनिंग में कहीं आया हुआ था और ट्रेनिंग में बोला जा रहा था कि प्लान दिखाने का कमिट्मेंट जैसे हमारे ग्रेट मेंटर नर्शी के रवाल मागुर जी है तो उनका एक स्लोगन है सफलता का डोज पांच प्लान सारे लोग बोलेंगे सफलता का डोज मैं बोलूँगा सफलता का डोज आपको बोलना है पांच प्लान रोज सफलता का डोज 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 सफलत commitment लिया उसने है कि वही target जीतना है तो 5 plan daily देने है तो उस बंद ने ले लिया commitment बुला कर आप ऐसा करोगे तो some will come some will not come लेकिन target हो जाएगा आपका इतनी आप कसम खालो sale line आए पर 5 plan आप daily दिखाना सिधा साधा बंदा था दिछित साब जैसा भरोसा करने वाला बंदा था बोला plan ने बात बोली है तो यार जादू होगा बात में मान लेते हैं मान ली बात बोला ठीक है उसका commitment ये था कि मैं office से जब लिख लूँगा साम को 5 बजे तो मैं घर नहीं जाऊंगा आप 5 plan दिखाऊंगा उसके बाद घर जाके खाना खाऊंगा क्योंकि सुबह जॉब रहती थी तो उसकी 8 से 5 तो उसने commitment लिया कि office से छुटने के बाद आप घर नहीं जाऊंगा टीवी नहीं देखूंगा घर पे जाके मैं 5 plan दिखाऊंगा 5 plan अगर होंगे तब ही जाके मैं घर जाऊंगा नहीं तो खाना नहीं खाऊंगा तो उसने शुरू कर दिए 12 बच गए रात के 12 हो गए चारी प्लान हुए यार पांच बाद बंदा नहीं मिल रहा उसको commitment था क्योंकि उसने अपनी मैडम को भी बता दिया फॉन करके देख फॉन मत करियो पांच प्लान हो जाएंगे तभी आऊँओ मैं घर तो मैडम बार बार फॉन कर देख घर नहीं आ रहे हो घर नहीं आ रहे हो तो उसने मैडम को बोला मेरा commitment है पांच प्लान करके ही आऊँँआ बोला ठीक है साड़े बारा बजगे मैडम भी बैठी हुई है क्योंकि दोनों के sacrifice थे जिंदीकी तो दोनों को मिलेगी न एक को तो मिलेगी नहीं खूबसुरत घर दोनों रहेंगे न उसमें तो वो भी विचारी लगी वही sacrifice कर रहे है बोला चलो दोनों करेंगे साड़े बारा बजगे पती देव घर पे नहीं आये फोन कर रहे है बोला पांच प्लान रोज चार हुए है पांच मां करके आऊँगा बोला नहीं हुआ थो मैडम ने बोला नहीं हुआ थो बोला नहीं हुआ थो फिर करके ही आऊँगा तो जा रहा था तो रोड पे एक बंदा कार लगा के दारू पी रहा था नीचे उदर आराम से गाड़ी खड़ी कर लिए उसने और उसी पे दारू पी रहा है तो उसने देखा भाई साब गाड़ी रुकी क्या चल रहा है तो उसने देखा कि एक बंदा जो है आराम से दारू गाड़ी में बै उसने अपना फोलडर लिखाला तो कि कमिंटमेंट पूरा करना था जोनिंग है या नहीं है कोई फरक नहीं पड़ता कमिंटमेंट है अब क्लाइब किसमत कैसे पीछा करती है आपकी कि एऊस मंदों ने ले ने प्लान देने के बाद वो बोला बाई हम तो इसी जो में इंट्रेस्टेट नहीं है बहुत पैसे से कमाली है यार देखना पैसे पी के पी तो रहूं मैं और क्या चाहिए पैसा लेकिन उसने बोला बोला यार एक काम करवाई यह कड ले यह हमारा एक दोश्ट है यार यह यह ब लेकिन तू बोल दिया तो मैंने सुल लिया अला ठीक है जी दिच्छी साब जी ने काड लिया इन्हीं जैसा साब बंदा था कमिट्मेंट वाला और बड़िया तरीके से जो है घर पहुंचा मैडम को पूरा बाक्या बताया खाना खाया सो गया सुबह उठाया नाया कार्ड वो था उसने लिका ला फोन किया तुरंट बोला हलो सब आज साम को छे बजी हमें आपसे मिलना है सो एंड सो ने आपका प्लन यह नंबर दिया ह वोला किसले मिलना है वोला सर मिलके इस बताएंगे आपसे एक अगा प्रोजक्ट हमने स्टार्ट किया है उस्ते सिल्सले में आपसे बात करनी है मुला ठीक है आ जाऊ ओ पेस से छूटा भर सिदा उसकी ओपेस पहुंच गया प्लान दिखा दिया हलो हलो जिस बंदे को प्लान दिखाया आज उस बंदे की नीचे साड़े आठ सो डाइमन्ड है यह से नो यह एक रियल स्टोरी है यह कोई बाहर की कंपनी है उस लीडर की रियल टेस्ट मनी है यह सेम स्टोरी जस्पीर मागरुजी की है साड़े तीन साथ तक गोल्ड बने रहे वो नजरिया ही तो था छोड़ के नहीं गए क्या कोई साड़े तीन साथ तक गोल्ड पोजीशन पर रह सकता है, कित्रा पर सकमा लेता है गोल्ड लीडर, और साड़े तीन साल तक गोल्ड, माबाप ने वो बोलते हैं कि माबाप ने जबर जश्ती साधी कर दी, बोला या तिरी साधी भी नहीं होगी, जैसी भी लड़की बोला साधी कर दी, और वो ऐसा हैं कि अपनी मेडम को देने के लिए दो रुपई नहीं थे उस रात उनके पास कि कुछ गिप्ट लाके देते हैं हलो साड़े तीन साल तक गोल्ड लेकिन उनका कमिट्मेंट था और वो ये बात बोलते भी हैं कि अगर साला मुझे ग्यारा साल भी लग जाती तो भी मैं कंपनी छोड़ता नहीं डायमंड बनता हर हालत में डायमंड बनता है कि अलब भूडियां कि यह से लोग कि सोड़े तीन साल कड़ी मेहनत कड़ी बेज़िती कड़ी बेज़िती हो रही थी उनकी बहुत बहिंकर बेज़िती घरवाले पड़ोसी बला आरे तू कुछ नहीं कर पाएगा एक बंदे ने तो स्टांपेपर पर लिखके दे दिया और बहिंकर बेज़िती और कहते हैं जब आदमी मेहनत करता है तो बुद्धी भी आती है उसको एक ठोकर लगती है ना तो बुद्धी आ जाती है ठोकर क्यों लगी दूसरी ठोकर और लगती फिर और बुद्धी आती है एक ओठोकर लगी फिर बुद्धी आती है तो कहते है बादाम खाने से बुद्धी नहीं आती ठोकर खाने से बुद्धी आती है हालो हालो और वो जॉटपुर गए किसीने बोला बोला जॉटपुर जाओ तुमारी टीम है वह आपर गए भाह daar वह सिबिलियनमा गजोट जॉटपुर गए जॉटपुर जाके गए ओर benefit में जाकर साथ को कौन कौन मिला और जोदपूर में जाके मैं मिला साथ डेंग हलो है नजडियाई तो था उनका तुसिचश्म वो छोड सकते ते निगेटीव हो सकते थे अप लाइन को ताना मार सकते ते जा क्या सकते लेकिन जोद्पूर में जाके विकास तो था उनकी किस्मत में लिखा हुआ था क्या लिखा हुआ था एक विकास सक्सका डायमंड लीडर मिलेगा लेकिन वो साड़े तीन साल स्ट्रंगल करने के बाद जोद्पूर में जाओगे तम मिलेगा ऐसा किसमत में लिखा हुआ था लेकिन अगर वो बीज में ही कुट कर देते तो विकास उनकी टीम में नहीं तो किसी और की टीम में आता क्योंकि मेरी किसमत में तो लिखा था क्राउण अमेजडर बनना हलो ऐसे ही पूरे भारत में कई सारे crown ambassador हैं जो आपकी टीम में आएंगे लेकिन काव आएंगे कैसे आएंगे कहां से आएंगे आएंगे पकाद अब देखो मैं कहानी सुनाता हूं मैं अब मेरी टीम कैसे बनी मैं बताता हूं मेरी डोनों लेकिन कैसे बनी कि देखो इसको कहते हैं चक्र विऊ transpose लुग है किसी चीज को छाहो सिध्ण से चाहो तो काइनात उससे मिलाने में ना उससे मिलाने में साजिस का मतलब होता है जिसके वारे में किसी को पता नहीं होता पर आपके पीट पीछे वो साजिस रची जाती है अब ब्रिमान्ड ऐसी साजिस रचता है आपके प्रत कि मैं साब जोइन हुआ जोदपुर 2009 में हमारी डीडी लग गई कि अपने दोस्त के कहने से मेरा एक दोस्त था जोइन करना नहीं चाह रहा था क्योंकि बहुत निगेटिब कर दिया था इक मेरे दोस्त ने है कि मैं रभाशी में ममबर बनाने वाली कंपनी है सरकारी नोक्री साले चली जाएगी तेरी आर्मी में तो ऐसी बात कर दिया कि मैंने च्छे महीने तक इस बिजनिस को जोइन नहीं किया तो कि इतना मैं निगेटिव कर दिया कि लेकिन जिसने प्लान दिखाया उसको ट्रेनिंग थी कि जो आती है मातर दो परसेंट जोइनिंग आती है एक पहली बार प्लान दिखाने से और पांसे च्छे बार जब आप फॉल अप करोगे तो सारी की सारी जोइनिंग आ जाती ऐसा ग्यान था जिस बंदे ने मुझे प्लान दिखाया था और अगर वो फिर भी जोइन नहीं करता तो कोई ना कोई सोर्स है कोई ना कोई कमजोरी है उसकी जिसकी वो बात मानता है उसको ढोड़ो और उसके उसको पीछे लगा तो जैसे जेब कत्रा देखा है आपने वो आपकी जेब नहीं काट पाएगा ना तो आगे वाले को बेज देगा भाला भाई साब है देखना कर देना साब हलो ऐसा मैंने सुना पता नहीं तो छे मिने तक मैंने सेल नहीं दी तो बताया जाता है वाला किसी ना किसी सक्स को ढूड़ो अगर सापोच करो ये बंदा जोइन नहीं कर रहा है मेरे कहने से तो कोई है इसकी जिंदगी में जिस ब्यक्त की ये बहुत बेल्यू करता है और उसको अगर हमने जोइन करा लिया तो वो इसको फिर जोइन कराएगा जोइन तो होगा ये क्योंकि प्लान तो देख लिया आज नहीं तो कल जोइन तो करेगा अब सवाल ये है कि हमने छेड़ तो दिया लेकिन इसको अगर हमने छोड़ दिया तो कोई और इसको ले जाएगा इस बात की कारिंटी है इस फिलान में इतना बरदान है कि अगर आपने देख लिया तो आज नहीं दस साल के बाद आप जोइन जरूर करोंगे भाई साब इस बात की कारिंटी है गूम फिर के आओगे और आप बताओगे और ऐसे कई भी अक्ति मिलेंगे नहीं है किस की बात मानता है तो मैं अपने एक दोश्था मेरा तो पहले उसको जोइन करा लिया फिर उसको जब बताया बोला एक विकास करके बंदा है बोला आहां है कैसा है बोला बहुत तगड़ा है वो आ गया तो एक लेग देखनी की जरूरत ऐसा भविश्चमाली कर दी थी अपला इनों ने को कि वो जानते हैं लोग इसकी बात मानते हैं मौती एफेक्टिब बंदा ही तो सारे लोग इसकी बात मानेंगे यूणिट में दब-ढ़ा था लेकिन वो जोइन नहीं कर रहा है यार तो बोला ठीक है तो मेरे दोस्त ने बोलाया खाने पर बोला हाँ वो ऐसे तो मेरी भी बात नहीं मानेगा प्यार से मनवाते है हलो तो उसने खाने पर बोलाया नहीं नहीं साधी करके लेके आया था उसकी वाय बो दोनों फिर दोनों ने सवाल कर दिया तुम मेरे पर भरोसा करते हो कि नहीं करते हो तुम एमोसिनली ब्लैक मेली चल लिए मेरी तुने प्लान देखा है कि नहीं देखा है मैं बोला हाँ प्लान देखा है मैंने बोला यार मैंने तो जोइन कर लिया तूने क्यों नहीं मैं बोला यार तू फस गया तो उसने बोला तू भो छोड फस गया की नहीं फस गया तू मेरा दोस्त है की नहीं तो भाबी सामने खड़ी थी उसकी वाइप अगर मैं यह बोल देता कि सालित इसमें भरोसा नहीं ते मेरी क्या इज़त रहीगी तो मैं ले जोस्ट में बोल दिया नहीं भरोसा है तेरे उपर तो बहुत भरोसा है और मैंने इमोशनल होके मैंने अपने दोस्त के कहने से दोस्त की इज़त की खातर में अवला ठीक है एरेटियम ले और जोइन करा चल तेरे लिए एक कुछ नहीं अड़ा तो चो इस तरीके से हमने जोइन किया और तीन डिडी लगाई हाँ है ना और उसके बाद मेरी एफाइम होई काम करना शुरू कर दिया उसके बाद देखो आप टीम कैसे बनती है मेरा एक नंबर आया गलाइडर कोर्स समझते हैं गलाइडर साब आप समझते होंगे आसमान मुड़ता है चोटा भाई जाच गलाइडर कोर्स साब यह ऐसी में करते हैं बेरा नंबर आया गलाइडर कोर्स के लिए वाला साब पाइलट जाना है पाइलट कोर्स करना है आपको तो मैं साब गया मेरा मौ इंदौर के पास है साब हाँ मौ कुछ के लावाई को छोटा बहुता है उस को पहरा किस अप ट्रइंग नहीभा है इने ट्रीम लिग दिया कि डायमंड बनना है क्टीम कहां से बनेगी कौन डायमंड बनेगा कोई लेना देना नहीं कि 22 बंदे थे साब जर्णल से लेकर सारे उसमें थे और साब हमारा काम एक ही रहता था रात को पता नहीं मेरी यादत कहां से पड़ी 6-7 बजे फिरी और फॉन लिया पूरी टीम में 15-20 बंदे थे लेकर बात ऐसे करता था पुरे भारत में बात हो रही है मेरी और एक सेल आजाती थी तो मैं अपने अप्लायन को बताता था एक सेल आगे चिलाता था पूरी रात तो मेरे साथ क्योंकि बड़ी जोडी बनागी रहते हैं तो मेरे साथ एक बंदा रहता था आंदर प्र देस का तो मुझे देखता था, ये क्यों इतला चिलना रहा है, यार, क्योंकि मैं कभरें से बार निकल जाता था, कितने प्लान हुए, कहां डिडी है, यार, तुम कुछ करते नहीं हो, ये वो, लिकालो, बात होती है। तो वो बोला, ये बंदा करता है, क्या है, वो बंदा पहले से ड्यू स्वप करके कोई कंपनी थी पहले कोई कंपनी थी पता नहीं I don't know वो उसमें काम करता था काम कर चुका था वो तो वो बंदा बोला क्या करता है विकास अरे मैं बोला बताताने में किसी को मैं क्या करता हो तो है वो लगम नहीं आर बताऊ बता नहीं प्रौथ मैं उसको चुम्ता है बिर्कूल इस तरी के पिरुशिटी उसके अंदर पैदा करी और मैंने उसको धीरे से कागेज लिया फोल्डरोल्डर कुछ नहीं था मैंने देख यह मैं हूँ और साल का एक करोड पहले मेरे को आएगा फिर तेरे को आएगा मुला कित्रा पैसा लगेगा कुछ नहीं पैसा तो फ्री में फ्री में और क्या है यार शाड़े आट अजार रुपे देने हैं बस मैंने किस बात के मैंने उससे सूट आएगा एक दो साड़ी आएगी और फिर ऐसे ऐसे काम करेंगे हम दोनों भाई मिलके और लेकिन बताना नहीं किसी को बना ठीक गयार बताना नहीं किसी को वो बंदा हमारे साथ जोइन हुआ उसने तुरंट फोन किया मैं लो तू जैसे तीन के जोइनिंग कराएगा न साड़े चार जार का चेक इसी अपते आएगा तेरा उसने भड़ा भड़ तीन को फोन लगा दिया उन तीनों में एक बंदा था मिस्टर केस हमासंगा हाँ है ना ऐसे टीम बनती है लेकिन अगर मैं जाता नहीं मैं काम करता नहीं मैं अक्सा नहीं करता वो बंदा मेरे एक्संट से प्रवावित हुआ भोले यह उचल कूत कर रहा है जरूर कुछ न कुछ तो है फॉन कर रहा हूँ बात कर रहा हूँ तो उसने बोला याए इतना एक्साइड़िट बंदा जरूर कुछ न कुछ न कुछ खास है बाई साब तो कहते हैं नबे परसंट excitement होना चाहिए आपके अंदर excitement मतलब क्या होता है खुश रहना जब आप खुश रहते हो तो आदमी देखता है यार ये बंदा ना बड़ा हैपी रहता है कुछ ना कोई चक्कर तो जरूर है यार भाई और मैं खुश ही रहता था हलो हलो उसके बाद दूसरी लेक में एक बंदा आया जोइन हुआ हलो जोइन होने के बाद हमने उसकी लिस्ट बनवाई उसने लिस्ट बनाना शुरू गया तोप सिंग बंब सिंग एक है फोटी सेवन एक है फिप्टी सिक्स फिर हमने वला फैमली में कौन कौन है वला मेरा भाई है मैं लो वो कह करता है लिखोष का नाम वला नीनियर है आखों में चमक आगी है नीनियर है किदर है वला गरिटर नोड़ा में है उद्धर ही फंक्शन था मैं लो उसको बुलाओ वो आने के लिए तयार नहीं भूत नात मैंने बुला अब बड़े भाई हो बुला हाँ मैं लो उसके इतने हिम्मत लब उसको जोच दिलवा दिया उसने अपने भाई को तो चार सुनाई राज आले बड़ा भाई बोलना हो सुननी रहा तो फोड़ दूँ अप आला पड़े हलो हाई है ना और उसने अपने भाई को बुलाया और देखने के बाद परिशन था उसमें डेड़ सो लोग थे कितने और मेरे को माईग पकड़ा दिया मैं क्या बोल रहा हूँ मुझे आज भी याद नहीं है मैंने क्या बोला पर मैं बोल रहा हूँ कर देंगे फार देंगे हिला देंगे जो भी कुछ है पूरा चल रहा है वो बोल रहा है यह भागरू जी है अपनी वो बोला इतना है यह क्या खाता है बंदा बोरा खाता बाता छोड़ नहीं इनकी जोइनिंग अपने साती है भाई साथ और वो दौनों जोइन हुए हलो और वो दौनों कौन है एक जगवार का मालिक एक ओडी का मालिक है मिस्टर आर्वी पाल और डिवी पाल यह से लो मेरे कोई घंदान के नहीं है मेरी कोई लिस्ट में नहीं है लेकिन जब आप एक्शन लेते हो जब आप मेहनत करते हो तो आपकी किस्मत में लोग एड़ हो रहे होते हैं बस यह नहीं है कि आप चलना सुरू अगर रुख जाओगे तो किस्मत भी आपकी रुख जाती है ऐसा परसेंट हो जाएं है यह से लो हाए ना हाए ना एलन जी की जोइनिंग ऐसे भी जासी में थे गवालियर में एक बंदा था आर्मी में था वो बंदा आज नहीं है इस बिजनिस में लेकि गवालियर से वो बंदा आया फंक्शन में आया हमने उसको फंक्शन में बुलाया था मैं वह वो देख आना ही पड़ेगा और वो बंदा अगर सपोर्ज करो मैं गोल्ड लेबल पे था पर लेबल पे था टोपाज लेबल पे था एमरल लेबल पे था मेरी कानी है कि अगर मेरे टच में कोई बंदा आ गया तो फिर मैं उसको छोड़ता नहीं हूँ फिर वो काम करे ना करने कहो कोई सवाल नहीं है एगर हम निये कि ना करे हम करवा लेंगे हम ये बोलते है तो फिर दो एक गाम होगे उसको समझा देते है तो मेरे पकड में है अब अब दो गाम होंगे या तो वाइस साफ डैममेंट मनने आराम से यह तो इंडिया छोड़ना पड़ेगा तरों को हलो हाए ना और बहाँ से टच में एलन जी आए गौलियर से ही एलन जी का नंबर लिया पता चला बाच्चित करना स्टार्ट यह इनको दिशा में भेजा हाए ना यह बोलते थे मैं नोकरी नहीं छोड़ूँगा और मेरे दिमाग में था कि साला हमने भी अपनी मैया का दूद नहीं पियागा तेरे से नोकरी नहीं छोड़वाई और मैं जब भी बात करूँ यह बोलता थे डिडी का माई मैं बोले एक ही है सनी है तेरे उपर यह नोकरी सनी है जब तक नहीं छोड़ेगा तब तक ऐसी होने वाला है सुबह बात कर रहा है तो नोकरी सनी है रात को बात कर रहा है नोकरी सनी है नोकरी सनी है इसको भी लगने लगा कि बाकई साला नोकरी सनी है क्योंकि human mind को बार बार किसी चीज को दिखाये जाए तो उसको स्युकार कर लेता है यह टेक्निक है खास करके रात के बारा बजे हलो और मेरा फॉन रात के गैरा बजे सुरू होता था और कब बंद होता था मुझे पता नहीं mobile नीचे गर जाता था और मैं सो जाता था सुबह जब उठता था तो mobile की battery उदर mobile इदर और सुबह उठा के देखता था मैं सोचता था साला किसी को गालिया तो नहीं सुना दी मैंने फिर last call देखता था मेरी किस से बाचीद होई Nokia 1100 रखता था मैं Reliance का छोटा सा Reliance का एक आता था 1100 रुपए का mobile आता था 93 मेरा Reliance का नंबर था रात बाचीट होती थी किदर है क्या हुआ कितना किया क्यों नहीं हुआ हुआ क्यों नहीं कैसे होगा ये वो कुछ नहीं करते थे 799 वाला unlimited प्लान था साब Reliance का और बात मैं इतनी करता था कि 11 बजे मेरा Target था कि 11 बजे फॉन उठा लिया जितने भी हमारे टीम के लीडर होते थे सब के पास मेरा फॉन पहुँचेगा और एकी सवाल होगा और बताओ टाईगर साब क्या हुआ फिर वो अपनी राम कानी यहाते थे हलो और उसको भी पता था कि मावर जी का फॉन आना ही आना है और मेरा पका फॉन पहुचेगा राकते के 12 बजे कई सारी जो साधी सुदा लोग होते थे उनको भी जब रात के साड़े ग्यारा है यह किसका फॉन है तो लोग बोलते थे बोला आप यह भूत ना सोता है ना सोने देता है क्योंकि मैं फॉन करता था अच्छा आप किसी घर में फॉन करोगे रात के साड़े ग्यारा बार बजे तो लोग क्या कहेंगे लोग यह कहेंगे यह आदमी यह क्या है लेकिन मेरा काम होता थी क्योंकि मैं जानता था कि रात के ग्यारा बजे क्योंकि मैं दिसा ले चुका था और सबकॉंसेस माइंड को कैसे फीड करना है कि कि लोगों को पता नहीं होता था कि मैं उनके साथ क्या कर रहा है पर मुझे होता था कि मैं उनके साथ क्या कर रहाい बहुत बड़ा काम करेंगे टाइगर साथ, हाँ, महाँ गुरूजी बेरकुल करेंगे, सुबह एक प्लाल नहीं दिखाया पर करेंगे काम और सबकॉंशेस माइंड उस चीज़ को सिवकार कर लेता था, और सबकॉंशेस माइंड जो क्रियेटिम माइंड है में उसकी तागत जानता था और मैं हमेशा बोलता था कि एक ऐसा नेटवर्क बनाएंगे, एक ऐसी टीम बनाएंगे जो पूरे हिंदोस्तान में नाम करेगी और बैसी ही आज टीम है जो पूरे हिंदोस्तान में नाम करेगी मैं क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप अपनी एक कोई चीज ऐसी पहचानी है जिसको आप बहुत अच्छे सी जिसको करने में बहुत मजाता है आपको प्लान दिखाने में मजाता है तो प्लान दिखाईए दवा के दिखाईए हर चीज में एक्सपर्ट मत बनिये बाच्चित करने में मज आता तो बाच्चित करो खुब दवागे करो पूरी टीम से बाच्चित करने की आदट डालो आपकी टीम में कोई भी प्यक्ति आ रहा है नमबर लो बात करो समझाओ अगर मैं इनको छोड़ देता अपलाएं के भरोसे तो ये थोरी नहीं आते लेकिन इनका नमबर हमको मिल गया कहीं से प्रभीन जी का नमबर हमको कहीं से मिल गया मलगा जी का नमबर मिल गया स्वामू जी का नमबर मिल गया डीवी पाल जी का नमबर मिल गया ये नमबर मेरों को मिल गए फिर वो कहां से आए किसने जोइन कराए मुझे कोई लेना देना नहीं फिर मैं डारेक्टली उनसे बात्चीत करने लगा डारेक्टली उनको अपने ठचमें ले लिया कौन भागा कौन की आई डॉन्ट लो यसे नो तो आपकी टीम में आने वाला हर भी एक्ति आपका है लेकिन कई लोग बाती नहीं करते टीम से कई लोगों को लगता है 9 बज़े सो जाते हैं फॉन उठाके लेकिन मेरा कामी शुरू होता था रात के 11 बजे असली और रात के 11 बजे सब को फॉन करूंगा नहीं उठाया उसने फॉन तो सुबह फॉन करके पुचूंगा ताईगर साब फॉन किया था मैंने क्या ला रहा था तो वह यह नहीं बोलता था मैं सौ रहा था क्योंकि धर बोलेगा है नहीं सो रहा हूं वह बोलता मा गुरू जी वह हो चार्जिंग में लगा हूँ था picture अर्म में कुछ कर रहा था कि एक बंदों को मैंने फून किया क्ष़ टीम का यह बंदा था कुल अधे ज़ए फोन किया कि बेटिंग में जा रहा है अच्छा बेटिंग में जा रहा है उसने फोन अटेंड नी किया मेरा अच्छा उसका लेविल है फ्रेशर और मैं हूं पर्ल मैंने वोला फोन उठाया दूसरी बार फिर कर दिया हमने प्रेसर में आ गया बोला आप तो उठाना ही पड़ेगा बोला किदर बाच्चीत हो रही थी बोला मागुर जी कस्टमर केर से बात कर रहा था मैंने बोला बड़ा भेंकर प्रॉलम है शाला रात के डिड़ बजी कस्टमर केर से बला मागुर जी प्र हमने कुछ बोला नहीं मैं बला हो सकता है कस्टमर केर से बात कर रहा हूं अच्च्छा वो सबस्टों गया कि मागुर जी समझ गए है कुछ अलगी वो इस बिज्गƯस पनी है नी पर ऐसे बोला वो मिरे जो आए ना अच्छा जबाब था उसका कुछ कोई आपसर क्यों कि वो बलता मैं डाउन लाइन से कर रहा था तो बलता कौन सी डाउन लाइन मुझे नंबर दे में भी बात करता हूं तालिया हो जाए वही जबर जास्त हलो मत करिए कि कौन टीम में आएगा कौन डामेंड बनेगा आप पूरी इमानदारी से लगे रही है आप अपना बेस्ट देना सुरू करिए आप जैसे हैं अउनली सिंगल पिस इंदा वर्ल्ड आपसे बैतर ना कोई था ना कोई है ना इस दुनिया में कोई होगा प्रत्वी लोग आप जैसे भी हैं आप अपना बेस्ट देना सुरू करें आज से जो सीख के जा रहे हैं उसको करना सुरू करो अगर मैं या बोल रहा हूँ या हमारी मेंटरसिप आपको बोल रही है कि सफलता गा डोच बस आप कसम खालो कि आज के बाद हम पांच प्लान देंगे चाय जोइनिंग हो या ना हो कित्रे लोग संगल्ब लेते हैं कि हम पांच प्लान डेली देंगे दिल पे हाथ रखे सची सची बता हो हंडेट परसेंट बस में अगर आप यह दिल पर आद पर रखे बोल रहे हो ना तो मैं दिल से भगवान से प्रात्रा करूंगा कि जो इस संगल्ब को पूरा करेगा वो हंडेट परसेंट कराओने मज़र बनेगा मैं बरोसा देता हूं इतरा ही काम करना आप पांच प्लान डेली देने जाना आप देखोंगे आपका हंडेट परसेंट विदेश चात्रा आपकी हो जाएगी टार्गेट हो जाएगा यह से लो निजरिये का मैत्व लोग जो सिर्प निजरिये से जीते हैं बाटा ने दो अलग अलग सेंसमेन को सर्वे के लिए भेजा बाटा कमनी ने दो पहले मैनेजर को भेजा कि जाओ उस एरिया में चेक करके आओ क्या हम अपने बाटा का सोरूम खोल सकते हैं तो वो बंदा गया और वहां से रिपोर्ट करता है अपने सीनियर अपसर को कि सर यहां सोरूम नहीं कोल सकते वाला वाय बोला यहां तो सारे लोग नंगे घूम रहे हैं सार किसी के पास चपल जूते पहनने के यादत नहीं है यहां पर तो यहां तो सारे लोग नंगे पहर घूम रहे हैं कोई अपना जूता चपल नहीं खरीदेगा वो बंदा बापिस आया फिर उसी कंपनी ने एक दूसरे बंदों को बेजा बोला जाओ तुम चेक करके आओ क्या उस कंपनी उस एरिया में हम अपने सोरूम खुल सकते हैं वो बंदा गया और बहुत एक्साइटेट होके बोलता है बोला सर जल्दी से दो चार जोड़ी भीजबाईए और मैं यहाँ पर लोगों को पहनना सिखाता हूँ क्योंकि यहाँ पर कोई चपल जूते नहीं पहनता है और अगर हमने यहाँ पर आदत एक दो की डाल दी तो यहाँ पर जूते चपल अपने बहुत पिकने बाले हैं बहुत सोरूम चलेगा नजरिये का खेल है एक आदमी बोलता है यहाँ पेस आप कोई जोइनिगी नहीं होगी एक आदमी बोलता है यहाँ तो पूरा खाली पड़ा हुआ है सामराज यहाँ पर तो सर कोई सेफ सोफ का बंदा नहीं दिखता हमको तो या तो अपना सामराज ये है बहुत बड़ा बिजनेस करके दिखाएंगे सार पास जल्दी आओ और सार मिलके करते हैं तो निजरिये का खेल है हलो सारा का सारा हमारी एक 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 जामपल के लिए नाजिया जी का नाम सुना होगा आपने अज पाँच डायमंड है उनकी डाउन लाइन में LTP हुई थी 200 डायमंड थे पूरी सेफ सॉप के अंदर आप देखोगे हलो और हमारी पूरी टीम रॉयल ड्रीमर टीम है हमारे ग्रेट मेंटर मागरु जी के उस पूरी टीम के अंदर 500 डायमंड बेहते हुए तो 500 में से एक डायमंड लेडी थी वो नाजिया थी हलो इस लंबे रास्ते में कही भटक जाते हैं पर उसको पता था मैं क्या कर रही हूँ पता नहीं कितने चैलेंज़स आये होंगे उसको घर से परवार से इधर उधर से पता नहीं कितने सारे लेकिन हर चैलेंज को उसने अपने पॉजिटिव नजरिये से हर चैलेंज को अपनी सफलता के लिए अपनी तरफ बना लिया और आज देखोगे तो सारा का सारा खेल है नजरिये का जिस सिचेशन में एक आपमी बोलता है हो नहीं सकता वो आपमी बोलता है साब हो सकता है डेविड और गॉल्पित की काहनी सुनी है आपने गॉलियत की काहनी मान एडिशन की फैक्टरी में आग लग गई लोगों ने बोला आपकी फैक्टरी में आग लग गई सब कुछ जलके राख हो गया एडिशन बोलते है अच्छा राथ थैंक गॉड बेकार चीज़ें जलके राख हो गई मैं नई चीज़ें क्रियेट करूँगा अपने जीवन में वो सारह नेजरियेगा खेलें एक बंदे की डान लाइन से बंदा भाग जाता ए रोता है चिल्डाता है जी भाग गया भाग गया एक दूसरा बोलता है बोलता है भूला ठीक है साला सनी تھा भाग गया अब मंगल आएगा हमारी टीम में बड़िया होगा और मंगल आएगा तो मंगल पांटे बनके दिखाएगा एक बंदे की डाउनलाइं से भाग गया वो रो रहा है चिला रहा है और दूसरा क्या बोल रहा है भाग गया बोला सही रहा साला पनोती था सनी था भाग गया अब सर देखना टीम में कितना बढ़िया काम होगा अब बढ़िया काम होगा सर साले उसी की बज़े से नहीं हो रहा था सर भाग गया सही नहीं बाग गया सर अगर वो नहीं बागता ना सर साले को मैं लात मार के भागाता सर थेंक्यू गड भाग गया पॉचेटिम ने जरी आये ना और जब तक था बहुत बढ़िया हलो एक गुरुजी थे हलो हलो एक बंदा गाय देने आया गाय को दान करने वाला गुरुजी गाय दान में आयी वाला बहुत बढ़िया खुस हो गए अरे खुब दूद पीने के लिए मिलेगा यार एक दिन गाय चोर चुरा ले गया बहुत बढ़िया रहा खुस हो जाओ सारा गोबर नी उठाना पड़ेगा गाय आई तो बहुत पियेंगे चली गई तो थैंक गोड गोबर नी उठाना पड़ेगा तो हाँ रा किसका खेल है किसका खेल है सेरा का सारा नेजरिये का खेल है हाँ रा वो भृट्रिय cruelty है लाटर चैलेंज में आती है मोटी है इसी बात के पैसे लिएती है मैं मोटी हूँ पोजिटिव नेजरिया है मेरे जासा सरीर किसी घाए ही नहीं मैं मौटी हूँ तब भी डांस किसी बात के ले थी 11-12 रुपे सो के ले ले लेती है सचीन है छोटा सा है हलो पॉजिटिव ने जरिया बॉलर भी साला सो समझ के बॉल डालता है थोड़ा सा भी अगर फास्ट की ठी तो नो वॉल हो जाएगे उपर से लिकल जाया तो वो खेलता है जया तो सही है अगर थोड़ी से भी बाउंस करती तो उपर से लिकल गई जाता ăn तो वो भी सो समझ के करता है तो सचाल उसका पाइदा उठाता है हलो तो हमें अपनी weakness को strength में बदलना और वो तरीका कौन देता है हमारा positive हमारा positive attitude नजरिया हम अपने बारे में क्या रखते हैं yes or no और जैसा नजरिया रखेंगे वैसा काम होगा हमारा वैसे हमको sell मिलेगी एक ब्यक्ति ने पागल आदमी से time पूछा एक बंदा था तो उसने पूछा भाईसाब कितने बजे तो उसने लाठी मारी उसके सर में तुराक बना एक बजा तो उसके साथ में उसका दोस्ति जा रहा था बना thank God एक ही बजा था वो बोला जाले तेरी लाठी मार दी हो तु खुश हो रहा है बोरा कास अगर बारा बजे होते हैं तो पता लिए क्या होता में क्योंकि उस प्यक्ति के तो लाठी मार के बताने की आदत थी हलो पोजिटिव एठीट्यूड है क्या है एक बंदा घर से बाहर लिखला बढ़िया सेप सौप का टाइगर था पिरमीन जैसा एक दम एंड साम बिलकुल कपड़े पढ़े पहन के ड्रेस कोट पहन के बढ़िया प्लान दिखाने के लिए लिए लिखला उपर से चड़िया ने बीट कर दी मैडम उसके साथ जा रही थी पिरमीन जी ने लिखा ला भैस नहीं उड़ाई तेंक ओड चड़िया उड़ाई अगर भैस उड़ाई होती तो तो मेरा तो आलती है तो इंक ओड भैस के पकल नहीं लगे यह तकर भगवार भैसों को ड़ाता तो क्या होता पूरा का पूरा तो पॉजिटिव ने जी आए कैसा ले जरिया तो ने जरिया कैसा होना चाहिए हलो हाई ना एक बंदे ने वोला मैं तेरे साथ जॉइन नहीं करूँगा रोने लगा चिलना ने लगा हाई हाई कैसे होगा बिजनेस एक बंदे ने वोला वोला चल तेरे साथ जॉइन नहीं करूँगा उसने कमिट्मेंट लिया कि साल आपने बाप की आधनी की तेरे बिना डायमेंड बन करनी दिखा है तो मेरे नाम नहीं भाई साफ positive नजरी आ है positive नजरी आ है न हलो हाई है ना हाई है ना तो आप देखो के ہمारे जीवन में हमारी खुशी अगर कोई आत्मी बहुत खुश है तो नजरिये की बज़े से और दुखी है तो अपने कम जादा कुछ नहीं अपनी जिंदगी में पैसा आता जाता रहता है सब कुछ आएगा जाएगा हलो अगर नजरिया हमारा पॉजिटिव है तो नजरिया जो है वो हमको खुश रखता है हैपी रखता है हाँ ये ना हाँ ये ना एक आप्मी का चेक थोड़ा छोटा बनता है दुखी हो जाता है डाउनलाइन को नेगेटिव बात बोलता है अपलाइन को नेगेटिव बोलता है लेकिन एक बंदे का छोटा चेक आता है भगवान को धन्वाद बोलता है और क्या धन्वाद बोला वला थैंक्स गॉड आपने मुझे मेरी ओकासे ज़्यादा दिया इस अब तेम और मेहनत करेंगे और मुझे आप और और ओकासे ज़्यादा दे तो सारा का सारा खेल नजरिये का है और हमारे बिजनेस में नजरिये का हमारे दिमाग में दो फोर्मेन होते हैं मिस्टर विजे और मिस्टर ये दोनों आपके कैप्टन हैं जब आप बोलते हो मिस्टर विजे को आप बोलो मिस्टर विजे ये काम कैसे होगा तो मिस्टर विटे आपको दस तरीके बता देंगे एकदम एकदम दिमाग में दस आइडिया आ जाएंगे और आप मिस्टर पराजे भी आपके दिमाग में रहा तो उसको बोलो ये काम नहीं हो सकता तो मिस्टर पराजे ये सर बिरकुल भी नहीं हो सकता दस नई तरीके बता देगा क्यों नहीं हो सकता कार्गेट जितने के 10 तरीके पूछो के अपने दिमाग से तो आपको बता देगा 100% जोर क्यों बनना है इसके 10 तरीके आपका दिमाग बता देगा कैसे बनना है क्यों बनना है क्यों hundred business volume करना है क्यों rank करनी है लेकिन अगर आप पराजे को बोलोगे नहीं होगा तो हम देखते हैं कि हम किस को आदेश देते हैं इसलिए बोलते हैं जागो गिराग जागो हम गलत direction में गलत आत्मी को लगा देते हैं हम मिस्टर पराजे को बार बार आदेश दे रहे हैं लेकिन हमें मिस्टर बिजय को आदेश देना आना चाहिए यह से नो यह से नो फंक्शन में चलना है मिस्टर बिजय को बोलो मिस्टर बिजय फंक्शन में जाना है एकदम मिस्टर विजय उपन हो जाएगा या सर और बहुत सारे तरीके बता देगा आपको मॉटिवेट कर देगा मिस्टर विजय आपको जो आपके दिमाग के अंदर बैठा है लेकिन आपने बोला मिस्टर पराजय नहीं जा सकते तो एकदम मिस्टर पराजय आपके अंदर एक्टिव हो जाएगा और वो आपको आने नहीं देगा इसलिए बोलते हैं कि हमारे अंदर दो कैप्टन हमेशा रहते हैं उन दोनों कैप्टन मैंसे हम किसको आदेश देते हैं और जिसको आदेश दोगे आपकी बैवड़ी बैसे ही रियक्ट करती है आपका दिमाग बैसे ही रियक्ट करने वाला है आप मिस्टर पराजय को मार नहीं सकते हो लेकिन मिस्टर पराजय को आप अपना दोस्त बना सकते हो हाँ या ना? हाँ या ना? आप जिसका भी आदेस देते हैं, वो काम पर लग जाएगा बिना योजना के कार करना जैसे बिना तैयारी को युद में जाने जाने जैसा होता है आप अगर बिना प्लानिग के काम कर रहे हो टार्गेट तो जीतना पर कोई प्लानिग नहीं आपकी तो आप एक ऐसी जगे ताकत लगा रहे हो जहां से कोई काम होने वाला नहीं है दीवाल में सर मारने वाली बात होगी फिर तो इसलिए बोला जाता है कि प्लानिंग बना के काम करो कि आपको अगर साथ जार बिजनिस वॉलियम लिकालना है तो अपने डारेक्शन में आईडी खुलो ओपन करो अपने अपलानिंग के साथ बैठो उनको दिखाओ वाला सर यह हमारी लॉग आईडी है पंगाच जार बिजनिस वॉलियम है या दस जार बिजनिस वॉलियम की नीड है वोला अदेश करो गुरु जी है कैसे होगा और वो आपको बताएंगे यह कैसे होगा कई लीडर अपने अपलानिंग से बाति नहीं करते और मैं हमेशा बोलता हूँ अगर आप अपने अपलानिंग के समपरग में रहोगे और अप्लाइन को डेली बातचीत करोगे तो आपका बिजनेस कही गुना तेजी से बढ़ता है टार्गेट के लिए प्लानिंग क्या है सबसे पहले टार्गेट के लिए सबसे जरूरी चीची है लिस्ट अगर टार्गेट जितना है तो लिस्ट बनाओ पहले लिस्ट बना उन लीडरों के जो आपकी टीम में एक्टिव हैं काम कर रहे हैं आपकी टीम में दो काम कर रहे हैं, चार काम कर रहे हैं, पांच काम कर रहे हैं सबसे पहले उनकी लिस्ट बना लो और उनकी लिस्ट बनाके उनको बलाओ अपने पास या उनसे मिलो जाके और फिर उनकी लिस्ट बनवाओ प्लान दिखाने की अगर वो बोलेंगे मेरे पास लिस्ट नहीं है उनके मुवाइल खोजो उनकी लिस्ट बनवाओ क्योंकि लिस्ट बनवा लोगे तो काम सुरू हो जाएगा क्योंकि हमारे बिजनिस में लिस्ट एंड तो बिजनिस एंड तो जो मैंने आपको कानी शुनाई कि हमारे याँ लोगों की कमी नहीं है यहाँ पर कई ऐसे बैठे हैं चार चार पांच पांच लोगों को लेके आएं अपनी टीम की डाउन डाइन के लोग मेठे हैं यहाँ पर लेकिन उनके पास लिस्ट ही नहीं है तो काम प्लान दिखाएंगे उनको इतनी basic knowledge नहीं है लेकिन हम को basic knowledge है तो उनकी list बनवाओ तो टार्गेट के लिए सबसे जरूरी है लिस्ट उसके बाद हमें ये देखना होगा कितने जोड़े बनाने से हमारा टार्गेट होगा 10, 20, 50, 60, 70, 80, 90, 100 कितने पेर बनाने से हमारा टार्गेट हो रहा है अभी पूरा टाइम है ना, दो महीने हैं ना आराम से हो सकता है अपने अप्लाइन के साथ बैठो उसके लिए कितने लोगों की लिस्ट बनानी चाहिए अगर जोड़े हमारे जैसे एक्जामपल के लिए सबसे पहले नजदी की लिस्ट में काम करना होगा कई लोग बोलते हैं एक बिहार में बंदा है सर मेरा लेकिन पूरा भारत एक साल में घुम के आएगा पांच बंदों को प्लान दिखा गया आएगा पहले सबसे पहले नियर देखो आपके आसपास में कौन है जो आपके साथ जोइन कर सकते हैं और उस लिस्ट में काम करो लिस्ट बनाओगे तो ही वो दिखेंगे दस किलोमीटर तो आपका बहुत समय बरबाद हो जाएगा इसलिए नियर की जो लिस्ट है उस पर लिका लो उस पर काम करो फिर लिस्ट बढ़ती चली जाएगी आप भी बढ़ती चली जाओगे लेकिन तक अगर आप सो किलोमीटर जा रहे हैं क्यों बोला एक प्लान है महागरूजी बढ़ाम दिखाने जा रहे हैं सो किलोमीटर दूर एक प्लान दिखाने जा रहे अरे भाईया नजदीक में देखना कई सारे लोग है जो अभी सेप स्वा में नहीं है हलो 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 एक बार क्या हुआ हम क्या सोचते हैं यह बंदा यार हमारे साथ जोहनी नहीं करेगा अरे पूछ तो लो कम से कम जोहन करेगा कि नहीं करेगा एक कहानी है थोड़ा मजागिया टाइप की है बोलो तो सुना दू सुना दू एक बार क्या हुआ एक स्कूल में एक कॉलिज में बहुत ही खूबसूरत लड़की आई पढ़ने के लिए कितने मुस्करा रहे हैं हलो कहानी है रियल्ली है बहुत ही खूबसूरो लड़की आई पढ़ने के लिए हलो एक अपते के बाद वो एक ऐसे लड़के के साथ घुमती फिरती पाई गई जो मतलब लंगूर जैसे टाइप का था बंदा तो बैठे हुए थे कई बंदे जो अपने आपको बड़ा हैंसम समझते थे वो बैठके जो हमारे होते हुए यह अंगूर के हाथ में लंगूर लंगूर के हाथ में अंगूर भाई तो उनके ध्माग में आया बोला यार इस लड़की से पूछ रहा तो चाहिए हमसाले मर गए क्या देखा नहीं तुमने हमको लंगूर के साथ क्या कर रही हो वाई तो बैए एक बंदा था बो गया है पूछने के लिए मेडम बला हम दिखाई नहीं दिया आपको इसके साथ गुम रही हो तुम हमारे होते हुए तो उसने बोला मैं एक हपते से आ रही हूँ किसी ने पूछा ही नहीं इस भाई ने पूछा मेरे से दोश्टी करो कि तुमने हाँ बोल दिया आप पूछ लेते तो हो सकता मैं हाँ बोल सकती थी तो इससे क्या पता चलता है कि कम से कम पूछ दो लो क्या पता सटा से ही बढ़ जाए हम पहले ही साला दिमाग लगाना सुरू कर दे ना अपना यार नहीं हो गया नहीं है अरे एक बार यार पूछ तो ले नहीं यह बंदा जोहन नहीं करेगा हमारे साथ नहीं यार यह तो जोहन करी नहीं सकता अरे एक बार पूछ तो ले भाई साप प्लान तो दिखा उसको क्या पता साला वो क्राउने मेसर लेकला है तरह पूछ तो ले है हलो अब एक बार पूछ तो ले तावू यह नियर है साफ इसको यह तो डॉक्टर है साफ इसको का जरूरत होगी वे पूछ तो ले पूछ ले एक बार अब फालतों में दिमाग लगा रहा है पैट नहीं यह तो तोप है यह बंबे के पूछ तो ले पूछने में क्या जाता है हम कोई गलत बात बता रहें क्या पूछले प्लान दिखाते वाला शर यह हमारा बहुत अच्छा प्लान है यह सर हमारे प्रोडक्ट यह नोनी है यह क्या पता बोबी पोले लग यह तो हमारी डामड़सिप के सेटिंग हो सकती है लेकिन पूछाएंगे तो सेटिंग और नहीं पूछाएंगे तो आप मुझे बताओ अलो अलो अब जादा नहीं बताएंगे इतना समझ जाओ आएंगे ना तो पूछना मैं क्या कहने की कोशिस कर रहा है पूछना या तो हाँ होगा या ना होगा पूछ लो आएंगे ना हाएंगे ना तो में कोई भी बंदा मिलता है थ्री फीट पर हम बताते हैं इधर थ्री फीट इतर थ्री फिट आगे पीछे कोई भी बंदा हमारे थ्री फिट के रेंज में आता है हलो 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 बस उसके पाँच जाओ इतनी रहते हैं सर इतनी मैं इतरी नहीं रहता है मैं इतरी रहता हूँ हमने देखा है आपको कहां इतरी हलो मैं इतरी रहता हूँ कभी कोई काम पड़े बताना सर ठीक है सर मेरे नमबर लिलो बताओ सर मैं मिस्कौल मार देता हूँ उसको ऐसे नहीं बलना आप अपना नमबर दुना मैं मिस्कॉल मारता हूँ तो आपको नमबर बताएगा अपना तभी तो मिस्कॉल मारोगे देखो उसको ऐसे नहीं बोला अपना नमबर तो क्या बोला बैसर आपको मिस्कॉल मार दे तो कभी भी यह अरिया अपना है कभी कुछ हो तो याद करना सर, लो, नंबर सेफ कर लिया, नंबर आप सेफ कर लो सर मेरा, क्योंकि कभी कॉल ओल आप करोगे तो पहचान नहीं पाऊँगा, मैं आपका सेफ करा दिया, आज से देख भी लिया, इस पेलिंग नहीं, लाओ सर मेंड़ा, आपको स्प्रिमें टाल दिता हूँ, नंबर आगया उसका, अब नंबर आगया आपके पास, आज को तो पता है, सब स्टेटरस पर लगाते हैं, आप स्टेटरस पर लगाते हो, चार-चार कार, मर्सडेज, ओडी, और वो डेली रात के एक बचे देखता है, वो चुप है भी, फिर दूसरे दिन देख रहा है, ओडी, फिर देखता है, इंजोई, इंफाइव स्टार, आप खड़े हो ऐसे करके, चेक भी लगा रखें आपने, ओमाई गॉड, बुदेली देख रहा है, कुछ नहीं, नंबर से में स्टेटरस पर देख रहा है, यह आदमी कुछ करता है और बढ़िया चीज करता है, फिर आप कभी फंक्चन उस एरिया में हो, कुछ भी हो, आप उसको एक मेसेज डाल दो, हलो, हाव रियू सार, क्योंकि आपको देख रहा है न, स्टेटरस कौन कौन चेक कर रहा है मेरा, और आप उसको द बोलेगा, हलो, हाव रियू, बोलेगा, हाई, उसको तुरंद बोलो, बलाएक अपना, अप उनने वह सुरू किया आजाओ, 11 बजे मिलते हैं, आएगा, प्लान देखेगा, जोइन करेगा, हो सकता है, एलन लिकला है, तीसरा, दूसरा, नहमन बन जाए, हो, बाइड़ जी बिलकुल माःवर जी जो बोल रहे हैं, बिलकुल सही बोल रहे हैं, ठीके ना, फर एक्जाम्बल, अभी मैं, अम्तु टीक, अभी सिनियर हो गया, अभी प्रैक्टिकली मैं बता रहा हूँ आँपको, महरास्टा टीम आपी ट्रेन में आ आ थे, प्रविंजी में आ रहे थे, त्री फीट रूल में बाच्चित करके, प्लान वगर दिखाया, फॉर्म भी बढ़ा, और उसी टाइम डीडीबी सेंट किया, 200 बीबी का, किसके लिस्ट में आपने, तो ये प्रूफ है, आपका सामने, अभी जस्ट ट्रेन में आते सामें, मतलब क्या, फॉ आपको डाओ करने के लिए, कोई ना कोई मिली जाता है, थांक यू, तो ये छोटी-छोटी चीजें है, जो आपको डामन सिप की तरफ लेके जाती है, डामन मनना कोई रोकेट साइंस नी है, बहुती आसान, बहुती सिंपल, बहुती होनिस्ती से भरा हुआ काम है, मेहनत का काम है, लगन का काम है, लगातार फोकस करने का काम है, सफल होना, आदमी मजदूरी करना पसंद करता है, क्योंकि मजदूरी में मनमानी चलती है, सफल होने के लिए आपकी मनमानी नहीं चलती है, यहाँ पर अनुशासन चाहिए, अनुशासन आदमी को सफल बनाता ह हर दिन आपको पांच प्लान दिखाने यह अनुसासनी तो है वो रात के बारा बजे साड़े बारा बजे तक अनुसासन हर चीज़ का अगर आपके जीवन में हो जाए तो कभी आप बिमार नहीं पड़ सकते, कभी आप गरीब नहीं हो सकते, कभी आपका असमान नहीं हो सकता अनुशासन होना बहुत जरूरी है यह अनुशासनी तो है मेरा अनुशासन आदमी को शिखाता है खुद की डोर हांत में पकड़ाना एक आदमी डर की बज़े से काम करता है एक आदमी अनुसासन की बज़े से काम करता है एक आदमी को डर है कि साला अगर काम नहीं करूँगा ना तो बहुस अजार गालियां बकेगा सुनते हैं लोग जौम में सुभई आठ बजे ठंड होती है सुभई मैं देखता हूँ हलो हलो हाई है ना हाई है ना साड़े साथ बजे पहुन जाता है नो करीपे अनुसासन डर है अनुसासन थोड़ी नहीं जाएका साला लात और गालियां पढ़ेंगे उस पर मानी बोलता है मैडम को भागेगा वाँ पर करेगा हर आल में करेगा साला लिकल नहीं सकता वो अनुसासन है लिखा रहता है एक डॉक्टर के ओफिस के सामने दो से चार बजे तक मिलेंगे डॉक्टर साब दो बजे आके बैठ जाता है वो कितनी भी अच्छी पिच्चर आ रही हो IPL चल रहा हो, मैच चल रहा हो पर दो बजे उसका बैठने का टाइम है कि भी इनके अंदर दो बजे आके बैठ जाता है चार बजे तक देखेगा और कोई भी आएगा क्या होगा कितना भी मैडम से उपर जगड़ा जे आये वो पर अनुशासन है कि पैसंट से गुस्से में बात अनुशासन है हलो हमें भी अनुशासन तो अमीर सारे लोग बनना चाते पर अनुशासन में जो होता है वो ही अमीर बनता है ऐसा नहीं मेहनत आप देखो ना लोग कितनी मेहनत कर रहे हैं मेहनत करने से डामेंट तोरी नहीं बनते हैं आप देखो कितनी मेहनत कर रहे हैं मार्केट में देखो जाके गदे की तरह लोग मेहनत करते हैं आप देखो जाके मेहनत देखा है यार सब्जी बेचने वाले को देखो ना सुबह चार बजे उठता है मंडी जाता है ठंड में और मंडी में जाके सब्जियां छाट छाट के लेके आता है उनको धोता है सुबह छे बजे से पहले पहले सबजी धोके ठंडे पानी में धोके हीटर नहीं लगा इस साले बाँ पे उसके लिए और दोद आके और सजाके कुछ को पता है कि छे बजे सारे लोग सबजी लेने के लिए आएंगे छे बजे ठंडे पानी में धोद आके कपड़े बगएरा पैन पान के हाथ उपर करके अब बैठ जाता है भिंडी ले लो आलू ले लो करेला ले लो और रात के ग्यारा बजे जाता है कुछ चंद पैसे कमा के तो करम का जला है सले मैनत करना तो एक दिन में सारू खान के इंट्रिव्यू सुन रहा था तो सारू खान बता रहा था कि एक दिन मैं सूट करके मैं जो घर पहुंचा मतलब सूटिंग से पहुंचा तो कहीं भार सूटिंग कर रहा था मैं विदेस में बोला बहां हमारे डारेक्टर साब भी मेरे साथ में थे तो रात के डिड़ बजे फिर हुआ मैं तो उसने जाके बोला कोट उतारा और उसने जाके बोला साला कितना सारा काम करना पड़ता है मेरे को तो डारेक्टर ने उसको बुलाया और उसको सिखाया और जिन्दिगी में ऐसा नहीं बोला जो किस्मत बाले होते हैं उन्हीं को काम करने का मौका मिलता है हर किसी को नहीं मिलता है ये तो लाखो लोग हॉस्पीटल में पड़े हैं पैरलाइज हैं ढूड रहे हैं कोई काम दे उनको काम नहीं देता कोई रखता नहीं उनको अपने पास तुमको काम करने का मौका दिया है खुदा ले और वो भी कैसा काम दिया है सोचो कितना बड़ा काम दिया है और सारू खान बोलता है को इस दिन मैंने सीखा और मैं काम करने से घबराता नहीं हूँ और वो बोलता है मेरोंको सबसे जादा खुस्वू लगती है अपने पसीने की खुस्वू जब मैं सुंकता हूं न रात को आता हूं और जब सट उतार की उसको सुंकता हूं न क्या खुस्वू आती है और eyebrowट फील होता है मेरे को की जो करोलो रुपए मेरे को आते हैं न ये मेरे खून पसीने से आते हैं तो भगवान ने हमें कितना अच्छा काम करने का मौका दिया है लोगों की जिंद्गी बनाने का मौका दिया है हमको जिसका घर नहीं है उसका घर आ जाएगा जिसके पास गाड़ी नहीं है उसकी गाड़ी आ जाएगी जिसके पास खुसियां नहीं, उसके पास खुसियां आ जाएंगी हमको भगवान ने भिंडी बेचने का सबजी बेचने का जाडू लगाने का काम नहीं दिया है हमको भगवान ने इतना अच्छा काम दिया है और हमें दिल खोल के, दम लगा के खूब काम करना चीए बदानी लोग क्यों नहीं करते है करना चीए कितने लोग बलते है करना चीए थिल लगा के करना चीए इसमें motivation की क्या ज़रूरत है अलो भगवाण ने इतना अच्छा मौका दिया है भगवाण ने paralyzed नहीं कि आपको तांग नहीं तोड़ी है आपकी बरना टीवी की बिमारी हो जाती है लोगों को सालों चार पाई पर पढ़े रहते हैं सरवैसे देखते रहते हैं एक साल दोस साल उनकी फैमिली वाले भी सोचते हैं यह मरेगा कब क्या जिंदिगी दिया है सोचो कितनी मा ने उसने पाल पोस के बढ़ा किया लेकिन आज देखो उसकी हालत क्या हो रखी है किसी के लाइक नहीं रहा हो क्योंकि साथ वह ऐसा सोचता हो का मुझे काम ना करना पड़े तो काम ना करना पड़े एक कानी सुनाता हूँ कानी याद आ गई रियल काहानी है एक बार क्या हुआ चाहे कितने बज़े है साड़े छे चलिए पंद्रा मिट का सेसन हो रहा है हम इसको ख़तम करेंगे एक बार क्या हुआ कि एक बाई बैन पास पास में रहते थे यहां बाई रहता है और दो सो मीटर की दूरी पर सिस्टर रहती है उसकी नौनों साधी सुदा थे हर संड़े को वो अपनी वाइब को लेके बैन के घर जाया करता था मा थी नहीं तो वो बोलता था यार संड़े के दिन फैमली से मिलने का मौका मिलता तो हम पूरा परवार बैठ के खाना खाएंगे एक साथ लेकिन उसकी बाईब को इस बाद से च्टर होती थी वो नहीं जाती थी वो मना करती थी बोला और वो अगवान से ऐसा प्रात्रा करती थी बोला ऐसा कुछ हो जाएगी मेरों को वहाँ पर अच्छा नहीं लगता और जब भी वह बोलता था चलती जाती तो थी पर ऐसे मन से जाती थी बे मन से शरीर तो वहाँ तक जाता था येकिन मन को घशीट के लेके जाती थी अपने सरीर को जबर जश्ती जाना नहीं चारे ही फिर भी लेके जाती थी यह दिस इज रियल स्टोरी और वो ऐसा ही सोचते थी है बगवान कुछ ऐसा करो मैं बाद जाना नहीं चाहती हूँ और मैं ना जाओं मुझे अच्छा नहीं लगता ऐसा ही हुआ कुछ समय के बाद उसका पूरा सरीर परालाइज हो गया आदा वो चलने लाइक नहीं रही तो ऐसा बोला जाता है कि आप जो अंतरमन से मांगते हो ना जो भी आप बोल रहे हो ना वो होगा जरूर आप जाना नहीं चाहते हो आप काम करना नहीं चाहते हो तो कुछ ना कुछ ऐसा होगा कि आप उसको कर नहीं पाऊगे, आप उसको हो नहीं पाऊगे कई लोगों को देखा है, तो काम करना तो दुनिया का सबसे बड़ा स्वभाग्य है भगवान ने हमको मौका दिया है, मैनत करने का, काम करने का, जीतने का, खुश रहने का, तालियां बजाने का, नाचने का, गाने का तो हमें तो खूब करना चाहिए, जोई करना चाहिए लोग तो तरस्ते हैं इस तरीकी की जिंदिकी के लिए ये माला हमको मिली, कितने लोगों को माला मिलती है जो आपके सामने रखी है, सोचुआ यस ये नो, हाँ ये ना, एक अभी मागुर जी ल्टीप में दिखा रहे थे एक बहुत बढ़ी डॉक्टर जोईन हुई, उनके हस्बेंड भी डॉक्टर है, वो भी डॉक्टर, उनकी बेटी अमेरिका में डॉक्टर है वो जोईन हो गई, उनको सम्मान मिला, इस पीच रही है उनकी, तो इस पीच में उन्होंने बाग एदा बताया यहां तक पहुँचने में मुझे एक साल लगा, दोस्तों, मैं ये हूँ, और उन्होंने बताया कि, मैं इस लाइक हूँ, कि ये पचास सैल अपनी जेब से डालके में सिल्वर बन सकती थी, लेकिन मैंने सीखा, कि जो लोग मेरा समय लेते थे, जो डॉक्टर थी, तो अपॉइंट्मेंट लेते थे लोग उससे, तम मिलते थे, लेकिन जब वो इस बिजनेस में आई, तो लोगों के घरगर जाती थी वो, और मुझे बड़ा बो लगता था, आजीब लगता था, कि मैं कार से उतरती थी, और मेरा ड्राइवर मुझे लेके जाता था, तब मैं कार से उतरती तो प्लान दिखाने जाती थी, हलो, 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 और जो मुझे यहाँ फूल मिलते हैं ना, यह फूल और जो बुके मुझे मिलता है ना, यह मैं पैसे से भी खरी सकती हूँ. लेकिन जो मुझे यहाँ सम्मान मिलता है ने, यह सम्मान मैं पैसे से जिंदिकी मैं नहीं खरी सकती हूँ. उसने बोला कि मैं ये जो बुके और जो फूल मेरों को मिलते हैं ना मैं सबसे पहले अपने घर में जाके रखती हूँ और कई दिनों तक इनको दिख देख के खुश होती रहती हूँ क्योंकि घर में कोई है ही नहीं फिर ये सूख जाते हैं मैं पानी सड़कती हूं इन पर और मैं याद करती हूं कि मुझे दुबारा स्टेज पर जाना है दुबारा मेनत करनी स्टेज पर जाना है मुझे और सम्मान लेना है मुझे अच्छा लगता है अबना जब ये पूरे सुक जाते हैं तो इनको मैं बगीचा में रखती हूँ जो मेरा बार बगीचा है उसमें रखती हूँ हलो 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 तो मैं ये बताने की कोशिस कर रहा हूँ दोस्तों कि आप जिस लेबल पे है जिस बिजनिस में है ये बहुत बड़ा बिजनिस है टार्गेट के लिए एक प्लानिंग बनाएं और ये जो मैंने आपको सारी चीज़ें बताई है इनको आप कही ना कही अमल करें और मुझे पूरा भरोसा है कि आज एक कमिटमेंट लेके यहां से जाएं आप और बस एक कमिटमेंट लेके जाएं और वो कमिटमेंट यह होना चाहिए कि आपके इस बिजनिस में हर हाल में जो ग्यारा सु पच्पन की लिस्ट है उस ग्यारा सु पच्पन के अंदर आपको डैमन जरूर बनना है थैंक यू वेरी मच यस ये नो तो मेरा कहने का मतलब यह है जब इस बिजनिस में आई गए हो तो इस बिजनिस में जब आई गए हो तो कुछ बड़ा करके मत दिखाओ बड़ा करने के बोला हम कुछ बड़ा करेंगे अरे डैमन बन जाओ सब कुछ अपनी जिंदिकी में आपके पास सब कुछ अच्छा-च्छा हो जाएगा यसे नो तो मैं आपसे इतना हैं कहना चाहूंगा कि जबर्जश तरीके से मेनत करनी है जबर्जश तरीके से आगे बढ़ना है और आप लोगों का टार्गेट है लिग लीजिए लगा दीजिए आगे है ठीक है एलडीपी है और उस एलडीपी के अंदर सरफ बोई लोगों को आदे का मोका मिलेगा जो सिलेक्टिड लोग होंगे कुछ गारह सो पच्पन के जो आटीटी का जो मिशन है डबल बन डबल फाइव सबको ट्रेनिंग नहीं मिलेगी बहां पर सरफ लोगों के स्पेशल ट्रेनिंग दी जाएगी जो डबल बन डबल फाइव में हलो हलो जो डाइमेंड बनना चाहते हैं आप लोगों के टार्गेट दे के जा रहा हूं बीश फरवरी अभी काफी दूर है आपको हर हालत में ग्रीश टार्गेट जीतना है और अपने आपको सिद्ध करना है कि मैं डाइमेंड बनने लाइक हो और जो लोग टार्गेट जीत जाएंगे उसको उस लड़ीप में आने का मौका मिलेगा और वो लड़ीप होने जा रही हम सब के ग्रेट मेंटर मागुर जी मादब मागु कर लेंगे उन लोगों को वहाँ पर आने का मौका मिलेगा दोस्तों और आपके लिए बस आज एक ही कमिंट्मेंट होना चीए कि हर हाल में आपको वो टार्गेट जीतना है पूरा टाइम है जन्वरी है आपके पास पूरी पूरा का पूरा एक महीनाज कितनी तारीक है बार कर दोस्तों इनी बातों के साथ मैं अपनी बाड़ी को यह बिराम देता हूं और शांदार तरीके से बस मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि इस बिजनिस में जो आज सीखा है उसको अमल करना है यसे नो और दोस्तों अब समय है एक ऐसे सेलिबरेशन का आपको पताए कि हमारी कब्री एक नया प्लान लेके आई है जादा हैपीनेस वाला प्लान यसे नो औ और दोस्तों हम यह पर ऐसी आज केक सेलिबरेशन करेंगे अपने लीडरों के साथ में तो जितने भी हमारे यह पर पर लेंड अब लीडर हैं वो सारे स्टेज बे आजाएं और सारे लोग मिलके हम केक सेलिबरेशन करेंगे जिनोंने रैंक अची सारे आजाएं पर लेंड तंच अजिए गाद एक यजजिवीर तंच एकारस्ते मा बरे शुक अजड़ाचना मा कर्म पलाहे तुल भुर्माती संगुस्थव करमणी दिम्ताना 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 देरेना दिम्ताना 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 देरेना दिम्ताना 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 द आटल है कर्ब हम है पर्ब हम है हम है अजीम रायल, रायल, ताइबर स्टीम रायल, ताइबर स्टीम होटोड जगीरोदा, बाउसा फिले तवाल होटोड की जग देने, बनी गेरानी नार होटोड जगीरोदा, होटोड जगीरोदा होटोड जगीरोदा, बाउसा फिले तवाल, होटोड की जग देने, ताइबर स्टीम होटोड जगीरोदा, होटोड जगीरोदा, होटोड जगीरोदा, होटोड जगीरोदा, होटोड जगीरोदा, बाउसा फिले तवाल, होटोड की जग देने, किसी के हाथ में हीरा, किसी के कान में हीरा मुझे हीरे से मतलब क्या, मेरा तो यार है हीरा यारों ने मेरे वास्ते क्या कुछ नहीं किया सौ बार शुक्रिया, सौ बार शुक्रिया, हंडड बार शुक्रिया, बिलियन बार शुक्रिया तुम जैसे चूतियों का सहारा है गोस्तो तुम जैसे चूतियों का सहारा है गोस्तो तारे गिन गिन याद्च तेरी मैता जाकर राता नूँ रोकना पावा अखिया, बिच्चों गम दिया, बरसाता नूँ तारे गिन गिन याच तेरी मैता चाकर रातानू रोक न पावा अखियां विच्चों घम दियां बरसातानू हो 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 एशिक तेरा गड़ पादे हो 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 एशिक तेरा गड़ पादे हो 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 एशिक तेरा गड़ पादे झाल सकती को शरभव झाल